गुजर रही है उम्र पर जीना अभी बाकी है जिन हालातों ने पठका है जमीन पर उन्हें उठकर जवाब देना अभी बाकी है नमस्कार दोस्तों मैं उद्या सिंग मैथ्स गुरू यूटूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं और आज हम लोग इसक्रश करेंगे UPTGT 2009 का पेपर जिसमें क्वेशन है अगर आपने अभी तक हमारा टेलेग्राम गूर्प जोइन नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है वीडियो को डिस्क्रिप्शन में लिंक है आप वहाँ से जाकर उस चैनल को जोइन कर सकते है यहाँ पर देखेंगे हम पहला कोस्चन करा विचरण फालोईंग इस्टैट्मेंट्स हैं क्विध्या कौन से करेक्ट है तो देखे कह रहा है कि मोड केंबी कम्प्यूटेग का होते हैं यह अब मान लीजे कि यहाँ पर फ्रिक्व तो जो सबसे उंचा होगा, जो सबसे उंचा होगा, यानि कि उसकी सब पे ज्यादा फ्रिक्वेंसी होती है, वही क्या दिखाएगा, मौड होता है, यहाँ पर क्या हो जाएगा, यह वाला जो वैलू होगी, यह फ्रिक्वेंसी जो होगी, वो क्या होगी, मौड होगी, यानि क कि histogram की मदद से mode को compute किया जाता है मतलब पहला statement क्या है बिलकुल correct है दूसरा देखेंगे median is not independent of the change of scale तो जो median होती है वो क्या होती है पैमाना बदलने से सोतंत्र नहीं है अगर पैमाना बदलेगा तो median बदल जाएगी यानि कि लेकिन ये कहा क्या रहा है सोतंत्र नहीं है तो बिलकुल सही कह रहा है तो ये भी correct है फिर क्या कह रहा है variance independent of change of origin and scale देखेंगे independent नहीं variance क्या होता है origin और scale के change पे dependent होता है तो ये बात यहाँ पे गलत लिखी गई है यानि कि यहाँ पे पहला पार्ट भी सही है दूसरा पार्ट भी सही है और ऐसा कौन सा option है यहाँ पे option हो जाएगा third यानि कि first और second दो नो यानि कि एक में कौन सा option सही होगा c option correct होगा next देखें कि question number two question number two में हमें निकालना है इसका lcm देखें का क्या क्या है hcf निकालना है hcf आफदा x square plus x पहले में इसके factor कर लेने हैं देखते हैं यहाँ पे x square plus x minus 6 is equal to 0 x square minus का हो जाएगा plus का हो जाएगा 3x minus का 2x factor हो जाएगे into 6 common लेंगे तो यह आ जाएगा एक bracket में आ जाएगा x plus 3 दूसरे bracket में आ जाएगा x minus 2 इसके factor आ गए x plus 3 और x minus 2 दूसरा वाला उठाएंगे x square minus का x minus 6 is equal to 0 तो x square minus का 3 x plus का 2 x minus का 6 यहाँ पर जो factor निकल के आएगे x minus 2 x minus 3 और x plus 2 यह दोनों factor होके आ जाएगे अब देखिएगा हमें दोनों का निकालना है hcf hcf का मतलब होता है ऐसा factor जो दोनों में common हो तो देखो x plus 3 यहाँ है लेकिन यहाँ नहीं है यहनी कि x plus 3 भी नहीं आएगा common x minus 2 देखो यहाँ है लेकिन यहाँ मतलब कि वहाँ पर तो है x minus 2 लेकिन यहाँ पर नहीं है मतलब कोई भी ऐसा factor नहीं है जो दोनों में common हो दोनों में minus 2 और ऐसे दोरान जब कुछ भी common नहीं होता तब वहाँ पर क्या होता है cf जो होता है one यानि कि one सभी के factor होते है one क्या होते है सभी factor होते है तो यहाँ पर जो माशाबा highest common factor हो जाएगा वो one हो जाएगा कौन सा option सही हो जाएगा यहाँ पर दूसरे में D option correct हो जाएगा next देखेंगे question number 3 question number 3 में हमसे कह रहा है कि x square minus y इनका lcm निकालना है तो देखो x square minus का y square x square minus का y square यह कितना हो जाएगा यह हो जाएगा एक bracket में a plus b और दूसरे bracket में a minus b तो एक bracket में a plus b दूसरे bracket में x minus y हो गया अच्छा यह क्या है भाई x plus y का whole square is equal to इसे हम लिख सकते हैं x plus y और into x plus y चलिएगा निकालते हैं इनका lcm lcm देखो उपर वाले एक तो पूरे factor दोनों उठा के रख दो x plus y भी रख लिया और x minus y भी रख लिया नीचे देखो जो बचा है उसे भी रख लो x plus y एक बार तो लिख गया है लेकिन यहाँ पे एक बार और आया है तो उसे लिख लिख लिया जाए अच्छा आप देखते हैं यहाँ पे एक तो x square minus y square है इन दोनों के एक साथ ले लो यह आ जाएगा x plus y का holy square into x minus y और ऐसा कोई option है क्या तो यहाँ पे option सही हो जाएगा c है ना तीसरे में कौन सा option सही हो जाएगा c x plus y का holy square into x minus y क्या होगा इसका lcm होगा next देखेंगे question number 4 question number 4 में हमसे कह रहा है कि if one is one root of the equation कह रहा है कि जो one है एक root है किसका इस equation का यानि कि x is equal to one इस equation पे रखा जाए तो satisfied करेगा भाई अगर one जो है यानि कि x की एक ऐसी value है जो इसको satisfied कर रही root है तो कहने का मतलब क्या हुआ इसको satisfied करेगी तो x is equal to one रखने पर रख दीजे क्योंकि यह संतुष्ट करेगा इससे तो x की जगा पर one रखेंगे तो कितना आ जाएगा a यहाँ b बचेगा और यहाँ पर c बचेगा equal to zero हो जाएगा यानि कि a plus b plus c is equal to zero हो जाएगा यानि कि चोथे में option कौन सा सही होगा चोथा यानि कि d वाला पार्ट क्या होगा correct होगा next देखेंगे question number 5 कह रहा है px square minus 2x plus 2 is equal to zero may have real linear factors अब देखें real linear factors दो situation में किया जा सकते हैं एक कब जब d का मान greater than zero हो और दूसरा क्या है जब d is equal to zero हो यानि कि जब d का मान क्या हो कोई धनात्मक संख्या हो कोई positive number हो या फिर d का मान यानि कि b square minus 4ac का मान क्या हो equal to zero हो अगर इन दोनो situations को हम combined कर दें combined करेंगे तो क्या हो जाएगा भाई यहाँ पर यह बन जाएगा d greater than equal to zero क्या होती है यह condition होती है वास्तिविक रहखी गुड़न खंड़न के रोप में किया जा सकता है इनके factor वास्तिविक रहखी गुड़न खंड़न इनका किया जा सकता है कब जब d greater than equal to zero तो रखते हैं यहाँ पर b square देखो b की value minus का 2 है तो फो जाएगा 4 b square minus 4 a a का value p है और c का value कितना है 2 है is greater than equal to zero कितना आ जाएगा यह 8p 4 minus का 8p greater than equal to zero यह हो जाएगा 8p greater than equal to minus का 4 sorry plus का 4 इधर आएगा माइनस का 8p इधर है माइनस का 4 इधर है तो माइनस का 8p अब माइनस अटा दीजिए यहां से माइनस अटाएगा दोनों तरफ multiply और यह क्या होगा inequality change हो जाएगी है यह आ गया 4 कितना आ जाएगा और यह 8 प्रिवाइड आ जाएगा तो चार दुनी आठ यह चार बटा आठ हो जाएगा चार एकननम चार दुनी आठ कितना आ जाएगा भाई P less than equal to 1 by 2 less than equal to 1 by 2 कौनसा option सही हो जाएगा A option यहाँ पे correct हो जाएगा question number 5 में option सही होगा A next देखेंगे question number 6 question number 6 एक बहतरीन question है देखिएगा करा if A, B, C, R in A, P तो चलिएगा शुरुवाद करते हैं यह हैं A, B, और C यहाँ ले लेते हैं यहीं लेते हैं चलो A, is equal to ले लो भाई, A की value कितनी है, 1 ले लो, B और C, 1, 2, 3, किस में हैं, dot dot in A, P यह A, P में हो गए, अच्छा, फिर क्या गरा B, C, D जो हैं वो क्या है, जी पी में है, तो B, C, D जिमसे B की value है, 2, C की value है, 3, और D की क्या होगी, देखो, क्या आएगा यहाँ पर, C square बराबर B, D आएगा, C square बराबर B, D, यानि कि 9 is equal to कितना हो जाएगा, 2 B, D, D, तो D बराबर कितना आजाएगा, 9 B, 2, यानि कि यहाँ पर कितना होना चाहिए, 9 B, 2, अभी इस किसमे हो गए, N, G, P, अच्छा, यह G, P में हो गए, इसके पाद हमसे क्या कहा रहा, C, D, E, C, D, और कौन E, वो किसमे है, N, H, P, इन, H, P, यह किसमे है, H, P, पे है, तो यह ह हो गया, 3, और यह हो गया, 9 B, 2, और E के बारे में भी सोचते हैं क्या आएगा, देखो तो यहाँ पर क्या होता, भाई, यह होता, 9 B, 2, यानि कि H is equal to क्या होता है, 2 A, B हुआ करता है, 2 A, B, तो 3 दूनी, 6 E, बटा, A, P, प्लस B, यानि कि 3 प्लस, यह इनि कि बीच वाला जो दोनी, 6, तो 4 E हो गया, 4 E बराबर हो गया, यह आ जाएगा, यहाँ पर कितना, multiply करिए पर 9 is equal to, 9 plus 3 E is equal to 4 E, तो यहाँ से आ गया, E is equal to, कितना आ गया, 9 यहाँ पर कितना आ जाया, E की जगह पर कितना आ जाएगा, 9, अब प्रस्ण में हम से क्या कह रहा है, में कह है कि A, C, E A का value कितना है? A, C, E अब यहाँ पर देखो A का value कितना है? 1 C का value कितना है? 3 और E का value कितना है? 9 कह रहा है किसमे होंगे? तो एक्तम सिंपल समझ में आ रहा है कि अगर 3 का divide करेंगे रेशियो देखो यहाँ पर common ratio 3 आएगा 3 बटा 1, 3 9 बटा 3, 3 जहाँ पर common ratio 3 आ रहा है और common ratio अगर equal होता है तो किसमे होते हैं? GP में होते हैं तो कौन सा option सही हो जाएगा यहाँ पर? B वाला option correct हो जाएगा तो इसमें let करने वाला ही सबसे अच्छा मेताड होगा इसे हल करने का चलेगा next देखेंगे question number 7 question number 7 में हमसे कह रहा है कि the sum of इन सबका हमें sum निकालना है तो यह क्या होता भाई? 1 का cube अगर लिखा होता हमा लिजे वो लिखा होता हमसे चलो मैं यहाँ ने correction कर रहा है यहीं देख लिखते हैं कह रहा है 1 का cube plus 2 का cube plus 3 का cube dot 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 कहां तक n minus 1 का cube plus n cube यानि कि यह n प्राकृतिक संख्याओं के cube का sum पूछा है हमसे तो वो क्या होता है? 1 बटे 2 n into n plus 1 की power में 2 यह होता है और वर्ग का क्या होता है भाई? वर्ग का होता है n by 2 n into n plus 1 यह sum वर्ग का होता है और अगर मैं कहूँ सरी वर्ग का नहीं है यह क्या होता? नॉर्मल अगर n natural numbers add की गई है तो 1 by 2 n into n plus 1 और अगर वर्ग हो उनके वर्गों का sum निकालना होता है एक बटे 6 n into n plus 1 और 2 n plus 1 तो यहाँ पे कौन सा आप्षन correct हो जाएगा next देखेंगे question number 8 question number 8 में हमसे कह रहा है कि sum of हमें इनके sum निकालने हैं हम क्या करेंगे n is equal to सिर्फ 1 लेंगे यानि कि जो भी रही होगी हमारे पास binomial theorem उसमें हम एक पद ले रहे हैं अच्छा इसका एक पद लेंगे हम तो हम n बराबर 1 ले रहे हैं तो हमें 2 पद लेना पड़ेगा क्योंकि प्रसार में पदों को संख्या जो होती एक ज्यादा होती अगर आप n बराबर 1 लेते हैं तो यहाँ पे 2 पद जो होंगे क्या होंगे मतलब कि 1 एक प्लस 1 होता भी 1 हो जाएगा 1 और 1 मिला कि इतना हो जाएगा 2 और जिस option में n बराबर 1 रखने पे 2 आ जाए वही option correct होगा तो पहला वाला देखते हैं 2 n c n जहाँ n है वहाँ पे आपको 1 रखना है तो 2 c 1 हो जाएगा और यह कितना आ जाएगा 2 तो कौनसा option सही हो जाएगा यहाँ पे आठवे में पहला option correct हो जाएगा नेक्स देखेंगे को नमबर 9 में स्रीज का सम निकालना है देखो इस स्रीज का सम निकालेंगे पहले हमें क्या करना है इसे हम लिख लेंगे 1 बाई 1 ठीक है 1 बाई 1 लिख लिया अब 1 प्लस 3 प्लस 5 प्लस 7 प्लस 9 यह एक जीपी स्रीज बन रही है और इसका एनवा पत जो होगा वो कितना हो जाएगा वो हो जाएगा 2N-1 ठीक है अरे वही हमारा A प्लस N-1 इन्टू D एक इतना 1 है प्लस N-1 डी इतना है दो है तो कितना हो जाएगा 2N-2 प्लस one घटा दीजिए dh चार प्लस प्लस फेक्तो फेक्तोरियल कहां से सुरू हो रहा है एक पत छोड़ के सुरू हो रहे हैं थेक्तोरियल यह के infinite तक के लिए लगा दीजे भाई इसे हम थोड़ा सा थोड़ा सा अब समय से नहींगे अभी यहाँ पर थोड़ा से simplify करते हैं एक यहाँ पर घटा दो और एक जोड़ दो एक घटाएंगे और एक जोड़ेंगे जोड़ दिया भाई कोई दिक्कत नहीं तो दो लेंगे common तो यह n-1 हो जाएगा divided by यह लिख जाएगा n-1 into n-2 factorial प्लस और यह हो जाएगा 1 बटे n-1 factorial और यह दोनों cancel हो जाएगे यह आजाएगा 2 upon n-2 का factorial प्लस यह आजाएगा 1 by n-1 का factorial और आपको पता है किसके बराबर हो जाएगा यह 2e हो जाएगे और यह क्या हो जाएगा प्लस का e हो जाएगा जब हम इसमें n is equal to 1,2,3,4 dot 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 रखेंगे तो यह 2e के बराबर आजाएगा और यह 1e के बराबर आजाएगा और दोनों मिला के हो जाएगे 3e कौन सा option से हो जाएगा यहाँ पे 9e में पहला option correct हो जाएगा नेक्स देखेंगे question number 10 एक बहतरीन question कि रहा है in the binomial expansion of a minus b की power n where n greater than equal to 5 the sum of 5th and 6th term is 0 कह रहा है इसके 5th terms और 6th term दोनों का जो sum है वो क्या है 0 है यानि कि कहने का मतलब यह कहा जा सकता है कि t5 is equal to minus का t6 लिख दिया हमने t5 को कह लिखोगे 4 plus 1 और इसे कह लिखा जाएगा t5 plus 1 अब यहाँ पे लगा दीजे n मापाद आपको पता है कि t r बराबर क्या होता भाई n c r और x की power n minus r और a की power r किसके प्रसार में होता है यह x plus a की whole power n के प्रसार में n मापद r plus 1 मापद यह होता है चलिए n यहाँ पे कितना दिया गया है n की जगा पे n ही है तो देखिए गए यहाँ पे n c r n c 4 into फिर क्या है a a की जगा पे क्या रखना n minus r तो n minus 4 और b की जगा पे कितना रखना है तो minus कभी दिया गया है minus की b की power में r यानि की 4 is equal to minus में दिया गया है n c 5 a की power n minus 5 और minus b की power 5 तो यह minus minus इसको क्या करेगा plus कर देगा और यह b की power 5 हो जाएगा भाई बिसम संख्या minus दे देगी चलिएगा अब देखेगा यह कितना आजाएगा n c 4 divided by n c 5 is equal to देखो b की power 4 है न यह cancel हो जाएगी यहाँ पे सिर्फ 1 b बचेगी और यह n minus 4 है और यहाँ cancel हो जाएगा सिर्फ 1 a बचेगा वो भी minus का कितना बचेगा minus का a a की power minus 1 सिर्फ बचेगी यहाँ पे तो यहाँ पे आ गया यह तो उधर चला गया यह आ गया उपर b है पर नीचे कितना हो गया a a की power minus 1 है उसे हम नीचे गया b by a हो गया अब इसे करेंगे हम calculate इसे calculate करेंगे तो देखे कितना हैगा calculate करने पे एक मोलtes तो यह हो जाएगा N factorial divided by 4 factorial into N minus 4 factorial into अब यह लंग कितना हो जाएगा 5 factorial N minus 5 factorial divided by N factorial N factorial से N factorial को काट दीजिए अच्छा इसे काट देंगे तो यह N minus 4 तो निकल जाएगा और यहाँ पे 5 factorial 5 factorial को को काट देगा चलेगा 5 factorial है तो उपर 5 बचा 5 factorial को हम 4 factorial लिखेंगे factorial से factorial कर जाएगा 5 बटे इसे हम लिखेंगे n-4 into n-5 factorial तो n-5 factorial उपर निचास कर जाएगे और यहां पे बचेगा n-4 b by a तो देखें यहां पे a by b निकालना है हमें लेकिन पलट दीजे दोनों को a by b बड़ाबर कितना हो जाएगा n-4 by 5 कितना आ गया कौन सा ओप्षन सही हो गया भाई यहां पे option सही हो गया d d option क्या होगा question number 10 में d option बिल्कुल correct होगा next देखेंगे question number 11 question number 11 में हमसे कह रहा है कि यह किस से विभाग जो होगा number जो है 7 की power 2 n पहले हम क्या करेंगे यहां पर n बराबर आप 1 रख दीजिए n बराबर 1 रख के देख लीजिए किस से कट रही है संख्या फिर उसे हिसाब से हम लोग काम करेंगे रखेंगे देखें न बराबर 1 रखेंगे तो 7 की power 2 हो जाएगा प्लस एक रखेंगे तो यह आ जाएगा 2 की power 0 into 3 की power 0 तो कितना हो जाएगा 49 प्लस एक 50 अब 50 किस से कटेगा 25 से विभाज्य होगा न दो आला रखोगे तो दो भी विभाज्य होगा तो किस से क्या रहा है कि if g is a group of order n कह रहा है कि जो g है वो order n का एक group है और h क्या है इसका एक subgroup है जिसका order m है then क्या होगा n वराबर m, n divides m, m divides n, none of the above, कौन इन में से सही होगा देखें एक बात याद रखेंगे the order of each subgroup the order of order of each subgroup the order of each subgroup of a finite group is a divisor of the order of the group कहने का मतलब यह है कि जो subgroup को order of group होगा वो डिवाइड होगा किस से order of subgroup से तो इसका order of group कितने दिया गया है, n दिया गया है और यह m दिया गया है यानि कि n divides m, n divides m, यानि कि n जो है m से divides होता है यानि कि दूसरा option यहाँ पर क्या होगा, m n से भी भाज्य है, दूसरा option क्या होगा, correct होगा बार्वे में b option correct हो जाएगा, ठीक है, चलेगा, नेक्स देखेंगे, यह बात याद रखेंगे, the order of each subgroup of a finite group, is divisor of the order of the group, order of group divided by order of subgroup, n by m, यानि कि n divides m, यानि कि n, m से divide होता है, ठीक है, जो m है, n से क्या है, विभाज्य है, नेक्स देखेंगे, question number 13, question number 13 में, हाँ, हमें क्या करना है, कह रहा है, कि the function, if such that are, 0 tends to r, given by, fx is equal to 1 by x, minus 2 by, e की power 2x minus 1, can be made continuous, कह रहा, continuous बनाया जा सकता, at x is equal to 0, by defining f0, कह रहा, f0 क्या हो, तो देखेंगे, मैं पता है, कि अगर x is equal to 0 पे, भाई, ये continuous हो सकता है, कब, जब, एक उपर करते हैं, continuous होगा, यदि, x is equal to 0 पे, इस function की value, x is equal to 0 पे, इस function की value, वो equal आजाए, किसके, x is equal to a के limit के बराबर, तभी तो continuous होगा, हमें f0 ही निकालना है, यहां पे, तो x tends to 0, 1 by x, अगर इसे हम थोड़ा सा modify करें, LCM ले ले, LCM लेंगे, तो यहां जाएगा, x into e की power 2x minus 1, और, और इसके बाद यहां आजाएगा यह, e की power 2x, e की power 2x minus का 1, और minus का 2x, यह आगया, चलिएगा, रख देते हैं भाई, यह आजाएगा, e की power में 2x minus का 2x minus का 1, divided by x into e की power 2x minus 1, चलिएगा, देखते हैं, अच्छा, अब यहां पे हम पहले x is equal to 0 रखेंगे, तो देखो यह कितना हो जाएगा, 1 minus minus का 1, 1 minus 1 उपर 0 आगया, नीचे देखो, 1 minus 1 यह भी 0 आजाएगा, यानि कि यह बन रही है, 0 बटा, 0 की फार्म, और जहां पे 0 बटा 0 फार्म बनती, वहां पे हम एल हॉस्पिटल रूल, अपलाई कर सकते हैं, लगाई यह एल हॉस्पिटल रूल, दोनों में, अंस में भी, नियूम्रेटर में भी और डिनोमिनेटर में भी, लगाई पहले इसे, limit x tends to 0, यहां लगाएंगे तो कितना जाएगा भाई, e की पावर 2x और 2 फिर से हो जाएगा, इसका e की पावर में हो जाएगा, 2 into e की पावर 2x, minus का 2, और इसका तो हो जाएगा, 0 divided by, इसमें क्या होगा भाई पहले, इसका ले लो, x को बाहर करोगे, x करोगे तो इसका differentiation होगा, और इसका differentiation कितना आ जाएगा, इसका differentiation आ जाएगा, 2 आ जाएगा, और e की पावर में 2x हो जाएगा, और इसका minus 1 का 0 ही हो जाएगा, प्लस, कितना हो जाएगा, और ये हो जाएगा, e की पावर 2x, minus 1, ठीक है, बस, इसका फिर से होगा, x का 1 हो जाएगा, पहले हमने क्या किया, अंदर वाले के लिए, second वाले part का, उसका क्या हो 2x हो जाएगा, 2 बाहर निकल आया, उससे सिर्फ, minus 1 का 0 ही हो जाएगा, फिर इसके बाद हमने क्या क्या, first वाले part का किया, second को रखा, first को किया, second चुप चाप रखा, first का 1 हो जाएगा, चलिएगा, आप देखें यहाँ पे, 0 रखके देखा जाएगा, अभी भी 0, 0 बटा 0 क का form प्राप्त हो रहा है, तो एक बार हम यहाँ पे, अभी भी यहाँ पे, हमें 0 बटा 0 का form प्राप्त हो रहा, undefined form मिल रहा है, हम फिर से यहाँ पे, L hospital rule लगाएंगे, x tends to 0, चलिएगा, तो कितना हो जाएगा, 4, e की पावर, 2 x, और इसका हो गया, 0, divided by, यहाँ पे भी फ जाएगे, x रहा बाहर, तो 2 x, e की पावर, 2 x, फिर से क्या होगा, हमें, e की पावर 2 x का, अब x का करेंगे, तो e की पावर 2 x आजाएगा, e की पावर 2 x हो गया, अच्छा, प्लस, इसका कितना हो जाएगा, 2 into e की पावर 2 x, और यह माइनस का तो 0 हो गया, चलिएगा, कोई भी निगेटिव टम नहीं बचा है, तो उपर देखो 4 आएगा, और नीचे कितना आजाएगा, 2 into, देखो यह तो 0 हो गया, और यह कितना हो जाएगा, 1 हो जाएगा, तो 2 आगया, प्लस आगे वाले से भी 2 आगया, कितना आगया, 4 x 4 आगया, दोनों कैंसल कर दीजिए, 1 आ देखेंगे question number 14, question number 14 आप देख रहे हैं, करा है कि यदि fx is equal to दिया जाए, x minus 1 sin 1 by x minus 1, कभ यूज करना है इस फलन को, जब हमें x does not equal to 1 दिया जाए, और करा है, यदि x is equal to 1 है, तो function क्या है यूज करना है, हमको 0, हम options देखें तो हमें लग रहा है कि ना तो कह रहा है, x is equal to 0 पर और ना ही x is equal to 1 पर function जो है वो आउकल नहीं है, मतलब हमको क्या करना है, x is equal to 0 और x is equal to 1 दोनों पर differentiability चेक करनी है, चलिए उठाते हैं function और one by one चेक करते हैं, यहां पर function हमारे सामने है, और हम चेक कर रहे हैं, differentiability x is equal to 1 पर, और हमें पता है कि अगर lhd और rhd दोनों बर पुझ क्या करते हैं, lhd क्या होती है, हमारी formula क्या होता है, limit h tends to 0, limit h tends to 0, function a minus h minus fa divided by minus h, यह निकालते हैं lhd, तो a क्या होता है, x is equal to a पर हमने formula बताया, अब यहां पर x is equal to 1, तो x is equal to 1 पर हम चेक करेंगे, तो x is equal to 1 पर हम चेक करेंगे, तो कितना हो जाएगा, यह हो जहां x है, वहां 1 minus h रखा जाए, तो 1 से 1 कट जाएगा, तो minus का h बचेगा, कितना बचेगा, minus का h, और same sign के साथ आजाएगा, यहां पर angle के अंदर हमारे पास बचेगा, minus का 1 by h, अच्छा, minus f1, इसी में 1 रख दिया जाएगा, देखो यहां 1 रखेंगे तो 0 हो जाएगा, और यहां पर sin infinite हो जाएगा, sin infinite का मान क्या होगा, minus 1 से plus 1 के बीच में हो जाएगा, तो यह minus 1, minus 1 हो जाएगा, 0, यानि कि इधर की value क्या हो जाएगा, 0 divided by minus का h, इस h से, इस minus के h को पूरा cancel कर दिया जाए, अब देखेगा, यहां पर लिखा हुआ, sin minus theta, लिखा है ना, तो इ बाहर निकाल लेंगे, अगर हम इस minus को बाहर निकाल लेंगे, तो यह क्या आ जाएगा, minus limit, sin minus theta क्या होता, minus sin theta, limit h tends to 0, और sin आ जाएगा, यह 1 upon h, ठीक है, यह lhd आ गया, अब हम निकालते हैं, यहां पर rhd, rhd निकाल दिया जाए, right hand derivative, तो right hand के लिए formula क्या इस्तेमाल करते ह हम, limit h tends to 0, f of 1 plus h, minus f1 divided by h, ठीक है, रखते हैं सारी values को फिर से put किया जाए, function हमारा वही है, 1 plus h रखेंगे, तो यहां h आ जाएगा, यहां कितना जाएगा, यही रहने दीजिए, limit h tends to 0, h आ जाएगा, और यह sin, 1 by h आ जाएगा, 1 plus h, कट जाएगा, 1 by h आ जाएगा, minus, यहां पर भी जब हम 1 रखेंगे, तो 1 रखेंगे, तो वही सेम प्रोसेस होगा, 1 रखेंगे, तो यह 0 हो जाएगा, और इसकी value क्या हो जाएगी, sin infinite, यानि कि minus 1, और plus 1 के बीच में, तो सेम रहेगा, divided by कितना h, h से आप h काट दीजिए, बचा कितना हमारे पास बचा यहां पर, limit h tends to 0, h tends to 0, sin 1 by h, अब देखें, यहां पर limit h tends to 0, rhd, sin 1 by h, लेकिन यहां पर minus आ चुका है, यह plus का है, और यह minus का है, मतलब lhd और rhd दोनों क्या है, equal नहीं है, है ना, lhrhd does not equal to lhd, और in this condition, जब भी कभी हमारे पास left hand derivative और right hand derivative दोनों बराबर न ही होते हैं, तो हम क्या कहेंगे x is equal to 1 पर यह differentiable नहीं है, यह function difference यह नहीं है, और Lightning अहीं है, अब चेक करें हैं हम यहां पर किस पे x is equal to वहाँ पर x is equal to 1 पर differentiable not differentiable नहीं differentiable नहीं चलो अब check कर यह x is equal to 0 पे x is equal to 0 पे वही उठा के रखा जाए इस function को है ना देखेगा वही जहाँ पे हमारा 0 minus h रखेंगे तो कितना हो जाएगा यह हो जाएगा function हमारा limit हो जाएगा h tends to 0 0 उठा के रखा जाए 0 minus h तो कितना आजाएगा यह जाएगा minus h minus 1 0 का कोई रखने का मतलब नहीं मतलब सीधा सीधा minus h रखना है तो minus h रख दिया जाए जब हम minus h रखेंगे तो यह क्या हो जाएगा minus h minus 1 और यह आजाएगा अंदर में sin 1 by h minus 1 h by h minus 1 ठीक अब 0 रख दीजिये, देखो 0 रखेंगे तो माइनस 1 आएगा और अंदर आजाएगा भी साइन माइनस 1, छाइन माइनस थेटा क्या हो जाएगा भई माइनस बहर निकाल देंगे, तो ये माइनस बहर वाले माइनस को प्लस बना देगा मतलब कि यहां पर माइनस अपना फॉर्मुले रखा हुआ सूतर वाला और यहां से एक माइनस है यहां माइनस जिरु रखेंगे और यहां से माइनस ने कलेगा इसको प्लस कर देगा यनि कि यहां आने वाला Ale है हमारे पास कितना शाइन वन divided by कितना minus h अच्छा अब देखिए आप यहाँ पे angle में angle में देखते हैं यहाँ पे sign के साथ जो angle है उस angle में minus लगा हुआ minus theta का minus निका लिए और इसका minus निका लिए दोनों को plus बना दीजिए दोनों plus बनेंगे तो यह अब कितना आ जाएगा यह आ जाएगा limit h tends to 0 h plus 1 जो minus इसके अंदर से निकल गया है उसने इसको positive कर दिया दोनों को है न यह इसका भी minus निकाला इसका भी minus निकाला दोनों plus हो गए और यह कितना हो गया यह हो गया sign 1 by h plus 1 और minus कितना sign 1 divided by minus h अब क्या करना है हमें अगर हम यहाँ पर limit put करते हैं थोड़ी देर के लिए limit आप put करेंगे तो आपको देखिए यहाँ क्या मिलेगा 0 रखेंगे यह 1 हो जाएगा मतलब यहाँ आ जाएगा sign 1 minus sign 1 बटे 0 0 बटा 0 की form बन गई 0 बटा 0 की जब भी form बनती तो वहाँ पर हम L hospital rule लगाते हैं लगा दीजे L hospital rule तो कितना हो जाएगा यह H tends to 0 इसका करिया differentiation first को चुपचाप रख दीजे H plus 1 second का करेंगे differentiation तो यह आजाएगा cos 1 by H plus 1 H plus 1 का फिर से होगा function आप function है तो कितना आजाएगा भाई एक तो माइनस दे देगा आपको माइनस दे देगा 1 upon H plus 1 का और यह हो जाएगा अरे X का कितना होता है minus 1 by X square तो वही सेम तो है तो 1 plus H इसका whole square हो जाएगा H plus 1 का फिर से होगा यह 1 हो जाएगा ठिक है अच्छा अब यह first को बाहर किया था अगली बार क्या करना है हमको second को बाहर करना है plus यह second में आ जाएगा कितना 1 by H plus 1 1 by H plus 1 यह अंगल में आ जाएगा 1 sin 1 by H plus 1 और यह क्या है minus sin 1 है उसका तो 0 हो जाएगा constant है उपर निबट गया नीचे आ जाओ नीचे minus 1 हो जाएगा ठीक है अब क्या करेंगे limit apply कर देंगे limit apply करेंगे देखिए यह minus है minus का उपर कर दो गुड़ा तो जहां जहां limit है हमारी H वहाँ पर कह रखना हमको 0 तो 0 रखेंगे इस minus किया तो यह plus हो गया और यहाँ पर देखो यह चाहो तो इस वाले से इसको काट दो एक पावर कर जाएगे यह plus 1 बचेगा 0 रखेंगे तो सिर्फ यहाँ 1 बचेगा मतलब उसका हिसाब किताब खत्म और यह minus इसको plus कर देगा उपर minus जाएगा प्लस कर देगा limit apply करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा cos 1 और इस minus का अंदर multiply इसके साथ भी होगा दोनों के साथ इसके साथ भी तो यह plus का हो जाएगा और यह minus का हो जाएगा minus का यह हो जाएगा हमारा sin 1 h की जगा पर कितना रखना 0 तो यह आ गया हमारा cos 1 minus sin 1 cos 1 minus sin 1 अब हमें क्या करना है rhd निकाल देना है rhd निकाल देते हैं है ना इसके लिए x equal to 0 के लिए rhd निकाल दीजिए चलिए निकालते है rhd यह थोड़ा सा question अच्छा है हाँ निकालिए rhd इसके लिए rhd तो equal to वही formula हमारा same use होगा है ना क्या limit h tends to 0 h tends to 0 f of 0 plus h minus f 0 divided by कितना हो जाएगा h मतलब की जहां पे x है वहां पे उठा के सिर्फ h रख देना है देखते हैं तो यह कितना हो जाएगा यह हो जाएगा limit में h tends to 0 f of h कितना हो जाएगा यह हमारा हो गया kितना h minus 1 h minus 1 sin के अंदर आ जाएगा sin के साथ एंगल में आ जाएगा h minus 1 ठीक है और f 0 वह हमारा sin 1 बन जाएगा sin 1 बन जाएगा divided by कितना h ठीक है h लग दिया चलो h minus 1 अब देखिए यहां पे भी हमें क्या करना है भाई अगर हम apply करेंगे अभी h is equal to 0 रखेंगे तो यह भी बन जाएगा हमारा देखिए कितना 0 minus 1 sin 1 minus sin 1 0 बटा 0 का फॉर्म बन रहा है इस में भी मतलब हमें लगाना है l hospital rule लगा दीजे इसमें l hospital rule तो यह आजाएगा limit h tends to 0 और यह हो जाएगा h minus 1 into यह हो जाएगा cos बन जाएगा 1 by h minus 1 और यह हो जाएगा into में h minus 1 का square हो जाएगा ठीक है और minus बाहर निकाल दीजिए भाई 1 by x का वही से मुपर वाला process है और आगे वाले का क्या हो जाएगा plus अब second function को बाहर करिए तो यह आजाएगा sign में 1 by h minus 1 और यह क्या हो जाएगा आगे हो जाएगा 0 भाई इसका h minus 1 का फिर से होगा तो 1 है आएगा divided by इसका 1 हो जाएगा कोई दिक्कती नहीं limit करिए apply limit करेंगे apply तो यह 0 हो जाएगा यह minus इसको plus कर देगा यह वाला term तो हो गया plus है ना यह term क्या हो गया plus अच्छा भाई नीचे minus नहीं है उपर है वाले सकाम चल जाएगा अब देखो यानि कि यह बन गया हमारा 0 रखेंगे जब तो यह बन जाएगा minus का cos 1 है ना minus का cos 1 ठीक है यहाँ पर minus minus plus बन जाएगा यह वाला तो plus कर दिया ना और sin के साथ अगर cos के साथ अगर minus आता है तो cos minus theta cos theta होता तो यह plus हो गया यह plus हो गया ठीक है आगे देखो यहाँ पर यह है हमारे पास plus sin 1 बन जाएगा यह अब आप देख रहे हैं इसका जो lhd आया था वो कितना आया cos on minus sin 1 और rhd कितना आ गया cos 1 plus 1 दोनों बराबर नहीं है यहाँ पे भी rhd और lhd दोनों बराबर नहीं है इसलिए क्या होगा यह x is equal to 0 पर क्या होगा not differentiable होगा not differentiable होगा और कलनी नहीं होगा मतलब कि कौन सा option सही होगा यहाँ पे option number 14 का a जो है वो क्या होगा correct होगा option number a क्या होगा correct होगा question 15 question 15 में कह रहा है कि sine inverse अच्छा देखो यहाँ पे हम इसे चाहते हैं इसे भी यह sine में है ना इसे cos में change कर लिया जाए तो triangle बना लो कौसेख है न यह theta ले लो अच्छा यह कितना होता है lump बटे करड़ करड़ बटे lump उपर करड़ है नीचे क्या है lump है तो करड़ यानि कि hypotenuse कितना हो जाएगा 5 lump किसके सामने होगा 4 base कितना हो जाएगा 3 तो अब देखे गए याँ पर यह कितना हो गया sine inverse x by 5 plus cos से कुम चेंज कर रहे है cos में यह हो गया cos inverse आधार बटे करड़ आधार कितना है 3 करड़ कितना है 5 तो 3 बटे 5 3 बटा 5 is equal to i by 2 अच्छा हम एक बात और पता है कि sine inverse sine inverse theta theta is equal to pi by 2 होता है तो यहाँ pi by 2 है theta में देखो यहाँ पे अगर x की जगा पे theta भी सेम होने चाहिए जितना यहाँ पे है वही सेम यहाँ पे होना चाहिए तो 5 की जगा पे 5 तो है लेकिन x की जगा पे अगर 3 आ जाए तो मामला सेट हो जाए कंपेर करेंगे sine inverse theta plus cosine inverse theta pi by 2 pi by 2 को है और यह एंगल theta में पता है 3 बटे 5 होना चाहिए तो यहाँ पे भी x की जगा पे तीन हो जाए 3 बटे 5 यानि की sine inverse 3 बटे 5 plus cosine inverse 3 बटे 5 pi by 2 के बराबर हो जाएगा तो कौन सा आप्षन सही हो जाएगा यहाँ पे b वाला आप्षन सही हो जाएगा यानि की x is equal to कितना होना चाहिए 3 होना चाहिए x is equal to कितना होना चाहिए 3 होना चाहिए question number 16 देखे अब देखो question number 16 में हमसे कह रहा है कि modulus z plus 4 z plus 4 less than equal to 3 यह हमारा r अच्छा मैं यहाँ पे z plus 1 बनाना है बना लीजे z plus 1 तो modulus तो z plus 3 को अलग कर ले 3 को क्या करे अलग कर ले तो z plus 1 रहने दीजिए प्लस का 3 कर लीजे अच्छा यह हमारा r की value है यह क्या है less than equal to 3 यह है r और यह वाला जो है वो m की value है किसकी है m और मैंने बताया था कि modulus किसका यह z plus 1 की बात हो रहे न z plus 1 maximum किसके बराबर होगा r plus m r किसके बराबर है 3 है m के बराबर कितना है 3 है यही तो होता था हम लोग अगर मालिजे हमारे पास कोई complex number होती तो हम क्या करते real part और imaginary part दोनों का square करते फिर यह थी 9 और यह कितना आ जाता 3 आता तब भी है न तो इसी m को जोडते घटाते हैं अगर r के साथ जोड दिया जाएगा तो maximum value मिलेगी घटा दिया जाएगा तो minimum value मिलेगी तो 6 हो जाएगा maximum value कितनी होगी 6 और minimum value कितनी होगी 0 तो कौन साफ़न सही होगा 16 में C option क्या होगा correct होगा next देखेंगे question no 17 question no 17 में कई बार यह question पीछे भी आ चुका है और हम लोगों ने जब हमको ना भूलाना series किया था उस series में भी अगर आपने उसे नहीं देखा है तो जरूर देखेगा आपके exam के लिए बहुत ही beneficial होने वाली है चलेगा यानि कि यहां से आ गया x is equal to i theta x is equal to i theta plus 2 cos theta के बराबर होता है तियाद रखेंगे जब भी यह x की जगप i theta रखो plus 1 by x इसकी जगप i theta रखो ऊपर जाएगा इकी बार minus i theta होगा plus minus दोनों को explain करेंगे तो i less theorem लगाएगे तो क्या हो जाएगा cos theta plus i sin theta plus cos theta minus i sin theta तो sin वेले कट जाएगे terms 2 cos theta बचेगा यह निकिए लिखा हुआ है अच्छा यहाँ पर y बराबर भी आजाएगा y बराबर कितना आजाएगा y बराबर आजाएगा e की पावर में i phi तो हमें निकालना इसकी value x की पावर m अब देखो x की पावर m का मतलब क्या हो गया e की पावर i m theta divided by यह हो गया x की पावर m बटा y की पावर n plus y की पावर n बटा x की पावर m अच्छा e की पावर i n phi plus e की पावर i n phi divided by e की पावर i m theta यह कितना हो जाएगा भाई यह हो जाएगा उपर ले जाएगे तो e की पावर में हो जाएगा i पहले तो i आ जाएगा i m theta minus n phi plus minus लेंगे common minus i into ये भी हो जाएगा m theta minus n phi अब देखो same बन गया वो same बन गया वही iq power i theta plus iq power minus i theta और आपको पता है कि 2 cos theta के बराबर होता है cos theta theta की जगब कितना दिया गया है m theta minus n phi 2 cos m theta minus n phi कौन सा ओप्षन सही हो जाएगा पहला option 17 में correct हो जाएगा next देखेंगे question number 18 question number 18 में हमसे पूचा गया है कि period of sine hyperbolic x sine hyperbolic x का जो period होता है वो 2 pi i होता है 2 pi i यानि कि 18 में कौन सा ओप्षन सही हो जाएगा a option correct हो जाएगा next देखेंगे question number 19 अच्छा हवा के दौरा तूट गया है एक पेड़ है जो हवा की वज़े से क्या हुआ है तूटा है चल तोड़ देते हैं तूट गया भाई मालो यहां से तूट गया तूटने के बाद its upper part touch the ground at a point करा जो इसका upper part है यह वाला दूरी पर एक बिंदू पर टच कर रहा है और कितने एक एंगल बना रहा है 45 डिग्री का एंगल बना रहा है करा the entire length of tree संपूर पेड़ की उचाई ग्याद करना है हमें अच्छा 45 दिया गया है कितना दिया गया है इतना part 10 आ गया y और निकाल दो 10 प्लस y एंसर हो जाएगा इसमें लगा दीजिये 45 45 लंब बटे करड़ 10 करड़ कितना दिया गया y अच्छा तो y बराबर कितना हो जाएगा 10 under root 2 45 की बलूँ एक बटन रूट दो इसके साथ गुड़ा होगा तो यह आ गया y पराबर कितना आ गया 10 under root 2 और हमें निकालना है क्या संपूर्ल लंबाई टोटल लेंथ निकालनी है एंटायर लेंथ निकालनी है वो कितनी हो जाएगी भाई 10 plus y यह 10 जोड़ दो प्लस का y कर दो टोटल पेड़ हो जाएगा तो यह हो जाएगा 10 plus 10 under root 2 10 लेलो common तो under root 2 plus 1 कौन साथ हो जाएगा c वाला option क्या हो जाएगा correct हो जाएगा 10 into 1 plus under root 2 meter कौन साथ हो जाएगा 19 में option साथ होगा c next देखेंगे question number 20 20 करा the resultant of two forces PN और 3 करा कि P Newton और 3 Newton के 2 forces जिनका resultant कितना है 7 N है तो क्या होता है भाई हमें पता है वो क्या होता है R square is equal to होता है P square plus Q square plus 2 PQ cos alpha तो देखें R square resultant कितना है 7 शत्ते कितना हो गया 49 और एक कितना है P square धन तीन का square याणि कि 9 धन तीन दूनी 6 P cos alpha अच्छा यह हो गया पहला दूसरी बात किरा if direction of the force 3 and is reversed यानि कि direction reverse होने का मतलब क्या है force 3 के जगा पे minus का 3 ले लिया जाए तो minus का 3 ले लो तो कितना हो रहा है root 19 तो root हटेगा तो 19 आ जाएगा is equal to यह तो यही रहेगा P square minus 3 का square भी 9 ही रहेगा minus का यह हो जाएगा 6 क्योंकि वो कितना है हमारे पास 3 ले 6 है वो P है और minus P है तो 3 ले 6 P और शल्फा आप दोनों को जोड़ दीजिए तो यह cancel हो जाएगे अच्छा 49 plus 19 is equal to 2 P square और plus का 9, plus का 9 एक 9 इससे घटा दीजिए एक 9 इससे घटा दीजिए इससे घटाएंगे 9 तो 40 बचेगा इससे घटाएंगे तो 10 बचेगा 2 P square हो जाएगा P square बराबर 40 50 हो जाएगा 2 P square बराबर 50 P square बराबर 25 P बराबर कितना जाएगा 5 ले 6 ले 6 पहला option 20 में correct हो जाएगा next देखेंगे question number 21 question number 21 में हमसे कहा है देखेंगा क्या कहा है कि एक circle दिया गया है सबसे पहला काम थे हमारा वृत्त बनाना है यह एक वृत्त है वृत्त हमसे का P O B P O B तो हम सबसे पहले P O B यह हमारा O है माल लेते हैं O क्या है? origin है यह द्धान रखेंगे P O B अच्छा P O B is diameter of circle P A B Q अच्छा यहां पर एक point और है A माल लो A यहां पर है A ले लिए हमने तो मिला लिजे इसको जित्र कोई जरूरी नहीं कि पहली बार में एकदम correct बन जाए A B P 60 ans का दिया गया है कौनसा? A B P यह वाला code जो है हमको 60 ans का दिया गया है यह 60 ans है और यह अर्धवरत पे बना code है तो यह 90 ans होगा और यह 90 ans होगा तो इस त्रिभुज में तीनों कोड़ों का योग flexion होना चाहिए यह 30 ans होगा अच्छा फिर क्या कह रहा है कि B Q A तो B Q A निकालना है तो Q माल लेते हैं यहां पर कहीं पर है Q यहां पर है ठीक है क्योंकि circle पर ही है वो भी P A B Q R points on circle है ठीक है यहां भी लिया जा सकता कहीं पर देखिएगा मिला ले तेसे भी यही कोड़ हमें निकालना है कौन सा B Q A यह कोड़ कितना होगा यह हमें निकालना है तो simple सी बात आपको खनक गई होगी समझ में आही गया होगा देखिएगा यह हम आर्क देख रहे हैं यह आर्क देख रहे हैं A B आर्क इसी आर्क के द्वारा देख रहे हैं न यह आर्क इस आर्क के द्वारा कोड़ बना है कौन सा अपना कोड़ जिसकी हम बात कर रहे हैं कौन सा B Q A नीले कलर से दिखा रहा हूं B Q A और सेम इसी आर्क से इसी चाप से A B चाप के द्वारा ही कोड बना है हमारा कौन सा A P B A P B ये कितना दिया है 30 अंस तो ये 30 है और हमें पता है A की चाप के द्वारा बने कोड क्या होते हैं इक्वल होते हैं सेम सेगमेंट के इक्वल क्या होते हैं एकी बृत्यखंड के कोड क्या होते हैं बराबर होते हैं सेम सेगमेंट के एक अंगल है तो ये 30 है तो ये भी 30 होगा तो एंगल B Q A बराबर कितना होगा 30 होगा कौन सा आपफ़न सही होगा 21 में आपशन सही होगा C 21 में आपशन सही होगा C next देखेंगे question number 22 question number 22 consider family of circle which are passing the point अच्छा x कोई family है circle की कहां से pass हो रही है वो भाई pass हो रही है 1, minus 1 से pass हो रही है और x अच्छ को touch कर रही है x अच्छ को touch कर रही है y को नहीं touch की x अच्छ को यहाँ touch कर रही है और यह होगा इसका center h, k और यहाँ पर कहीं पर होगा minus का 1,1 जिससे यह होके जा रही है अच्छा pass हो रही है h, h tangent to the axis or the tangent to the axis ठीक, axis, axis को touch कर रही है if h, ar coordinate of the center of the circle h, k then the set of value of k is given by the enter k की value कहां पर होगी तो देखिएगा यह क्या है भाई, यह है कोटी, order order किसके बराबर है, k क बराबर है k क बराबर है तो यहाँ में जो radius होगी इस circle की जो radius होगी radius of circle क्या होगी equal to होगी किसके modelos of k यानि कि k क positive मान के बराबर होगी भाई, circle की radius होगी K K Positiv मान के बराबर होगी तो अब हम निकालेंगे सेर्कल की Radius तो इस सर्कल की Radius देखो यहां से यह होगी इसके बराबर ही तूओगी इसकी Radius कितने हो जाएगी ROOT ROOT में H plus 1 का SQUARE H plus 1 का SQUARE और कितना हो जाएगा K minus 1 का SQUARE is equal to किसके बराबर होगी modulus के या नहीं कि K के बराबर होगी हमें क्या करना है दोनों तरफ modulus open कर देना है open करेंगे तो कितना हो जाएगा यह यह हो जाएगा H square इसका whole work क्या कर? whole work दीजे दोनों तरफ H plus 1 plus 2H plus K square plus 1 minus का 2K is equal to K square हो जाएगा और K square K square से cancel out हो जाएगा अच्छा इसके बाद यह हो गया H square ठीक है 1 1 2 हो जाएगे H square हो गया plus का हो गया 2H और plus 2 ले लो common 2 into यह हो जाएगा 1 minus K equal to 0 हमारे पास H में एक quadratic equation आ चुकी है एक दुईघात समी के राण आ चुका है तो क्या इसका विविक्तकर के बारे में सोचा जा सकता है बिल्कुल सोचा जा सकता है इसका जो विविक्तकर होगा इस equation का विविक्तकर क्या होगा greater than equal to 0 या तो 0 होगा या क्या होगा 0 से बढ़ा होगा चलेगा 0 होगा या फिर 0 से बढ़ा होगा कितना हो जाएगा 4 minus 4 into 2 into 1 minus का k हो जाएगा greater than equal to 0 कितना हो जाएगा 4 greater than equal to 0 8 1 minus 1 minus k अच्छा तो यह हो जाएगा 1 बटा 2 इधर कर दें इधर 1 बटा 2 भही 4 दूनी 8 हो जाएगा 1 बटा 2 is equal to greater than equal to 2 हो जाएगा कितना 1 minus k तो यहाँ पर हम निकालेंगे value k की दुनों तरफ minus करेंगे k तो minus 1 by 2 is equal to minus k आजाएगा तो k आजाएगा greater than equal to less than equal to 1 by 2 के बराबर आजाएगा कौन सा अप्षन सही हो जाएगा जो k होगा यहाँ पर greater than k क्या होगा greater than equal to k होगा minus का k एक बटे 2 हो जाएगा इसे घटाएगे तो minus का आजाएगा तो यहाँ पर हो जाएगा k k less than equal to k is greater than equal to किसके हो जाएगा 0 खोजाएगा greater than equal to 0 लेंगे फिर कितना हो जाएगा greater than equal to 0 हो गया कितना हो गया 4 1 by 2 1 by 2 आजाएगा फिर 1 subtract करेंगे तो minus का आजाएगा जब minus का आजाएगा तो क्या होगा यह मूद के की तरफ हो जाएगा विल्कुल सभी है जाएगा ब्लॉफल लॉप्र तरफ हो जाएगा बानिद्स में इंद्स को जाएगा लिट एल भी दा लाइन आफ इंट्रेक्शन आप दा प्लेन दो प्लेन दिये गए हमको अच्छा हम करें जहां पर इंट्रेक्ट करेंगे वहां पर अबीसी पॉइंट है देखिए एक क्या चेंज हो जाएगी यह जाएगी 2a plus 3b plus c is equal to 0 constantum को छोड़ दिया जाएगा constantum से मारा कोई मतलब नहीं चलेगा यह कितना हो गया a plus 3b plus 2c is equal to 0 दोनों को हल करके a b c के मान निकाले जाएगा हल करने के लिए वज़िक गोड़न विधी का इस्तेमाल करेंगे a b c यह माइनस कभी हो जाएगा बराबर बराबर चल माइनस कभी हो गया यह हो गया तिन दूनी 6 माइनस 3 6 माइनस 3 के इसके बराबर होगा 3 के यह चोड़ेंगे 2 दूनी 4 2 दूनी 4 माइनस 1 यह भी हो जाएगा 3 के बराबर हो जाएगा इसके बास आजाओ c के पास 3 दूनी 6 माइनस 3 यह भी किसके बरावर हो जाएगा 3 के बरावर हो जाएगा दोनों को हटाएंगे घटा देंगे age गोल to 1 बरावर दोनों को क्या करेंगे दोनों तरफ काड़ दी जब विभाजित करेंगे न 3 से तो यह आजाएगा माइनस का B है तो B को हटाएगे 3 से विभाजित करेंगे तो यह माइनस का एक बचेगा और यह आजाएगा C बटा यह हमें निकालना क्या है अलफा तो कोश अलफा बरावर क्या होता है कोश अलफा बरावर हो जाएगा L के बरावर होता है और L पराबर क्या होता, A by root में कितना, A square plus B square plus C square एक बटे, एक प्लस एक प्लस एक एक बटे under root 3, कोशा option से ही हो जाएगा, तेईस में A वाला option क्या होगा, correct हो जाएगा, question number 24 देखेंगे किया रहा है कि परवले y square equal to 8x के एक इसपर्स रेखा का समी करण y is equal to x plus 2 है माल लेते हैं परवले y square equal to 8x है जिसकी एक इसपर्स रेखा का समी करण y equal to x plus 2 है अच्छा इसको और थोड़ा से modify करके गर लिखें y को उधर ले जाएं तो यह आजएगा x minus y equal to minus का 2 और यह बन जाएगा equation 1 दूसरा क्या करा है इसपर्स रेखा पर वह बिंदू बताइए इसपर्स रेखा पर वह बिंदू हमने इमान लिया है वह बिंदू जो है यह है बताइए जहां से दूसरी इसपर्स रेखा परवले पर खीची जाए इसी बिंदू से हमने इसपर्स रेखा परवले पर खीची है और वो कह रहा है कि जो पहली वाली इसपर्स रेखा पर क्या हो लंब हो मतलब कि इसपे क्या हो 90 अंस का कोड बनाई तो यह काम करते हैं इसका equation दिया गया है यह point हमको चाहिए तो इसका equation निकाल लेते हैं अगर इसका equation हमको मिल जाएगा तो दोनों का point of intersection यानि कि प्रतिछे दन बिंदू निकाल देंगे यह point हमको मिल जाएगा इसका समीकरण हमको given है अच्छा, इस रेखा को निकाल सकते हैं अब देखेगा जब हमारे पास यह हमारे पास परवले दिया है और एक बात आपको बता है जब हमारे पास परवले क्या होता है 4AX जब परवले 4AX होता है तो उसकी जो रेखा होती है है ना, क्या होती है जो उसकी रेखा होती है वो हो जाती है हमारे पास y equal to यानि कि इस पर सरेखा जो होती है y equal to हमने पड़ा है mx plus c की जगा पर क्या रख देते हैं a by m तो निकाल लिया जाए भाई पहले a और m कहां से निकलेगा m ये रेखा देगी ये दोनों perpendicular है न तो इसकी परवड़़ता और इसकी लंब रेखा की परवड़ता अज देखे ये हमारी माल्लों autThat तो इसकी परवड़ता कितनी आएगी इसकी आएगी 1 y equal mx से तुलना करो 1 तो इसकी लंब रेखा की कुतनी हो जाएगी 1 by minus 1 by मैनस का m M1 M2 बराबर क्या होता है M1 M2 बराबर minus 1 यानि कि M2 बराबर क्या होता है minus 1 by M1 तो उसकी 1 है तो यह minus की 1 हो जाएगी इसकी प्रवड़ता यानि कि M बराबर कितना हो जाएगा यहाँ पर minus 1 और देखिए 4A बराबर 8 दिया है 4A बराबर कितना दिया है 8 तो A बराबर कितना हो जाएगा 2 यानि कि इस रेखा को अब हम समीकराण में बदल रहे हैं इस रेखा का समीकराण निकाल ले है Y is equal to M का मान है minus 1 X हो जाएगा यह और यहाँ पर A की जगह पर 2 रखना है तो यह minus का 2 हो जाएगा क्योंकि का 2 है ना ठीक है यही आएगा बिलकुल है ना उसमें no change एक आगए हमारा X minus Y is equal to minus 2 पहले से given था और दूसरा क्या आगए X plus 2 X plus Y बराबर minus का 2 दोनों को solve कर लिया जाए तो यहाँ से हमको point up intersection मिल जाएगा इन दोनों बिंदू का कटान बिंदू मिल जाएगा दोनों को जोड देंगे तो कितना आजाएगा 2 X बराबर minus का 4 आजाएगा और X बराबर minus का 2 आजाएगा अच्छा X बराबर minus का 2 मिल गया उठा के रख दो Y में यहाँ पर रखेंगे तो आजाएगा X की जगाए माइनस 2 तो y बराब माइनस का y बराबर आ जाएगा 0 आ जाएगा माइनस 2 माइनस 2 इधर रहेगा दोरों cancel y बराबर 0 यानि कि माइनस का y बराबर 0 मतलब y बराबर 0 तो ये point क्या बन जाएगा ये वाला जो point बन जाएगा हमारा x कमान कितना है माइनस का दो y कमान कितना है 0 माइनस 2,0 कौन साफ़न से हो जाएगा option d जो होगा वो इसका correct हो जाएगा आगे पढ़ेंगे next question 25 25 में हमसे कह रहा है कि one of the lines one of the lines of the my square क्राइब इनके angle by sector का equation निकालो पहले थो हम इनके angle by sector का equation यहां पर कितना आ जाएगा x2-y2 और a का value दिया गया है कितना minus का m और b का value कितना दिया गया है m यह हो जाएगा इस उक्वाल टू xy by h h का value कितना दिया गया है 1-m square by 2 तो 2 चला जाएगा उपर minus का 1 by 1 minus क्योंकि भाई क्या होता है ax2 plus 2hxy plus by square is equal to 0 ती standard form compare करो 2h is equal to 2 हो जाएगा 1-m square h बराबर आ जाएगा 1-m square बटा 2 और h की value रखेंगा 2 उपर चला जाएगा यह इतना आ जाएगा calculate करेंगे calculate करेंगे x square minus y square into 1-m square is equal to 2m हो जाएगे minus के minus का हो जाएगा 4m minus का कितना हो जाएगा 2-4 minus का 4m xy अच्छा आप यहाँ पर हमें दिया गया xy is equal to 0 xy is equal to 0 रख दीजिए x square minus y square 1-my square यह हो जाएगा पूरा 0 अब एक एक गुलन खंड को आप 0 के बराबर ले लिजिए एक बार आप 0 कर दीजिए 1-m square is equal to 0 m square बराबर आएगा 1 और m बराबर आएगा plus minus का 1 कौन सा आपफ़न से हो जाएगा c वाला option यहाँ पर question number 25 में correct होगा चलेगा गुजर रही है उम्र पर जीना अभी बाकी है गुजर रही है उम्र पर जीना अभी बाकी है जिन हालातों ने पटका है जमी पर उन्हें उठकर जवाब देना अभी बाकी है 26 है देखिएगा और समझेगा question number 26 में कहा गया है कि limit n tends to infinite limit दी गई है limit n tends to infinite 1 by n plus 1 plus 1 by n plus 2 plus 1 by n plus 3 plus dot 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 यहाँ पर देखो 2n लिखा हुआ है हम इसे लिख सकते हैं n plus n n plus n 2n हो जाएगा अब देखिएगा यहाँ पर हम देख रहे हैं n है यहाँ भी n है यहाँ भी n है यहाँ भी n है यहाँ पर n लग नहीं रहा है चली ठीक है अब देखो यहाँ पर last time देख रहे हैं n तक जा रहा है और इधा देखो 1, 2, 3 4, 5, 6 dot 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 plus n तक जा रहा है अगर हम इसे general form में लिखना चाहें तो हम इसे लिख सकते हैं हम limit ले रहे हैं कहां से भाई start कहां से हो रहा है 1 से summation ले लिजे summation ले लिए हमने start कहां से हो रहा है r की value r लेंगे r is equal to 1 और जा कहां तक रहा n तक है न कितना जा रहा है भाई r की जगह पर कितना n फिर 1 by देखो यहाँ पर तो n n है तो यहाँ n रहने दीजे प्लस यहाँ पर r की value अगर हम 1 रखें तो 1 आएगा 2 रखेंगे 2 आएगे 3 रखेंगे 3 आएगा 4 रखेंगे 4 आएगा तो n रखेंगे तो n आएगा यहनि कि हम लिख सकते हैं 1 by n 1 by n प्लस r 1 by n प्लस r 1 से start हो रहा है n तक जाएगा तो वही लिखा हुआ है चलेगा अब करना क्या है थोड़ा सा इसे simplify करेंगे यह है मारा summation sigma r is equal to 1 से कहां तक जा रहा है n तक एक काम करेंगे n नीचे ले लो common 1 by n n नीचे common लेंगे तो 1 by n common आजाएगा और यह आजाएगा यह आजाएगा 1 by 1 प्लस r बटा n अच्छा अब एक काम करेंगे यहाँ पर करेंगे मान लेंगे यहाँ पर let कर लीजे हाँ पर n is equal to r by n is equal to let करिए x तो कितना हो जाएगा 1 by n dr is equal to dx तो यह देखो 1 by n और dr dx के चला जाएगा और limit जो होगी देखो r is equal to 1 1 रखोगे 1 रखोगे तो 1 by infinite n की value infinite है तो 1 by x की value कितनी हो जाएगी 0 हो जाएगी फिर r की जगह पर n रखना तो n by 10 यानि कि यह 1 हो जाएगा 1 by n और dr किसके साथ चला गया dx के साथ तो यह कितना बचा 1 by 1 plus x हो जाएगा और इसका differentiation integration क्या होगा यह हो जाएगा log 1 plus x log 1 plus x limit apply कर दीजे 0 to 1 upper limit minus lower limit log 1 की value कितनी होती है 0 तो बचा कितना सिर्फ हमारे पास log 2 base क्या होगा e log 2 base e तो कौन समान सही हो जाएगा log 2 base e यानि कि 6 में पहला option क्या होगा correct होगा 6 का a option correct 26 का 26 का option सही होगा पहला चलेगा इसके बाद देखेंगे next question question number 27 दोगो question number 27 27 में कह रहा है कि यदि ऐसे दिया गया है x square d y d x plus y is equal to 1 then y is तो कहने का मतलब यह है कि हमें यहाँ से differential coefficient है यानि कि d d x of y जो है इसे हटाना है इसे हटाना है तो पहले क्या करेंगे इसे इस format में लिख लीजे format क्या होती है d d x of y plus p y is equal to q है ना इसको इस format में लिखिए तो कितना हो जाएगा यह हो जाएगा d d x of y plus y by x square हो जाएगा x square को divide कर दीजे बोथ side दोनो side x square से दोनों तरफ divide करेंगे तो यह हो जाएगा और यह हो जाएगा 1 by x square और इसका x square cut जाएगा अच्छा अब यह format में आ गया यहाँ पर अगर हम इसका integrating factor i f integrating factor के लिए क्या करते हैं यह integration e की power integration p dx p dx तो फेले हम p रखेंगे p कितना दिया गया है हमारा 1 by x square 1 by x square और यह हो जाएगा d x तो e की power में कितना आ जाएगा यह आ जाएगा 1 by x square है माइनस में आ जाएगा माइनस का 1 by x कितना आ जाएगा माइनस का 1 by x यह आ जाएगा इसका integration है रहे इसको x की power 2 को x square minus 1 होगा फिर क्या गरोगा plus 1 माइनस plus 1 हो जाएगा तो कितना हो जाएगा एक तो minus भी आ जाएगा हमारे पास x की power में minus का 1 बचेगा और यहाँ पर minus का 1 बचेगा तो minus आ जाएगा उसके साथ में ना minus 1 बचे x x की power minus 1 को हम लिखेंगे 1 by x ठीक है अच्छा यह हो गया e की power में कितना आ गया minus का 1 by x अब इसका solution क्या होता है solution होता है y into integration factor integration factor कितना minus e की power minus का 1 by x is equal to फिर कितना होता है integration if यानि की integration factor 1 by minus x यह minus का 1 by x है into 1 by x square dx अब देखिए 1 by x को हम यहाँ t मानेंगे 1 by x को t मानेंगे तो 1 by x square dx dt के साथ चला जाएगा और इसको solve करेंगे तो यह सीधा आ जाएगा यह आ गया y की power में y into e की power में minus का 1 बटा x is equal to देखो यह कितना हो जाएगा एक बटे x को हम क्या मानेंगे t t मानेंगे तो 1 by x square dt के साथ चला जाएगा अब वो dt के साथ चला जाएगा तो हमारे पास सीधा सा solution आएगा e की power minus का 1 by x पूरे को माल लेना minus 1 by x को आप माल लिजिए t तो मानेंगे तो यह आ जाएगा हमारा और plus c हो जाएगा अब इसे t मानेंगे तो 1 by x square dt के साथ चला जाएगा e की power t का t होता है e की power t होता है अच्छा e की power minus e की power minus 1 by x ते दोनों तरफ divide कर दीजिए y is equal to आएगा यह तो cancel हो जाएगा यह भी cancel हो जाएगा यहाँ 1 बचेगा और c की power c into e की power में जाएगा 1 by x minus में जाएगा divide में उपर चला जाएगा 1 by x कौन सा option C हो जाएगा 27 में option सही हो जाएगा 27 में option सही हो जाएगा next देखेंगे question number 28 28 28 में कराएगी the order and degree of the equation इसकी order and degree निकालनी है इस equation की तो देखेंगा हमें सबसे पहले क्या करना जहां root या किसी भी तरह का cube लगा किसी भी तरह कि एगर struts लगी करडी लगी तो सबसे पहला target हो का उसे हटाना तो देखेंगे यहाँ पर यह लिखा है d square y d x 2 plus 2 x d d x of y is equal to इसे इधर बेज़ दीज़े root हटाना तो दोनों साइट क्या करना होगा holy square करना होगा जब holy square करेंगे तो d square y d x 2 plus 2 x d y d x का holy square हो जाएगा और इधर क्या हो जाएगा यह हो जाएगा 1 plus d y d x का holy square यह हो गया भाई अब हमें करना क्या है यहाँ पर हमें बताना है order और degree अब देखिए हम जब भी इसका a plus b का holy square करेंगे तो a square क्या आएगा d square y d x 2 का holy square और हमें ध्यान देना है कि highest order का जो derivative है जो सबसे बड़ा o plus गुणांग है यहाँ पर क्या है d square y दतीप रकार का है तो इसी में तो यह यानि कि यह आ जाएगा हमारा d square y d x 2 का holy square तो हमें पहले order बताना है और फिर degree बताना है तो order कौन सा हो जाएगा भाई इसकी power में 2 है जो भी हमारा differential coefficient आएगा उसकी power देखना है है ना one order होगा तो one हो जाएगा d y d x होगा d y d x अगर होगा तो one हो जाएगा d square y d x 2 होगा तो 2 हो जाएगा order और d cube y d x 3 होगा तो कितना हो जाएगा भाई order उसकर कितना हो जाएगा 3 हो जाएगा तो highest order हमने निकाल लिया highest जो order है कैसे लिखना क्या है पहले order लिखना है फिर क्या लिखना है degree लिखना है तो कैसे लिखा जाएगा तो 2,2 है तो कौन सा अप्षन सही होगा यहाँ पे 28 का B option correct होगा next question देखेंगे question number 29 question number 29 में कहा गया है कि 171 मीटर लंबी रेल गाड़ी पहता एक रेल गाड़ी है जिसकी यानि कि कोई रेल है कोई train है मालों कि ये train है और train की लंबाई दी गई है 171 मिटर और एक पूल है जिस पूल की लंबाई दी गई है पूल की लंबाई दी गई है 200 ये है पूल हमारे पास ये क्या है ब्रिज है और इसकी लंबाई दी गई है 229 मिटर अच्छा कितने समय में ये रेल गाड़ी इस पुल को क्रोस कर जाएगी जबकि रेल गाड़ी की हमें जो चाल है स्पीड दी गई है अच्छा रेल गाड़ी की स्पीड कितनी दी गई है इस्पीड दी गई है और यह distance मीटर में दी गई है तो हमारा काम होगा कि किलो मीटर पती घंटे को पहले मीटर में बदला जाए मीटर पर सेकंड में बदला जाए देखेंगे क्योंकि सेकंड में एंसर आ रहा मिनिट भी आ रहा फिर बागी देख लेंगे पहले distance को change किया जाए अच्छा तो पै अब देखिए जब भी कभी कोई ट्रें किसी ब्यक्ति को अगर पास करती तो तो सिर्फ उतने डिस्टेंस तहें करें कि जित्ती लंबाइ train की होगी लेकिन अगर pull को cross करती है तो train इधर से घुसेगी पूरी distance cover करना पड़ेगा जितना pull होगा उसको भी cover करना पड़ेगा यानि कि train के engine के द्वारा कितनी distance चलनी होगी उस pull को cross करने में एक तो अपनी लंबाई पूरी रेल गाड़ी को भी निकालना है और उसके बाद पूरे पुल को क्रोस करना है यानि कि दोनों जुड जाएंगे इस दोरान से पूरी डिस्टेंस कबर करनी है पूरी ट्रेन निकल के जानी चाहिए और पुल के बाहर भी जानी चाहिए तो पूरी डिस्टेंस कबर होगी यानि कि इस दोरान जो हमारे पास टोटल डिस्टेंस हो जाएगी टोटल दूरी जो हो जाएगी वो एड़ कर ली जाएगी यह पूरी दूरी कबर करेगा पूरी दूरी कबर करेगा इतनी चाल के साथ चाल कितनी 25 बटा 2 कितना है 25 बाई 2 मीटर पर सेकेंड अब देखिए दोनों को एड़ कर लीजिए बाई 229, 229 और 171 एड़ करेंगे तो कितने हो जाएंगे ये हो जाएंगे हमारे पास 400 कितना हो जाएगा मरण टोटल डिस्टेंस हो गई हमारे पास होगई 400 मिटर इस्पीड भी पता है हमें हमें निकालना समय । यहनि कि हैम time time is equal to क्या होता है distance upon speed distance upon speed distance कितनी तो कितनी है 400 जौरी कितनी है 25 बटा 2 ऊपर चला जायगा पचीस चोगा कितना हो जायगा पचीस देखो चार हो जायगा तो कितना हो जायगा यह सोला है ना 42 सकंड मठ्थ क exert creepy जब जेन ke t platform की lembay add करेंगे और train की lembayрод करेंगे फिर छाल से भाग दे देंगे तो पता चल जाएगा कि कितना समय ले रही है वो train ठीक है चलेगा तो यहाँ पर train की lembay plus bridge की lembay todos add कर दी जाएगी चलेगा इसके बाद next देखते हैं question number 30 question number 30 में थे फुछा गया है कि एक function दिया गया है किराय की function f such that q tends to q is defined as the relation किराय एक relation दिया गया हमें और relation दिया गया है fx fx is equal to दिया गया है 3x minus 4 और यहां भी हमसे बताया गया है कि where qx belong q ठीक है where q क्या है आप जानी रहें q क्या है हमारा rational number q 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 function को लिख लिया जाए तो function हमें दिया गा fx is equal to 3x minus 4 चलिएगा कोई बात नहीं उसमें दिया भी है f such that q tends to q एक काम करेंगे सबसे पहले हम यहाँ पर prove करेंगे कि क्या यह 11 है की नहीं तो हम क्या करेंगे भाई दो number ले लेंगे let एक ले लो x1 और दूसरा ले लो x2 मान लिजे कि यह belongs कर रहे है q से यानि कि क्या है rational number है और यहाँ पर रख दीजिए अगर x1 बराबर आप x2 दिखा ले गए x1 बराबर x2 आ गया तो मान लिजे कि यह 11 है रख दीजिए भाई यहाँ पर fx1 fx1 और fx2 अगर आप दोनों बराबर दिखा ले गए fx1 और fx2 अगर आप दिखा ले गए तो इसका मतलब क्या है कि यह 11 है चलिएगा रख ये भाई x की जगा आप x1 रखोगे 3x1 माइनस 4 is equal to 3x2 माइनस 4 4 से 4 को cancel out कर दीजिए कर दिया अच्छा अब कित्ता बचा 3x1 बराबर 3x2 3 से 3 काट दीजिए x1 बराबर x2 चुकि x1 बराबर x2 आ चुका है इसलिए function तो 11 हो गया इस दोराण function क्या हो गया हमारा 11 हो गया अब हमें प्रूब करना है कि माल लिजिए कि क्या है fx is equal to कितना ले लिजिए y fx रख दीजिए कितना आ जाएगा 3x minus 3x minus 4 दिया गया है is equal to y यहांस x की value निकालो कितनी आ जाएगी y plus 4y3 अब देखो चुकि जो y है y क्या है y क्या है belongs q वाई क्या है q से विलॉंग कर रहा यानि कि यह क्या है एक rational number है y क्या है rational number है तो अगर हम किसी rational number में 4 जोड के 3 से divide करेंगे तो हमें हमेशा क्या मिलेगी एक rational number में आप 4 एड करेंगे फिर 3 से divide करेंगे तो हमेशा एक rational number मिलेगी हमें और चुकि क्या है rational number मिल रहा यहां पर भी तो जो function होगा इस condition में function हमारा होगा on to है ना in one one भी हो गया on to भी हो गया तो कौन सा option सही हो जाएगा c वाला option सही हो जाएगा one one on to mapping हो जाएगी यानि कि 30 में कौन सा option सही होगा c option सही हो जाएगा next देखेंगे question number 31 31 31 में कह रहा है कि हमें differential coefficient of the tan inverse with respect to tan inverse x जिस पर respect में होता वो नीचे रहता है तो हमें दो फंसन ले लेना है अच्छा भाई एक तो y1 ले लो y1 में इसे ही ले लीजिए कितना हो जाएगा यह हो जाएगा tan inverse और यह हो गया x divided by 1 plus root 1 minus x square एक काम करेंगे हमें यहाँ पर उपर sin मानाना है हम x is equal to लेंगे इसमें sin theta कितना लेंगे sin theta तो कितना आ जाएगा यह यह आ जाएगा tan inverse sin theta divided by 1 plus 1 minus sin square theta cos square theta और यह बन जाएगा कितना cos theta अच्छा उपर हब sin theta को open कर दीजे उपर sin theta open करेंगे तो कितना आ जाएगा यह आ जाएगा हमारा tan inverse 2 sin theta by 2 into cos theta by 2 divided by यह आ जाएगा 1 plus 2 cos square theta minus 1 तो वो कर जाएगे तो 2 cos square theta by 2 हो जाएगे इस 2 से 2 काटो एक cos से cos काटो कितना बचा यह हमारा tan inverse बचा और यह हो गया tan theta by 2 tan theta by 2 हडगया कितना आ गया theta by 2 कितना आ गया 1 by 2 theta बराबर कितना निकल गया आएगा x की जगह sin theta माना है आपने x की जगह पे अगर आपने sin theta माना तो कितना हो जाएगा sin inverse x अच्छा y1 को आप क्या करिए differentiate कर दीजे differentiate करेंगे तो d dx of y1 is equal to कितना हो जाएगा 1 by 2 और under root 1 minus x square 1 by 2 under root 1 by 2 into 1 by root 1 minus x square इसका आ गया इसका देखो इसे y2 मान लिजे इससे आप y2 मानेंगे तो कितना आ जाएगा y2 हो गया sin inverse x differentiate करो इसका d y2 dx is equal to कितना हो जाएगा 1 upon root 1 minus x square sin inverse x का differentiation कितना होता है 1 by root 1 minus x square अच्छा अब क्या कह रहा है वो sin inverse x के सापेच इसका तो जिसके सापेच निकालना होता है वो कहा रहता है नीचे तो हमें क्या करना है भाई तो यह आ जाएगा d y1 और यह कितना d y2 यह निकालना है हमको तो d d x of y1 इसे क्या लिखते हैं हम वही लिखते हैं डिवाइड कर दो दोनों को डिवाइड करोगे 1 by 2 अब आपको वो सारी चीज़े चोड़ी चोड़ी चीज़े तो बतानी नहीं है ठीक है कितना हो जाएगा 1 by 2 1 minus x square 1 minus x square divided by 1 by root 1 minus x square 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 काट दीजे कितना हैगा एक बटा दो कौन सा option सही हो जाएगा ए option यहाँ पर correct हो जाएगा इसमें sin inverse x के साब के 10 inverse x by root 1 plus 1 minus x square root 1 minus x square का जो ओकल गुडांग क्यानिक differential coefficient आएगा वो कितना हैगा एक बटा दो next question देखेंगे next question में हमसे कह रहा है कि यदि शमी कराण y बराबर mx plus c और यह कहाँ कि दोनों एक ही रेखा को नहीं रूपित कर रहे हैं तो देखेंगे सबसे पहले अगर सेम लाइन को present कर रहे हैं question में घबडाने वाली कोई बात नहीं बहुत ही simple question है बिल्कुल डरना नहीं है इस question से देखेंगे कितना दे रखा y बराबर पहला question दिया है y बराबर mx plus c कंट्रोल करके दोनों के एकी तरफ उठा लीजिए y को उधर ले लो तो कितना आ जाएगा mx minus का y plus का c is equal to 0 यह पहली question हो गई दूसरी कितनी लिखी पड़ी है already x cos alpha plus y sin alpha minus का p is equal to 0 x cos alpha minus का x cos alpha plus y sin alpha minus का p is equal to 0 यह हो गया अब देखो यह दोनों same line को represent कर रहे हैं अगर यह दोनों same line को represent कर रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए कि यह दोनों same line को represent कर रहे हैं तो आपने पढ़ा होगा कि जब दो equation a1x plus b1y plus c1y is equal to 0 दूसरी क्या होती थी a2x plus b2y plus c2 is equal to 0 अगर same line को represent करती थी तो a1 upon a2 is equal to होता था B1 upon B2 is equal to C1 upon C2 अगर यह तीनों ratio equal होते थे तो यह माना जाता था कि वो दोनों line जो है यानि कि दोनों equations जो है same line को represent कर रही है तो यहाँ पर देखो X का coefficient पहले वाले equation में कितना है M, दूसरे वाले equation में कितना है, cos alpha equal to, पहले वाले में minus 1 दूसरे वाले में sin alpha equal to, पहले वाले में C, दूसरे वाले में minus का P, अच्छा अब हमें क्या करना है, यहाँ पर P, C और M में relation निकालना है P, C और M में संबंद निकालना है कि क्या संबंद होगा एक बार आप इन दोनों अनुपातों को लीजिए, इन दोनों अनुपातों को लेंगे, तो यहाँ से आ जाएगा cos alpha वराबर कितना आएगा भाई, यह आ जाएगा, cos alpha वराबर कितना आ जाएगा, minus का P, M, बटे C, इसी तरह से इन दोनों अनुपातों को जब साथ में लेंगे तो sin alpha वराबर आ जाएगा कितना P, बटा C, अब दोनों एक questions को हमें, चुकि sin alpha और cos alpha को क्या करना हटा देना है, यहाँ से इन दोनों को eliminate करना है विलोपित करना है, तो हम क्या करेंगे, sin square, alpha प्लस square, alpha की value 1 होती है, तो दोनों को work करके जोड देंगे, तो work करके दोनों को जोडेंगे, तो कितना हो जाएगा इधर one आ जाएगा, बराबर और इधर कितना आ जाएगा, P square M square बटा C square प्लस P square बटा C square, C square LCM लेंगे, C square LCM लेंगे, तो आ जाएगा C square is equal to कितना P square common लेलो उपर से M square plus 1 यानि कि C square अब root अगर लेना चाहे है देखो अब root लीजिए root लेंगे तो C is equal to आ जाएगा root P तो बाहर निकल आएगा 1 plus M square C is equal to P into root 1 plus M square C is equal to P root 1 plus M square कौन सा आप्षन सही है यहाँ पे दूसरा 32 यानि कि 32 में option सही होगा B है ना दूसरा all option correct हो जाएगा next देखेंगे question number 33 question number 33 में हमसे कह रहा है कि 1 plus sin theta plus I cos theta की power N divided by 1 plus sin theta minus I cos theta की divided मदस्द दोनों की whole power में N है कोई बात नहीं एक काम करेंगे यहाँ पे यहाँ पे हम इन दोनों को कभी ऐसा नहीं करेंगे हाफ एंगल में change करें और इस 1 को हटा है फिर हाफ एंगल में change करें इस 1 को हटा है नहीं यहाँ पे कुछ value put करनी है ठीक है तो हम N की value तो निरधारित के लिए ले रहे हैं कि N वेराबर हम इसमें 1 ही रखेंगे इन वेराबर 1 रखेंगे हर जगह का क्योंकि यहाँ 1 रखेंगे तो pi by 2 हो जाएगा और यहाँ पे minus theta हो जाएगा calculation बहुत आसान हो जाएगा अच्छा अब देखो theta की जगह पे हम 0 भी रख सकते हैं theta की जगह पे 90 भी रख सकते हैं ठीक है हम 0 इसलिए नहीं रख रहे हैं क् पर 3-4 option आ रहे हैं उससे 3 option करेक्ट आ रहे हैं पहला भी आ रहा दूसरा भी आ रहा तीसरा भी आ रहा इस तरह से आ रहा तो हम theta की जगह पे 90 रखेंगे ठीक है ट्राइगे एक दो बार 2-3 option आ जाएंगे तो उसे छोड़ देंगे ठीटक जगह पे 90 रख रहे हैं अब 90 तो 1 plus 1 2 1 plus 1 2 तो यह कितना हो जाएगा 2 by 2 उपर कितना बचा 2 by 2 की power कितना भाई 1 काट दीजिए 2 से 2 कटे का कितना आएगा 1 एक आ गया अब हमें क्या करना है n is equal to 1 n is equal to 1 theta की जगह पे 90 रखना है पहला option देखें क्या आएगा हाँ theta की देखो यहाँ पे n is equal to cos लिखा हुआ है n की 1 रखोगे तो cos pi by 2 minus theta cos 90 minus theta क्या होता है sin theta sin 90 की value कित्ती हो गई 1 और यह cos 90 की value 0 यानि किसकी value क्या आगई भाई इसकी तो बना गई दूसरे में देखो यह कितना लिखा है cos pi by 2 यह कितना हो जाएगा इसकी value हो जाएगा sin देखो cos 90 plus theta minus sin theta अब theta कितना है 90 तो यह तो भाई minus कवन आ जाएगा और यह तो आ जाएगा 0 तो इसकी value कित्ती आ गई minus कवन आ गया है ना देखते हैं भाई उपर वाला तो भी match हो रहा लेकिन हो सकता नीचे वाले भी match हो जाए था फिर दिक्कत आ जाएगी तो यहां पर आ गया sin 90 minus theta cos theta cos 90 की value 0 हो गई यह तो 0 हो गया और इसका क्या हो जाएगा cos 5 by 2 minus theta cos 90 minus theta sin theta और sin theta का मतलब 90 90 का मतलब आ गया 1 है ना तो इसकी value आ गई I into 1 तो इसकी value कित्ती आ गई I आ गई अच्छा इसका कितना हो जाएगा cos 90 plus theta minus sin 2 theta है यहां पर cos कितना दिया गया यहां पर 2 theta दिया गया pi by 2 plus 2 theta pi by 2 यह 2 theta में है मामला तो देखेगा यहां पर कोई बात नहीं यहां पर हम value रखेंगे cos n pi by n pi by 2 plus 2 theta कितना हो जाएगा sin 90 plus theta तो कितना हो जाएगा sin 90 plus theta minus sin 2 theta minus sin 2 theta sin 2 theta का मतलब आ गया 180 180 का मतलब क्या हो गया 180 minus 0 sin 0 इसकी value आ गई 0 इसकी आ गई 0 अच्छा यह कितना बन जाएगा यह बन जाएगा cos, देखो sin 90 plus 2 theta, 90 plus 2 theta मतलब की cos 2 theta अग cos 2 theta का मतलब cos 180, cos 180 minus तो कितना हो जाएगा भाई यह आ जाएगा minus का 1 इसकी value कितनी आ जाएगी? minus का 1, यह minus का 1 आ गया जबकि question में क्या आ रहा, plus का 1 आ रहा है, plus का 1 कौन से option में आ रहा है? पहले वाले option में आ रहा है, यानि कि 33 में कौन से option सही हो जाएगा? ए option सही हो जाएगा, दूसरा तरीका हमारे पास है, हमें क्या करना है? हमें क्या करना इस sin theta को cos में बदलना पहले इसे लिखेंगे πाई बाई बाई टू माइनस theta फिर क्या करेंगे two cos half angle में change करेंगे जिसे ये one कर जाएगा और बाहर वाला one कर जाएगा फिर इधर भी लिखेंगे इसे भी sin में change करेंगे sin pi by two minus theta फिर दोनों से common लेके जितने भी common हो जाएगे है ना sin में change हो जाएगा two sin theta into cos theta sin to theta बराबर क्या होता है two sin theta into cos theta वो लगा के फिर common लेके निकालेंगे तो अपने आप पहला वाला option आ जाएगा ठीक है फिर दिमा और ते और हम लगा देंगे चलिएगा next question number 34 यानि कि 34 question number 34 में कह रहा है कि x2 minus x1 देखेगा है आपने दोनों equations को सबसे पहले हमें क्या करना है थोड़ा सा modify करना है लिखा हुआ है x2 minus x1 मतलब हम लिख से सकते हैं 0x1 plus x2 minus x3 is equal to 1 दूसरी equation लिखी जाए minus x1 minus x1 plus 0x2 plus 2x3 is equal to minus 2 अगली वाली equation कितनी दी है x1 minus 2x2 plus 0x3 is equal to 3 ये तीनों equation हो गई हमें क्या करना है इनको हल करने के लिए एक काम करना पड़ता है सबसे पहले हैं किस format में लिखते हैं ax बराबर b ax बराबर b चलिए रख लीजिए a क्या होगा इनके coefficient से बना हुआ तो पहले क्या है 0 फिर क्या है 1 फिर minus का 1 minus का 1 0 2 फिर ये 1 minus 2 और 0 ये हो गया x की जगह पे क्या क्या हो जाएगा x1 हो जाएगा x2 हो जाएगा x3 हो जाएगा b क्या है ये अचर पदों से बनी हुई matrix 1 minus का 2 और ये 3 हो गया भाई अब हमें क्या करना है अब देखिए अगर हमें इसके हलो की संख्या निकाली है कितने हल होंगे तो पहले हमें determinant a निकाल लेना चाहिए है ना क्योंकि determinant a ही decide करेगी कि इसके हल हो सकते है या नहीं हो सकते इनका हल किया जा सकता या नहीं हल किया जा सकता तो determinant a निकाली है 0 है 1 है minus 1 है 0 है 2 है 1 है minus 2 है 0 है चलो, पहला वाला तो 0 ही हो गया, कोई बात नहीं, आगे Gianенд माइनस 1 है ये चूटेगा, ये चूटेगा, कितना हो जाएगा, ये यहाँ पर 0 है ठीक है, ये आगया, ये चूट जाएगा, ये चूटेगा तो हो जाएगा, जीरो माइनस 2 और ये इंदर माइनस मल्टिप्लाई होगा माइनस का दो तोंहों हो गये 0 अब बताओ determinant A की value कितनी आगई 0 यानि कि determinant 0 आगई तो इसका हल नहीं निकाला जा सकता तो कितने हल होंगे इस दोरान इनके 0 ने हल होंगे कोई हल नहीं होगा 0 नहीं होगे ठीक है चुपके determinant की value कितने आ गई 0 आ गई इसलिए इसका कोई हल नहीं होगा 0 नहीं होगे तो 34 में कौन सा options आई होगा ए वाला option correct होगा next देखेंगे question number 35 question number 35 में लिखा है कि e की power x e की power x is equal to दिया गया हमें y plus root में 1 plus y square बहुत easy question आया आसा 2009 का paper भी आसान ही था ठीक है आसान तो बार में लगता है लेकिन जो लोग exam में बैठते हैं उनके उनसे पूछो कि क्या था paper वो बता पाते हैं कि क्या pressure होता है exam हल का तो वो लोग आपको अच्छी से बता सकते हैं कि नहीं नहीं हलके में मतलें जो भी paper है अच्छा था हमें क्या करना पहले root हटा ना इसका देखो e की power x minus का y is equal to root में दिया गया 1 plus y square ठीक है दोनों तरफ क्या करिए squaring कर दिए दोनों तरफ square कर दिए तो यह कितना हो जाएगा e की power 2x plus का y square minus 2y into e की power x is equal to 1 plus y square अब y square से y square को काड़ दीजिए हमें चाहिए सिर्फ यहां से y यहां से चाहिए हमें क्या y तो देखिएगा एक काम करते हैं e की power 2x को इधरे रहने दो minus का 1 इधर ले आओ is equal to बाके उठा के इधर ले आओ 2y e की power x अब क्या करो e की power x से इधर ले आओ divide कर दो e की power 2x minus 1 divided by e की power x is equal to 2y काड़ दीजिए भाई देखो कर जाएगी अगर e की power 2x के बटे e x रखें तो e की power x यहां बचा और minus 1 by e की power x यह उपर पहुँच जाएगा e की power minus x और यह जो 2 इधर इंटू में था इधर divide में ले आओ कितना हो गया भाई e की power x minus e की power minus x y2 is equal to y कौन सा ओप्षन सही है 35 में option सही हो जाएगा b चलिएगा question नमर देखते है 36 36 तो 36 में एक equation दी गई और हमसे कहा गया है कि यह क्या है equation किस प्रकार की equation यह बताना है देखते हैं भाई किस प्रकार की equation है हमें काम करना होगा root सबसे पहले हटाने होंगे जब तक इसका हम root नहीं हटाएगे तब तक हम इसे solve नहीं कर पाएगे तो root को उधर ले जाओ है ना root को इधर ले गए चलो इधर हमने यह रोक लिया root अच्छा भाई root इधर हमने रोक लिया x-2 का whole square x-2 का whole square कमतला x square plus का 4 minus का 2x plus का y square is equal to 4 minus 4 minus और इसके अंदर भी यही same कुछ ऐसे करके भी लिख दिजिए इसे बाद में लिख लेंगे whole square plus का y square अब क्या करो दोनों side work कर दीजिए square करेंगे तो कितना आ जाएगा भाई यह आ जाएगा x square plus का 4 minus का 2x plus का y square is equal to यह कितना हो जाएगा 16 plus x plus 2 का whole square a square plus b square तो तो भाई root हट जाएगा बस b square में पद अंदर क्या बचेंगे x plus 2 का whole square यहनि कि x square plus का 4 plus का 4x plus y square minus minus कितना हो जाएगा 4 दुनी 8 8 कितना हो जाएगा x plus 2 का whole square plus का y square ठीक है अब cancel out करिए काट दिया जाएगा जो कट रहा हो देखो x square से x square कट जाएगा इस 4 से 4 कट जाएगा y square से y square कट जाएगा अच्छा अब हमारे पास कितना बचा इधर है minus का 2 और इधर कितना है minus के 2x है इधर कितना है 4x है minus के 2x क्यों होगे भाई calculate करेंगे तो यहां भी तो 4x आएगा अच्छा minus के 4x यह हो गए तो इधर ले आओ उनको भी minus के 8x is equal to कितना हो गया 16 16 से 8 ले लो common 8 common लोगे कितना बचे गए यहां पर 8 दूनी 16 2 minus का और उसके अंदर जो यह root की कहानी है वो चुपचाप रहने दीजिए x plus 2 का holy square plus का y square 8 से 8 काड़ दीजिए अच्छा भाई एक काम करो x को उधर ले लो 2 के side में और यह root वाला पंजो इधर ले लो यह कितना आ जाएगा root में आ जाएगा x plus 2 का holy square plus का y square is equal to 2 plus x holy square दोनों side के लो तो root हट जाएगा x square plus का 4 plus का 4x plus का y square is equal to इधर कितना हो जाएगा 4 plus x square plus 4x जो cancel हो रहे हैं उन्हें काड़ दीजिए जो बच रहे हैं उन्हें बचा दीजिए 4 से 4 कड़ जाएगा x square से x square कड़ जाएगा 4x से 4x कड़ जाएगा अब आ गया y square is equal to 0 यानि कि y into y is equal to 0 दो equation आगे क्या हो जाएगा correct हो जाएगा b वाला option क्या होगा correct हो जाएगा देखें question number 37 देखो question number 37 में एक बहुत ही आसान सा question है ये z is equal to दिया गया है और कहरा इसका real part आप z z का real part और imaginary part का ratio क्या होगा तो पहले इस z को simplify किया जाए तो यहाँ पे लिखा हुआ है 1 plus i अगर हम एक काम करें इसमें क्या करें 1 plus i की power में root दिया root 3 divided की power में 100 है हमें क्या करना है 2 से multiply करना है और 2 से करना है divide है ना दोनों में 2 से multiply करो 2 से divide आओ इसकी power में 100 चलो तो 2 की power 100 तो आगया common और एक काम करना है चुकि सम्च संख्या तो अंदर minus भी ले लेंगे तब भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा minus 1 minus i i root 3 की power i2 हो गया की power में हमारे पास है 100 हमने minus ले लिया चुकि पता है आच्छा है तो minus का a जो formula होगा minus के a minus के b के holy square का वह ही formula हो था 1 plus b के holy square का कोई फर्क नहीं पड़ने वाला अब देखो हम देख रहे हैं कि यह omega square है अंदर यह अंदर जो है omega square है तो कितना हो जाएगा यह 2 की power 100 into omega square तो omega की power square उपर 100 है तो कितना हो जाएगा omega की power में 200 omega की power 200 300 देदो भाग तो देखो कितना आजाएगा यह आजाएगा 103 से भाग दो तिछंग 18 और कितना बचा 220 तिछंग 18 2 यानि कि यहाँ बचा omega square हमारे पास कितना बचेगा भाई यह अब बचेगा omega square और omega square अभी आप देखें में पूछा गया है real part आप Z real part आप Z तो Z का real part real part आप Z divided by imaginary part आप Z तो real part कौन सा हो जाएगा देखो एक तो 2 की power 100 तो दोनों के साथ आएगा into तो देखो रियल part इसमें क्या minus का 1 बचा 2 minus का 1 बचा 2 real part divided by imaginary part कितना हो जाएगा minus का under root 3 बचा 2 ये भी आजाएगा 2 की power 100 इसमें भी रहेगा तो दोनों cancel out हो गए minus से minus cancel हो गए इससे ये cancel हो गए 2 से कितना बचा 1 बचे under root 3 कौन साथ आप्षन साही होगा B है ना C वाला option 1 बचे under root 3 37 में C option क्या होगा correct हो जाएगा चलेगा next question देखेंगे question number 38 question number 38 में एक बहतरीन question है हमारे सामने कह रहा है cos cos को रहने दीजिए देखें cos inverse minus का 1 by 7 अब देखो minus का 1 by 7 तो आपको बता देए तो जो cos inverse x होता है cos inverse x plus sin inverse x इसकी value होती है pi by 2 और यहाँ पे जो x होता है वो negative value भी accept कर ली जाती है कोई दिक्कत नहीं है हना तो कितना हो जाएगा भाई यह देखो इसकी value क्या हो गई यह pi by 2 की बराबर हो गया तो कितना आ गया यह आ गया cos pi by 2 cos pi by 2 की value कितनी होती है cos 90 का value कितना होता है 0 कितना होता है 0 कौनसा option सही होगा b वाला option correct हो जाएगा 38 में option b क्या होगा correct होगा next देखेंगे question number 49 देखो 49 में कह रहा if the area of triangle is delta कह रहा एक triangle का जो area है वो delta दिया गया है then a square sin square 2b plus b square sin square 2a is equal to तो कोई triangle है हमारे पास उसका area तो एक काम करते हैं हम एक triangle लेके चल रहे हैं उसका area लेके चले ठीक है चलेगा हम मान के चल रहे हैं कि हमारे पास एक equilateral triangle है equilateral मतलब की एक संभाहूत्र भुज़ संभाहूत्र भुज़ में option को verify करने की कोशिस करेंगे अगर हो जाता है तो ठीक है ने फिर सोचेंगे a square और प्रते कोड कितना होता है भाई 60 60 60 अच्छा ये होगे हमारा a square भुज़ा कितनी हो गई a square into sin to b sin 120 sin 120 का जो मान होता वो कितना होता है भाई sin 120 sin 120 देखो यह भी बन जाएगा अभी बाद में करेंगे sin 120 प्लस दोनों भुज़ाएं बराबर हैं तो यहां भी a square रखा जाएगा a की जगा 60 हन्स तो sin 120 येनि कि ये बन जाएगा 2a square sin 120 2a square sin 120 कितना हो जाएगा 90 plus 30 cos 30 cos 30 कमान कितना होता अंडर रूट 3 बटा 2 काड दीजिए यानि कि ये value आ गई a square under root 3 अच्छा आप सुनो a square under root 3 मतलब या हम इसे लिख सकते हैं under root 3 a square ठीक है अब देखो ये area जो आया वो कह रहा है कि is equal to कह रहा है ये किसके equal है तो अब देखो ये किसके equal अगर यहां से हम 4 में delta कर दें चार का इधर गुड़ा करो तो under root 3 a square under root 3 a square under root 3 a square किसके equal है delta चार delta के equal है तो कौन सा option सही हो जाएगा बी वाला option सही हो जाएगा आप इसे equilateral triangle से भी कर सकते हैं और एक ऐसा triangle लेकर भी कर सकते हैं जिसमें आपको एक भुजा एक दे दी जाए एक ये दे दी जाए इसके बाद देखेंगे यानि कि कौन सा option सही आया इसमें तीसरा option यानि कि C option करेक्ट आगे number 40 कह रहा है कि 1 प्लस X की पावर N equal to दिया गया है summation R equal to 0 से लेके N तक और इसे अगर ये लिखा हो ना C R X की पावर R तो मतलब ये N नहीं लिखा जाए तब भी कोई दिख्या नहीं नहीं लिखा हुआ ये तब कह रहा है कि इसकी value क्या होगी तो देखें एक बात आपको याद रखना है कि हमें पता है कि N C R बटे N C R minus 1 equal to होता है क्या N minus R plus 1 बटा R ठीक है ये concept इस्तेमाल करेंगे तो देखेंगे यहाँ पे इसे उठाएगे कह रहा है किसके बराबर होगा हम उठाते हैं इसको बहुत आसानी से छोटा सा question है तो देखें ब्रेकेट में आ जाएगा 1 plus ये है N C R N का मान कितना यहाँ पे N ही है और R का मान कितना है 1 तो उठा लेंगे यहाँ पे तो ये कितना हो जाएगा N minus 1 plus 1 बटे R का मान कितना है पहले वाले में 1 ठीक है दूसरा वाले ब्रेकेट में जाएगे 1 plus nc2 लिखा हुआ है nc2 ये r कमान है तो ये कितना हो जाएगा n-2 plus 1 divided by कितना हो जाएगा r r कमान कितना है 2 ठीक है अगले bracket में जाएगे dot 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 1 plus n और r दोनों की जगब n ही है n-n plus 1 divided by n ठीक है चलिए ये दोनों cancel हो जाएगे अब देखे ये घटेगा उपर अगला bracket और करते है 1 plus ये आजाएगा n ठीक है by 1 कोई दिक्कत नहीं फिर देखो यहाँ पर lc m लेंगे lc m लेंगे तो कितना आजाएगा 2 plus n minus 1 कितना 2 plus n minus 2 plus 1 तो 2 plus का 2 minus का 2 कर जाएगा तो यहाँ भी क्या बचेगा n plus 1 by 2 और अगले bracket में अगर हम करते है तो यह बचता है n plus 1 by 3 dot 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 अब आते हैं इसके साथ देखो क्या बचता है बटे में तो n आएगा देखे n plus n minus n plus 1 हो जाएगा lc m जब लेंगे n n कटसिल हो जाएगे तो उपर भी आने वाला है n plus 1 अब देखे 1,2,3,4,5 dot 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 n तक बन रहा है तो नीचे n factorial बन जाएगा उपर देखें क्या है भाई 1 plus n into 1 plus n 1 plus n 1 plus n यानि n plus 1,n plus 1 का गुड़ा कितनी n बार करना है अगर n बार गुड़ा होगा तो यह बन जाएगा 2 बार होगा तो square बनता 3 बार होता तो cube बनता जूकि n बार है तो क्या बन जाएगा 1 plus n का power n यानि कि कौन साप्षन से हो जाएगा 40 का option number जो c है वो correct हो जाएगा आगे बढ़ेंगे और next question देखेंगे question number 41 में हमसे कह रहा है कि there are 80 student क्योई विद्याला है वहाँ पे 50 student है in a class of any school in this class 50 student study mathematics यानि कि गड़ित पढ़ने वाले विद्यार्थियों की संख्या है 50 अच्छा 40 student study statistics सांख्य की पढ़ रहे हैं 40 बच्चे हमारे statistics पढ़ रहे हैं यानि कि सांख्य की पढ़ रहे हैं और 10 students क्या है common है देनी की दोनों पढ़ रहे हैं intersection हो गया कितना हो गया भाई यह intersection की value कितनी दी गई है 10 दी गई है अच्छा अब हमें इनकी probability निकाल लेनी है total 80 student है है ना तो mathematics पढ़ने की जो probability होगी वो कितनी होगी 50 बटे 80 यानि की 5 बटे 8 और जो math का ही भी से part है statistics उसकी जो probability होगी वो होगी 40 बटे 80 मतलब 4 बटा 8 और इनके intersection की जो probability होगी यानि की mathematics और statistics के दो intersection की probability कितनी होगी दोनों 10 है बटे 80 एक बटे 8 ठीक है अब हम से पूच्छा है कि किसी विद्यार्थी की अद्रच्छता चुना जाता है उस बिद्यार्थी के शांख्यकी होने की प्राइक्ता होगी अच्छा जब कि पहले से दिया गया है बिद्यार्थी किस से है गडित से है तो देखेगा सांख्यकी पढ़ रहा है वो statistics पढ़ रहा है जबकि पहले समय क्या पता है कि वो mathematics को पढ़ता है समझ गए हमसे पूछ रहा question उसे बिद्यारती के सांखिकी लेने की प्राइक्ता क्या होगी तो statistics का बिद्यारती है जबकि पहले पता है कि भाई सांखिकी पार्ट किसका mathematics का तो पहले से हमें पता है, पूरो से पता है कि यो क्या है, mathematics अल्रेडी पढ़ता है, तो कितना हो जाएगा, conditional probability, s intersection m divided by pm, intersection की probability कितनी आई है, 1 बटे 8, और mathematics की probability कितनी है, 5 बटे 8, 8 से 8 कर जाएंगे, 1 बटा 5, क्या हो जाए, कौन सा अप्षन से हो जाएगा, बटा 5 इसकी probability होगी, क्यों विध्यरती सांकी के लेगा, statistics पढ़ेगा, question number 42, question number 42 में हमें 3 set दिये गए है, अलग-अलग, देखिएगा, ए, कह रहा है कि A such that, कह रहा है कि A is equal to, X such that, क्या है भाई, वो क्या है, 5 के बराबर और 5 से छोटा है, और क्या है, X क्या है, natural number है, तो एक ले सकते हैं, दो ले सकते हैं, तीन ले सकते हैं, चार ले सकते हैं, पांच ले सकते हैं, पांच के बराबर है या 5 से छोटा है, फिर क्या कह रहा है, एकस बिलॉंग्स एन यानि की नेचुरल लंबर और क्या है दस से चोटा और बराबर है तो यहाँ पर हम संख्याय लिखेंगे एक दो तीन 4... ठीक है ? अच्छा पहले हमें निकालना है B intersection C B और C का intersection निकालना है तो निकालो B और C में जो common हो 3, 4, 5 common है 3 है 4 है 5 है 3 भी common हो गया, 4 भी common हो गया 5 भी common हो गया, भाई, यहां 3 भी मिलेगा 4 भी मिलेगा, 5 भी मिलेगा, क्योंकि 10 तक लिखी गई है, अब फिर क्या कह रहा है A minus, अब निकालना है B intersection C, यानि कि A में B intersection C वाले हटा दिये जाएं, तो भाई A में देखो, क्या है, B intersection C से 3, 4, 5 हटा दिये जाएं भाई, B intersection C हटा दिजिए A से, तो कित्ता बचेगा हमारे पास 1 बच जाएगा, 2 बच जाएगा तो कौन सा option सही हो जाएगा, C वाला option सही हो जाएगा, 42 का C वाला option, correct हो जाएगा 43 देखेंगा 1 प्लस, X प्लस, X square बटा 2 factorial, प्लस X cube बटा 3 factorial, प्लस dot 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 X की power N बटा N factorial, अब समझे कहानी को, थोड़ा सा differentiate करना है, सीधी सी बात है कि ये कित्ता आजाएगा D Y D X is equal to X के respect में differentiate करोगा, ये 0 आजाएगा जीरो हो गया, ये वाला कितना हो जाएगा 1 हो जाएगा, प्लस, देखो 2 X square होगा, 2 से 2 कटेगा नीचे 1 factorial बचेगा, है ना यानिकि X बटे 1 factorial प्लस, 3 X cube होगा 3 X square होगा, 3 से 3 कट जाएगा X square बटे 2 factorial बचेगा X square बटे 2 factorial प्लस, dot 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 ये हो जाएगा, कितना भाई ये हो जाएगा, N इंटू X की पावर N minus 1 divided by कितना हो जाएगा, N factorial है तो उसे रहो N into N minus 1 factorial, N sign card दीजिए अच्छा, अब हमें क्या करना है D Y, D X निकालना है यहाँ पे, लेकिन मामला थोड़ा सा उलिटा है है न, अच्छा भाई अब एक काम करो ये अगर हम इसे पूरा देखो यहाँ पे, थोड़ी सी द्रिष्टी डाल रहे हैं तो ये पूरा लिखा पड़ा है वैसे ही, जैसे यहाँ पे है, लेकिन कम पढ़ रहा X की पावर N, और X बटा N फैक्टोरियल तो हम क्या करें, दोनों में अड़ कर दे डोट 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 अड़ करो, सब्ट्रेक्ट कर दो प्लस, ये तो भाई उसके पहले का पद होगा X माइनस 1 डिवैड़ेड बाई N माइनस 1 फैक्टोरियल तो प्लस करो, प्लस कर दो यहाँ पे X की पावर N बटे N फैक्टोरियल और माइनस भी कर दो X की पावर N बटे N फैक्टोरियल तो ये वाला जुपाद है देखो, हमने ये, ये पूरा Y बन गया है ये कितना बन गया, Y बरावर में क्या है हमारे पास, DYDX is equal to Y minus X की पावर N Y minus X की पावर N बटा N फैक्टोरियल तो कौन सा आप्षन सही हो गया भाई यहाँ पे, 43 यानि की 43 में option सही हो जाएगा C, option करेक्ट हो जाएगा Y minus X की पावर N Y minus X की पावर N बटा N फैक्टोरियल ठीक है, आगे चलें, question number 44 देखे 44 question number 44 में हमें निकालना है कह रहा है कि X plus Y इधर समझे X plus I Y की पावर में दिया गया है 1 Y 3 हम चाहते हैं कि दोनों तरफ whole cube कर दिया जाए तो इधर से हट जाएगा और इधर से अब हमारे पास बन गया मामला क्या बन गया X plus I Y जो कोल टू हो जाएगा A plus I B का whole cube दोनों पक्चों में हमने क्या किया whole cube कर दिया X plus I Y की पावर में 1 by 3 रखा था is equal to A plus I B हमें क्या करना है दोनों पक्चों में whole cube कर दिया अब दोनों पक्चों का जब हमने whole cube किया तो अब जो मामला है थोड़ा सा अपने पक्च में आ गया आराम से अब इसको उड़ा देंगे देखिएगा whole cube इसका open कर दीजिए तो ये हो जाएगा x plus i y is equal to ये हो जाएगा a cube और इधर कितना हो जाएगा plus i cube b cube i cube को कह लिख सकते हैं minus का i minus का i b cube हो गया अच्छा फिर कितना हो जाएगा plus 3 a b i हो जाएगा into a plus i b calculate कर लिजए इसे ये आजाएगा a cube minus का i b cube अच्छा फिर कितना हो जाएगा plus में 3 a square b i minus जो को i square आजाएगा i square जो हम minus रख देंगे 3 a b square अब क्या करो दोनों पक्सों में real part और imaginary part की आप थुलना कर लिजए जिसके साथ आई है वो imaginary part जिसके साथ आई नहीं है वो real part होगा तो देखिए करते हैं भाई x is equal to आजाएगा a cube x is equal to कितना आगया a cube और minus का 3 a b square एक काम करो a ले लो common तो कितना आजाएगा a square minus 3 b square आगया x का मान इसी तरह से y वाला देखिए कितना हो जाएगा भाई y वाला देखो 3 a square b 3 a square b minus का b cube एक काम करो b ले लो common हैं पर 3 a square minus का b square हो गया ये हो गया y का मान अब हमें मान क्या निकालना x by a plus y by b x by a plus y by b निकालना है x का मान हमें मिल चुका है कितना आजाएगा भाई देखो x की उपकी रखो a से a नीचे कर जाएगा बच्चे का क्या है यहाँ पे a square minus का 3 b square बी वाला जब y कमान रखो तो b से b कर जाएगा नीचे वाली बच्चे का plus का 3 a square minus का b square अब देखो एड़ कर लो a square और 3 a square कितने हो जाएंगे 4A square, minus का B square minus का 3B square, और एक B square minus का 4B square ले लो 4 common, ले लिया 4 common, A square minus B square, तो 4 into A square minus B square, यानि कि 44 में option सही हो जाएगा B वाला part क्या होगा, बिलकुल correct होगा, उम्दा, है ना चलेंगे question number 45 यानि कि 45 देखेंगे, question number 45, question number 45 में हमसे कह रहा कि 10 theta minus root, set theta is equal to root 3, तो theta का व्यापक मान क्या होगा, general value अब theta निकालनी है, यहाँ पर 45, question number 45, एक काम करूँ, यहाँ पर देखो, n pi plus minus 1 की power n लिखा है, तो इसका मतलब कि sin theta वाला formula ही बनाना है, जब भी हमारे पास क्या होता है, sin theta बराबर अगर sin alpha आ जाता है, तो इसकी general value क्या होती है, theta की theta is equal to होता, n pi plus minus 1 की power alpha, minus 1 की power n, minus 1 की power n into alpha, यह होती है, इसकी general value, है न, n pi plus minus 1 की power n, alpha, तो चलिएगा, इसे हम पहले sin और कॉस में change करने की कोशिश करते हैं, देखेगा, tan को लिखोगे sin beta cos, यह हो जाएगा sin theta beta में कित्ता हो जाएगा cos theta minus यह लिखा है, root 2, divided by हो जाएगा, cos theta, sec theta को 1 by cos theta लिख दिया, is equal to root 3, है न, अब देखो, यहाँ पे से simplify करो, तो यह हो जाएगा, sin theta minus का root 2 is equal to cos theta LCM लोगे, इसके साथ multiply होगा, root 3 cos theta, अब यह बन गया, sin theta minus root 3 cos theta is equal to root 2, अब देखो, sin theta का गुडांग कितना है, 1 अब cos theta का गुडांग कितना है, root 3 minus root 3, दोनों का square करो, इसका भी square करो, इसका भी square करो, root 1 plus 3, root 4 2, तो 2 से क्या करो, और दोनों तरफ multiply कर दीजे, divide कर दीजे, दोनों तरफ 2 से divide, तो यह divide हुआ, इसके साथ divide हुआ, और इधर भी divide हो गया दो, ठीक है, दोनों तरफ, दोनों पक्चों में हमने क्या किया, 1 बटा 2 से divide कर दीजे, अब हम भी formula बनाना है, sin का, तो देखो इधर, एक बटे दो, यह sin theta है, एक बटे दो को हम cost short लिख सकते हैं, cost 60, cost 60 का मतलब pi by 3, है न, लेख दो इजे, pi by 3, pi by 3, अच्छा, minus, cost theta रहने दीजे, और यह हो जाएगा, यह किसका value है भाई, अगर हम, कितना हो गया, sin, sin theta into, अंडरूर्ट 3 बटा 2 आगया, यह हमारे पास, अंडरूर्ट 3 बटा 2, sin में किसका मान होता है, sin 60 का मान होता, अंडरूर्ट 3 बटा 2, और इससे काटोगे, नीचे वाले को लिखोगे, अंडरूर्ट 2, कुर अंडरूर्ट 2, is equal to sin pi by 4, अब देखो, अगर हमें theta बटा बराबन निकालना है, तो व्यापक मान में रखो, theta की जगब कितना है, theta minus pi by 3 is equal to n pi, plus minus 1 की power n, एंगल कितना दियागा ये, pi by 4, कितना है, pi by 4, alpha कितना है, alpha की जगब है, pi by 4, रख दिया हमने, यहाँ से theta बराबन निकाल लो, theta बराबन कितना हो जाएगा, n pi plus minus 1 की power n, ओसी के side में चुपचा pi by 4, और plus में आ जाएगा, pi by 3, तो देखें कौनसा सही हो जाएगा, pi by 4 plus pi by 3, कौनसा आप्षन सही होगा, d, d वाला option, 45 में option सही होगा, d, 45 का option सही होगा, d, ठीक है, आगे चलेंगे, next देखेंगे, question number, 41 बहुत ही बहतरीन question है, है ना, general question है, लेकिन अच्छा question है यह, अब देखेगा, इस तरह के question में, यह लिखा क्या हुआ है, यह लिखा हुआ है, 5 की power में लिखा हुआ है, अब 5 की power में लिखा हुआ है, एक बटा 4, गुडे, और यह लिखा हुआ है, 8 की power में लिखा हुआ है, एक बटा 6, जब भी कभी ऐसे हाला आता हैंगे, तो इन दोनों का LCM ले लेंगे, ले लिए LCM, 4 और 6 का LCM लीजिए, 2 से काटेंगे, दो आएगा, 3 आजाएगा, फिर 2 से काट दीजिएगा, 3 से काट दीजिएगा, 4 ती आँ, 12 आजाएगा LCM, अच्छा, 12 आगे LCM, 4 से भाग दो, 3 बार गया, तो 5 की power 3, और इसकी power में आगया 12, ठीक है, गुडे, अब 6 से भाग दोगे 2, अब एक बटे बारा को पूरा होल पावर में रहने दीजिए, यह हो गया 5 की power 3, गुडे, यह हो गया 8 की power, 2 का मतलब 8 गुडे 8, और उसकी power में रखा हुआ एक बटा बारा, तो देखो यह तो होई नहीं सकता, 12 वाली power वाला होगा कोई, है देखते हैं भाई 12 पावर किसी में नहीं है, है ना यहाँ पर चलो देखते हैं कि 12 पावर क्यों नहीं है, आप समझे, यह हो जाएगा अब हमारे पास, कितना 5 की power 3 है, यह हो जाएगा 5 गुडे, 5 गुडे, 5 गुडे, 8 गुडे, 8, कितना हो जाएगा, 8 गुडे, 40 यह हो गया, 40 ठीक है, 40 हो गया, चालीस पंचे हो गया, 200, 200 के साथ 5 के गुड़ा किया, तो आ गया 1000, तो यह हो गया 1000, और गुडे हुए 8, इसकी power में बटा 12, ठीक है, तो कितना हो जाएगा, 8000, तो 46 की मदब की कितना जाएगा, power में एक बटा 12 आएगा, और 8000 आएगा, कितना आएगा, एक बटे 12 और 8000, 8000, है ना, तो कौन सा option से हो जाएगा, कोई option साही नहीं है फिलाल, तो कौन सा भाई, अगर इसमें power में 12 होता, तो मा लेज़े C वाला option, correct हो जाता, है ना, 46 में C option, correct हो जाएगा, next देखेंगे, इसका हमें निकालना, square root, बहुत ही उम्दा question है ये, देखेगा, दिया है 2, minus का, root 3, हमें निकालना, इसका, वर्ग मूल, हमें क्या करना है, इसका वर्ग मूल निकालेंगे, पहरे हम root अटा देते हैं, बाद में निकालेंगे, अब देखेगा, समझेगा इसे, कहानी को, कितना हो जाएगा ये, हमें क्या करना है, 2 से multiply करना, 2 से divide करना, तो 1 बटे 2 रहने दीजिए, कितना हो जाएगा, 4 माइनस, 2 अंडर रूट 3, 4 माइनस का 2 अंडर रूट 3 हो गया, ठीक है, अब देखों अंदर, ये हो गया, 1 बटे 2, ये कितना हो जाएगा भाई, इसे लिख सकते हैं, अंडर रूट 3 का स्क्वेर, धन 1, देखों अंडर रूट 3 कितना हो जाएगा, 4 के बरावर हो जाएगा, 1 हो गया, माइनस का कितना हो गया, 2 अंडर रूट 3, अच्छा, अब बन गया नीचे, ये हो गया, अंडर रूट 3 माइनस 1 का होली स्क्वेर, UNDER 3 माइनस 1 का होली स्क्वेर, अब क्या करो दोनों पक्सों को वर्गमूल ले लिजे वहां भी वर्गमूल लीजे यहां भी वर्गमूल यह ओ वर्गमूल तो कितना हो जाएगा उपर हो जाएगा अंडरूट 3 माइनस 1 वर्गमूल के बाहर निकल जाएगा यह और यहां फस जाएगा मिट्टर अंडरूट दो, Mr. Under Root 2, तो कितना आ जाएगा, अगर इसे अब लेटना चाहेंगे, तो इसे लिख सकते Under Root 3 बटा 2, माइनस 1 बटे Under Root 2, जबकि ऐसा कोई भी उप्सन हमारे पास नहीं है, या तो आ सकता 1 बटे Under Root 2, तो माइनस Under Root 3 बटे 2, तो नहीं है, ये वाला हो सकता था कर रूट नीचे तक होता तो, तो कोई भी उप्सन नहीं सही है, तो यहाँ पर कॉन्स आप्शन से हो जाएगा, डी वाला उप्सन करेक्ट हो जाएगा, नेक्स देखेंगे, बटे 10, दस से भाग देंगे, कितना जाएगा, तो कॉन्स आप्शन सही हो जाएगा, भाई, C वाला उप्सन करेक्ट हो जाएगा, 48 में C आप्शन करेक्ट हो जाएगा, नेक्स देखेंगे, 49, है ना, क्वेशन नबर 49 में हमें क्या करना है, काटना है, तो देखेंगा, दोनों को डिवाइड करना यार, उपार एफ एक्स आएगा, यह X क्यूब माइनस 3 हो जाएगा, तो यह X माइनस 3 हो जाएगा, और यह हो जाएगा, X स्क्वेर धनका 3, X धनका 9, डिवाइड़ भाई, X स्क्वेर प्लस 3, X प्लस 9, काट दीजिए, वक्त को करने दो अपनी मनमानी, मेरा वक्त आना अभी बाकी है, कर रहे हैं सवाल, मुझे जो लूजर समझ कर, उन सब को जवाब देना अभी बाकी है, नमस्कार, मैं उदै सिंग, मैंत्गुरू यूटूब चैनल पे आप सभी का स्वागत करता हूँ, और आज हम लोग डिसकस करेंगे, UPTGT Mathematics के अंतरकत, UPTGT 2009 का पेपर, जिसमें ये थर्ड पार्ट है, इससे पहले हम लोगों ने डिसकसन कर लिया है, पूरी तरह से complete discussion कर लिया है, 2021, 16, 13, 11, 10, और 2009 continue है, अगर अभी तक आपने नहीं देखे हैं, तो आप प्लेलिस्ट विजिट करिए, और वहाँ पे TGT PGT से रेलेटर्ट जो भी content है, आप उसे बढ़िए, आपके लिए बहुत ही beneficial होगा, एक्जाम में आपके score को increase करने में मदद करेगा, चलिएगा, सुरवात करते हैं, आज के इस खुबसूरत से session को, पहरा question, question number 51, आपके सामने, question number 51, question number 51, देखें, यहाँ पे हमें निकालना है 16 पद, है न, निकालते हैं यहाँ पे 16 पद, लिखा हुआ है, x की पावर 1 बटा 2, minus y की पावर 1 बटा 2, की पावर 17, अब देखेंगा, हमें पता है कि एनवापज का जो formula होता है, वो क्या होता है, t r plus 1 is equal to, x plus a की whole power n के प्रसार में होता है, t r plus एनवापज, ncr, और x की पावर होता, n minus r, a की पावर r, n की जगए पर कितना यहां पर 17, कौन सा पत निकालना है, 16, है न, तो इससे क album के लिखेंगे, 16 को क्या लिखेंगे, 15 plus 1, 15 plus 1, n का value कितना है, 17, और r का value कितना है, 15, x की जगए पर कितना है, x की power 1 by 2, x की पावर कितना है, 1 by 2, तो यह हो गया हमारा X की पावर में 1 by 2 की पावर में कितना हो जाएगा 17 माइनस 15 और A, A मतलब की माइनस का Y, Y की पावर में 1 बटा 2 और इसकी पावर में R, R का वैलो कितना है 15 15, चलेगा, calculate करते हैं, देखिए यहां पे यह लिखा हुआ 17, C 15, 17, C 15, 17 में 15 घटा के भी लिखा जा सकता है, N, C, R जो होता है वो बराबर होता, N, C, N-R के, तो N-R कर दो, इसे लिख सकते हैं कितना 17, C, 2, 17 में 15 गए 2 बचेंगे, अच्छा, और देखो X की पावर 1 बटे 2 की पावर 2 अच्छा, Y की पावर देखो, माइनस 1 की पावर 15, यह क्या है, एक और नमबर है, तो माइनस देदेगी, और यहां पे हो जाएगा Y की पावर 15 by 2, 15 बटे 2, तो कितना हो गया, 17 C, 2, 17 C, 2 को थोड़ा सा क्या करिए, माइनस को रहने दीजिए, 17 को दो बार, नीचे कितनी 2 लिखा हुआ है, दो बार आगे करिए, 17 हो गया, 16, और नीचे कितना है, 2, 2 को लिखे 2 गुडे 1, बैक चले जाते हैं, जितना नीचे कितना होता, 136, माइनस का 136, X, Y की पावर 15 by 2, 15 बटे 2, तो कौन सा सही हो रहा है, option यहाँ पर सही हो रहा है, C, 51 में option कौन सा सही हो जाएगा, C, देखेंगे question number 52, देखो question number 52, एक बहतरिन question number probability से है, हम से यहाँ पर कहा गया है, कि A और B जो है, arbitrary events है, अच्छा, तो देखें का एक बात हम लोगों ने पढ़ा है, probability की हम लोगों ने addition theorem पढ़ी है, वो क्या होती है, probability A union B is equal to होती है, probability of A plus probability of B minus probability of A intersection B, चुकि यहाँ पर देखो, union बस आ रहा है, intersection नहीं है, तो हम एक काम करते हैं, इसे निकाल लीजिए, probability of A intersection B is equal to, कितना हो जाएगा, union इधर आ माइनस में, probability of A plus probability of B, माइनस का हो जाएगा, probability of A union B, अब एक काम, अब हम लोग जानते हैं, कि किसी भी event की जो probability होती है, वो कहां से 0 से 1 के बीच में होती है, 0 से 1, 0 से 1 तक होती है, तो यह कितना हो जाएगा, भाई, जो probability आप माली जी है, हमारे पास intersection की probability है, वो क्या होगी 0 और 1, है ना, 0 से 1 तक, ठीक है, तो probability of A union B कितनी हो गई, क्या होगी, greater than equal to 0, less than equal to 1, इसे हटा दीजे, यानि कि इसे हम यह भी कह सकते हैं, कि probability of A intersection B, less than equal to होगी, कितना 1, अच्छा, intersection की जगह पर हम क्या रख सकते हैं, इसकी जगह पर रख सकते हैं, probability of A, हो गया, probability of A, plus probability of B, minus probability of A union B, less than equal to 1, अच्छा, आप समझे, अब देखें, यहाँ पर अभी कोई option नहीं है, चोरा, 1 को इधर लाओ, A union B को इधर ले जाए, तो कितना हो जाएगा, probability of A, plus probability of B, minus 1, less than equal to, यह धर plus में आ जाएगा, probability of A union B, तो कौन सा option सही हो रहा है, यानि कि हम यह कह सकते हैं, कि probability of A union B, greater than equal to probability of A, plus probability of B, minus 1, तो देखेंगा, यहाँ पर दूसरा option, probability of A union B, greater than equal to P A, plus P B, minus 1, तो कौन सा option सही हो जाएगा, यहाँ पर option 2 सही हो जाएगा, 52 में option सही हो जाएगा, 2, चलेगा, next देखेंगे, question number 53, देखेंगे, question number 53, जो है, question number 53, एक बहतरीन और आसा question है, समझेगा, कुछ भी नहीं है, इसमें एकदम, हलवा, देखेंगा, probability of A not, probability of B not, हम से उच्छा है, तो देखेंगा, यहाँ पर, probability of A not, is equal to, कितना हो जाएगा, भाई, यह हो जाएगा, एक मिनट, इसे में करिए, सीधा करते हैं, वहीं पर करते है, probability of A not, plus, probability of B not, A not का मतलब क्या है, अगर किसी घटना के घटने की प्राइक था, और A not का मतलब ना घटने की प्राइक था, ना घटने की प्राइक था, ना घटने की प्राइक था, वन से सब्ट्रेक्ट करके निकाली जाती है, यारी कि अगर हम इसे लिखना चाहें, तो इसे हम यह लिख स ये दीगे है 0.15 इन दोनों को add करीए 2 से subtract करीए 2 minus हो जाएगा 0.80 है ना add करेंगे कितना 0.65 0.15 add करेंगे तो कितना आजाएगा 80 subtract कर देंगे तो कितना आजाएगा 1.20 या इसे ही हम कह सकते है 1.2 कौन सा ओप्षन सही हो जाएगा भाई 54 question number 54 में कह रहा है कि if A is a excuse symmetric matrix of odd order then the determinant of A. हमें निकालना है इसकी determinant of A. और हमें पता है कि excuse symmetric की property क्या होती है सम सम्मित आभियू की property क्या होती है कि यह जो इसका परिवर्थ आभियू होगा transpose matrix जो होगा वो बराबर होगा minus के A के है ना किसी भी matrix का transpose matrix होगा परिवर्थ आभियू होगा वो क्या होगा minus A के equal to होगा यह क्या कहती है excuse symmetric की definition कहती है तो हमें क्या करना बोथ side हमें बोथ side क्या करना है determinant ले लेना है दोनों और आप determinant ले लिजिए हमने दोनों और क्या लिया determinant ले लिया is equal to determinant minus का A अच्छा अब देखिए transpose matrix तर जो determinant है अगर वो transpose transpose कैसे निकाला जाता है पंक्तियों को क्या बना दिया जाता है istamb बना जाता है istamb को यानि कि row को column बना दो column को row बना दो यही होता है transpose ठीक है तो transpose पे कभी भी determinant नहीं बदलता यानि कि जो यह होगा determinant of A यानि कि जो सारडिक का determinant होगा वह यह उसके transpose का determinant होगा is equal to अब देखो यहाँ पे minus है तो यह minus को निकाल दीजिए अब वो क्या है odd order का है तो यह minus का one मालो निकाला हमने उसकी power में क्या जाएगा कोई odd number आएगी है ना odd order दिया क्यों सा order है odd number आएगी और इधर क्या रहेगा यह रहेगा determinant of A ठीक है भाई अब यह हो जाएगा determinant of A अब देखो odd order है और minus order कितना है सोरी number क्या होगी minus one की power कोई odd number होगी तो बैलू क्या है minus का one तो यह हो गया हमारा determinant A इधर उठालो दोनों को तो 2 हो जाएगा determinant A is equal to 0 और यहां से determinant A is equal to कितना आ जाएगा 0 तो हमसे determinant A ही पूच्छा है तो क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा कौन सा option सही हो जाएगा इसमें D option correct हो जाएगा चलेगा 55 देखें question 55 देखें को 55 एक बहतरीन question यहां पर हमें दो चीजे दी गई है एक तो दिया है इसने की adjoint है ना यहां पर दिया है इसने adjoint किसका 2I is equal to दिया गया है 2 की power P I है ना यह 2 की power में है P यह power में है P ठीक है 2 की power P I अब देखेंगा adjoint of 2I हमें क्या करना पहले तो adjoint of 2 निकालो तो adjoint of 2 क्या हो जाएगा 2 की power order कितना है इसका N है तो 2 की power में N-1 order में एक कम कर देते हैं और यह अलग होके आ जाएगा adjoint of I is equal to यह तो ही रहेगा 2 की power P I अच्छा जब भी हम I यानि कि हमारे पास जो unit matrix है इक I जो आभी हूँ है उसका जो adjoint निकालेंगे adjoint उसका कितना आएगा हमेशा भी I आएगा तो 2 की power में हो गया N-1 into X का I ही रहेगा is equal to 2 की power P into I I से I दोनों तरफ से cancel हो गया 2 की power कितना आगया N-1 is equal to 2 की power P अब दोनों base बराबर है तो दोनों power क्या होंगी equal हो जाएंगी यानि कि power कितनी दी गई है एक power दी गई है N-1 और एक power इधर कितनी दी गई है P है ना जब भी base equal होते है equal base अब equal powers exponentum के equal होते है अगर आधार बराबर होती दोनों घातें बराबर होती है तो P is equal to कितना आजाएगा N-1 और हमसे पूछा कि P is equal to कितना हो जाएगा N-1 कौन साफ़्षन से हो जाएगा भाई पहला option 55 में correct हो जाएगा next देखेंगे 56 56 56 56 में एकदम simple सा question करा if if E greater than equal to 1 then the equation दी गई है equation हमें दी गई है यहाँ पर अब देखेगा अब जो भी हमारे पास कौनिक का equation दिया गया है वो क्या दिया गया है L by R is equal to 1 plus E cos theta अब देखेंगे यह क्या कह रहा है कि जो E है वो greater than sorry greater than 1 है एक से बड़ा है तो simple सी बात याद रखेगा जब भी E is equal to क्या होगा 0 तो जो कौनिक होगा हमारा वो क्या कहलाएगा वो circle कहलाएगा E is equal to अगर हमारे पास 1 है तो पैरा बोला होगा यनि कि परवले होगा और E क्या होगा अगर greater than 1 है greater than 1 की condition में hyperbola होगा greater than 1 की condition में क्या होगा hyperbola होगा और E अगर हमारा less than 1 है less than 1 है तो इस condition में वो हमारे पास ellipse होगा ठीक है क्या होगा ellipse होगा तो जब भी होगा तो इसे हमें इसी form में convert कर लेना है L बराबर R is equal to 1 plus E cos theta और cos theta के साथ जो coefficient होगा जो गुलांक होगा वही E होगा और उसे देख के बताया जा सकता है कि क्या होगा each goal to 0 पे हमारे पास वृत्त होगा each goal to 1 पे parabola होगा यानि परवले होगा greater than 1 पे hyperbola यानि कि अति परवले होगा less than 1 पे ellipse X का ओकल गुडांक का ग्याद कीजिए अब देखिए फंसन हम को given है वाई कोल्टू दिया है इन्होंने cosic cot inverse अब देखिए ये दिया है इन्होंने cot inverse X बनाएंगे triangle और पहले खतम करेंगे यहाँ से cot inverse X को भी हम बनाएंगे cosic में और यह आधार हो जाएगे X हो जाएगे यह 1 हो जाएगे और यह कितना हो जाएगा हमारा 1 प्लस X स्क्वेर हो जाएगा है ना चलिए यह 1 प्लस X स्क्वेर हो गया फिर यह cosic हो गया cosic और यह कितना हो जाएगा यह हो जाएगा cosic inverse है ना आप कर दीजिए से x के साप h differentiation है ना यह differential coefficient पूछ रहा है ना ओकल गुडांक तो कितना हो जाएगा y dash equal to हो जाएगा 1 by 2 root इसका हो जाएगा 1 plus x square 1 plus x square का फिर से हो जाएगा फंसना फंसन है तो यह 2x हो जाएगा दोनों cancel हो जाएगे क्या बन जाएगा भाई x बटे root 1 plus x square ऐसा कौन सा option है option number a लेकिन अभी विचार करना है इस प्रिष्ट में थोड़ा सा विचार करना है देखे अगर हम क्या करें इसका नीचे वाले की conjugate नीचे वाले कहने की परिमे करन कर दें हर का तो आजाएगा 1 plus x square divided by root में 1 plus x square और यह कितन आजाएगा 1 plus x square 1 plus x square और ऐसा एक option और दिया था c भी दिया था यानि कि इस प्रिष्ट में 51 57 में 1 और 3 दोनों option सही थे question number 58 में हमें क्या करना है इसके बाद के जितने भी terms दिये गए एक पद छोड़के इसको हम y माल लेंगे क्योंकि infinite term है तो हमें कोई फरक नहीं पढ़ने वाला सेहत में इसको आप y माल लीजे है ना हमने इसको क्या किया y माल लिए तो बन क्या जाएगा तो यह बन जाएगा y is equal to sin x की power y अब जैसे देखो यह क्या fx की power gx है तो इस situation में क्या करते हैं log लेते हैं तो दोनों side आप ले लीजे लोग तो कितना हो जाएगा यह हो जाएगा log y is equal to y log sin x differentiation करिए दोनों तरफ x के respect में differentiation करेंगे तो यह one by y हो जाएगा और y का कितना हो जाएगा फिर से होगा y dash हो जाएगा is equal to y dash मतलब d y d x आ जाएगा है हमने y dash लिग दिया उसको first derivative ठीक है यह y रहने दीजिए first second का करिए second करेंगे तो भाई पहले इधर तो y dash को हमने उठाया इधर तो यहां पर हमारे पास है one और यह minus का आ जाएगा कितना y multiply होगा भाई y log sin x is equal to देखो एक y यह y square बन जाएगा यह y multiply होगा इधर y square बन जाएगा यह y इधर भी जाएगा तो y वाला इधर वाला तो उसके साथ आ गया y square और cortex हो जाएगा cos x बटे sin x क्या होगा cortex हो जाएगा अच्छा तो यह y dash is equal to कितना हो जाएगा y square यह हो गया cortex divided by one minus y log sin x y square one minus y log one minus कितना हो गया y log sin x है ना तो कौन साप्षन सही हो गया भाई यहां पर option b सही हो गया option b y square cortex है ना option b correct हो गया 58 चलेगा नेक्स देखेंगे 59 दीखेंगा दरसल इस question में थोड़ी सी तुरूटी है मुझे ऐसा लग रहा है the value of the value of तो यहां पर यह लिखा होना चाहिए कि ddx of इसके ddx निकालना है इसका ddx निकालना है हमको ddx देखेंगा तो हमें क्या करना है इसका इसका निकालना है differential coefficient ddx और answer से अनुमान लग रहा है कि यहां पर इसका differential coefficient ही निकालना है तो देखेंगा तो हमें निकालना है ddx of यह तो हो गया हमारा cos अच्छा और यह हो गया a यह sin inverse 1 by x है न तो हम इसको लिख सकते हैं 1 by x को हम लिख सकते हैं sin inverse 1 by x को लिख सकते हैं cos x का क्या होता माइनस का sin x तो यह हो जाएगा माइनस sin x की जगा पर कितना है x की जगा पर दिया गया है a ofic inverse x और a cos x का फिर से हो जाएगा तो यह हो जाएगा a into 1 by minus का होता है x root x square minus 1 है ना माइनस माइनस इसको प्लस कर देगा माइनस माइनस का फिर सकते हो जाएगा तो प्लस का हो जाएगा a और यह कितना हो जाएगा sin into a cos x divided by x root x square minus 1 यानि कि कौन सा 59 59 में कौन सा option सही आ रहा है इसमें option सही आ रहा है बी बी पूरी तरह से मैच हो रहा है कौन सही हो गया बी वाला option सही हो गया ठीक है तो इस question में तुर्टी थी थी तो डड़ी एक्स होना चाहिए था तभी answer मैच हो जाएगा चलेगा आगे चलेंगे next question देखेंगे इंगे Q60 में थूड़ी सी बात हैं हमसे पूछी गई है F थीटा हमें दिया गया है सभी को clear हो जाएगा और यहां पर base e sin theta दिया गया है और एक G-thड दिया गया है इसका भी 20 base e पे cos theta दिया गया है लोक Cos theta चलेगा देखतें E की पावर में दिया गया है 2G theta ठीक, जो theta function है, minus E की पावर में दिया गया 2F theta कोई बात नहीं, अब देखिएगा E की पावर में कितना हो गया, ये 2 हो गया G theta एक जगब कितना रखा जा सकता है, G theta यहाँ पर रखा है उसे रख सकते हम, कितना, log E E, ये हो जाएगा, भाई, cos theta, ठीक है minus से बीच माइनस रहने दिजिए E की पावर में कितना, 2 और ये भी हो जाएगा, log base E और यहाँ पर हो जाएगा, sin theta दे रखा है, ठीक है भाई, हम चाहते इस 2 को उधर ले लिया जाए ले लिजिए E की पावर में कितना हो गया ये हो गया, log E और ये हो जाएगा, cos square theta बीच में minus है, minus रहने दिजिए E, और इसके पावर बाद ये हो गया, log E sin square theta sin square theta अच्छा अब देखो, कभी भी एक बाद याद रखिएगा है ना E की पावर, log E आजाए तो इसकी value क्या होती है, 1 होती है तो देखो, इसकी पूरे की value कितनी हो गई, 1 इसकी पूरे की value कितनी हो गई, 1 उपर कितना बच्चा भाई, हाना ये पूरी value क्या हो गई, 1 हो गई, 1 क्या बच्चा वहाँ पे, 1 ये हो गया, cos square theta इंटू में है आगे cos square theta minus इधर क्या हो गया यह sin square theta cos square minus sin square theta किसके बड़ाबर होता है, cos 2 theta के बड़ाबर होता है, कौन सा ओप्षन सही हो जाएगा यहाँ पर 60 में B option correct हो जाएगा, next देखेंगे, question number 61, question number 61 में हमें value निकालनी है किसकी, cos inverse की मतलब कि इन सभी को convert किया जाए किसम कॉस में करते हैं देखो कितना दिया गया है यह दिया गया है 2 कॉस स्क्वेर थीटा माइनस और इसकी जगह कर रफेंगे 1 माइनस कॉस स्क्वेर थीटा 1 माइनस कॉस स्क्वेर थीटा इस उकोल टू यह हो जाएगा 3 और यह हो जाएगा देखो अंदर रखेंगे 1 plus 2 cos square theta-1 है ना simple यहां रखेंगे 1 plus 2 cos square theta-1 तो 1, 1 cancel हो जाएंगे 2 cos square theta अंदर बचेगा 3 से multiply हो जाएगा तो कितना बचेगा अंदर 6 cos square theta कितना बचेगा बच्छा 6 cos square theta तो यहां पर simply हमें क्या करना है convert कुरेंगे तो 3 cos square theta बराबर आजाएगा माइनस का 1 यानि कि cos square theta बराबर आजाएगा calculate कर लिजेगा 3 cos square theta बराबर कितना जाएगा माइनस का 1 calculate कर लिएगा 2 यह हो जाएगे 3 यह हो जाएगे 3 घट जाएगे इधर आके subtract हो जाएगे माइनस माइनस के तो यह minus का 1 आ गया, cos square theta बराबर कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा minus 1 by 3, square root ले लिजे दोनों साइट, तो cos theta is equal to कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा हमरे पास, कितना root में आ जाएगा, minus का है, चुपचाप उसे रखा रहने दिजे, कुछ नहीं छेड़ना उसे, theta बराबर कि जाएगा, cos inverse, cos inverse root minus 1 by 3, और ऐसा कोई भी option नहीं है, ऐसा कोई भी option नहीं है, minus किसी में अंदर नहीं है, कौन साइट हो जाएगा, d वाला option साही हो जाएगा, 61 में d साही होगा, next देखेंगे, तो question number 52, बहुत ही आसान है, इस triangle दिया गया और हमजे कह रहा है किसके equal होगा, हम simple सी बात है, हम पहले इसे try करेंगे कि साइध equilateral triangle से निकल जाए, तो देखो equilateral triangle में तीनों angle है ना, जो भी होगा, A, B और C, तीनों बराबर होते हैं, क्या होता भाई, A बराबर, B बराबर, C, यानि कि सभी भुजाएं क्या होती है, बराबर होती है, प्रते कोड कितना होता तो पहले ये apply करके देख लिया जाए, तो उपर कितना दिया है, उसने उपर दे रखा sin B minus C, यानि कि sin 60 minus 60, नीचे कितना हो जाएगा, sin B plus C 60 plus 60, यानि कि sin 120, sin 120, हम कुछ नहीं रखेंगा, उपर देखो sin 0 बन गया, उसकी value 0 हो गई, नीचे कुछ भी होगा, value कितनी आएगी 0, अब जिस option में A बराबर B बराबर C, यानि कि तीनों भुजाओं में कुछ बराबर रखने पर, जिस option में 0 आजाएगा, वही सही हो जाएगा, तो भाई देखो इसमें तो undefined आएगा, कोई सवाल नहीं उठता, इसमें 0 आएगा ही नहीं, कोई सवाल नहीं उठता, इसमे to A square, कितना हो जाएगा, 0 बटे, A square, यानि कितना हो जाएगा, 0, कौन सा option सही हो जाएगा, पहला option करेक्ट हो जाएगा, तो एक्किलेटरल ट्रेंगल सही अलग हो गया, तो हमें इसे हल करने जुरूरत ही नहीं पड़ी, ठीके, क्या कि हमने शंबाहुत रिभुज की तीनों 60-60 के होते हैं, अपलाई किया, उपर रखे, तो उसका मान 0 आया, तो जिसमें तीनों भुजाएं बराबर रखने पर, A बराबर, B बराबर, C रखने पर, जो option में 0 आयेगा, वही correct होगा, तो पहला option आया, अब वही correct हो गया, चलेगा, 63 देखेगा, क्वेस्टन नमबर 63, एक सांदार question है, बहुती बढ़िया question है, है ना, देखिएगा, question number 63, देखते हैं, देखो 63 में कह रहा है कि यह 10 inverse लिखा हुआ है, और आपको पता है, बात समझेगा, 10 inverse X है ना, क्या होता है, अगर हम इसको quarter में change करना चाहते हैं, तो quarter inverse 1 by X होता है, और अगर हमारे पास दि जा रहे हैं कि इसको आप 10 में change कर लिजे, 10 में से change करेंगे, तो कितना आ जाएगा, quarter inverse root cos X रिखा है, तो यह हो जाएगा, 10 inverse 1 by root कितना, cos alpha, minus 10 inverse root cos alpha, कोई दिखकर नहीं, is equal to में कितना है, X, अब 10 inverse X minus 10 inverse Y, क्या होता है, 10 inverse X minus Y, बटे 1 plus XY, यह होता है, हम एक काम करेंगे, 10 inverse को हम उधर भेद देंगे, तो 10X बन जाएगा, और इधर अपलाई करते हैं, कितना, यह हो जाएगा, X minus Y, तो X की जगा पे कितना है, यह दिया, cos alpha, minus, और यह कितना हो जाएगा, Y, cos alpha, divided by 1, plus 1 by root cos alpha, into root cos alpha, दोनों cancel होंग जाएगा, और यह किसके बराबर हो जाएगा, 10X बन जाएगा, अच्छा, दोनों में LCM लीजिए, नीचे कितना 2 बन जाएगा, 1 plus 1, 2 बन जाएगा, और LCM लेंगे, तो उपर कितना बन जाएगा, 1 minus का, cos alpha, बटे 2, root cos alpha, is equal to कितना, 10X, अब यह 10X आ गया, और क्या होता है, यह भाई, लंब बटे आधार, यानि कि perpendicular by base, है न, बनाव triangle, perpendicular by base, हमें क्योंकि sign चाहिए, है न, इससे आसान method नहीं होगा, triangle को अपनाना पड़ेगा, यहाँ पे, बहुत आसान होगा, तो देखेगा, यहाँ यहाँ पे, यह angle उठा लिए हमने, perpendicular कितना दिया, दे दिया, 1 minus cos alpha, और यह कितना हो जाएगा, 2 cos alpha, कितना हो गया भाई, यह, 2 cos alpha, ठीक है, अब हमें क्या करना है, इसे solve करके, दोनों को क्या करना है, वर करके जोड़ना है, वर करके जोड़ोगे, यह हो जाएगा, 1 minus cos alpha का holy square, प्लस, यह हो जाएगा, 4 cos alpha, 4 cos alpha, तो कितना बन जाएगा, भा होनेगा अब हमें क्या करना है पहले तो निकलना है यह ही रूट में आ घीक है इसका आइस का भूलि स्क्वार करोंगे तो यह आ जाएगा आध perseよね मैने स्क्वार इसे निकालेंगे तो ज्यक्वर प्लस तो मैनिस वाला ओपन करेंगे तो उरले जए जाएंगे लिए लगकर के प्लेके करें उसका है hypotenuse निकल जाएगा, तो हमें क्या निकालना,sin X, sin X, वो क्या होता, लंब बटे, करण, hypotenuse, perpendicular by hypotenuse, प्रपेंडिकूलर कितना दिया गया है, यह अगर थीटा है, तो सामने वाला होगा, 1 मैनिस قال 1 minus cos alpha divided by यह कितना हो जाएगा, 1 plus cos alpha, अच्छा, cancel करिए, क्या करिए, 1 cos square alpha को half angle में change करिए, cos alpha को, cos alpha में half angle में change करेंगे, तो कितना जाएगा, 1 minus 1 plus, कितना बन गया यह, 2 sin square alpha by 2, नीचे, 1 plus 2 cos square alpha by 2 minus 1, 1 से 1 कर दो, इस 1 से 1 कर दो, 2 से 2 कर जाएगा, 10 square alpha by 2, कितना आ जाएगा भाईए, यह आ जाएगा, 10 square alpha by 2, 10 square alpha by 2, sin x किसके बराबर है, 10 square alpha by 2, कौन सा option सही हो जाएगा, यहाँ पर पहला option सही हो जाएगा, 63 में पहला option correct हो जाएगा, next देखेंगे 64, question number 64, तो formula दिया है, मैं simple सी बात पता है, कि 1 minus 10 square theta, बटे 1 plus 10 square theta, किसका formula होता है, cos 2 theta, अब अगर theta बराबर 15 अंस इनोंने लिया है, कितना लिया है, 15 अंस, तो कितना हो जाएगा भाईए, cos 2 गुड़े 15, कितना हो जाएगा, cos 30, cos 30 का मान कितना होता है, under 3, बटे 2, under 3, बटे 2, कौन सा option सही हो जाएगा, यहाँ पे, c option सही हो जाएगा, 64 में c correct होगा, 65 अब देखेगा, 65 दिया गया है, 65, 65 में हमसे कह रहा है, कि if z1, z2, are 2 complex number, such that, इस type से दिया गया है, समझे कहानी को, देखो, z1, modulus z1, और इसको इधर ले लिजे, minus, modulus z2, is equal to, कितना हो जाएगा, modulus z1, minus z2, हमें क्या करना है, whole side, both side क्या करना है, square करना है, कर देजे, square, में दिख करना है, कितना हो जाएगा, यह, modulus z1, square, है न, modulus z1, square, plus, modulus z2, minus, कितना हो जाएगा, 2, z1, और z2, is equal to, इधर भी सेम काम, यह, z1, square, है न, plus, z2, square, z2, square, minus, 2, z1, z2, और एक इसके बराबर होता, और होता, cos theta 1, minus, theta 2, cos theta 1, minus, का theta 2, चलेगा, cancel out करिए, जो, जो cancel हो रहा हो, उसे काटा जाए, यह, z1, square, z1, square कर जाएगे, z2, square, z2, square, कर जाएगे, उसके बाद, z1, z2, कभी कर जाएगे, है न, जब इतना बस बचेगा, z1, z1 से कर जाएगा, और यहाँ पर modulus, z1 है, यह हो जाएगा, यहाँ पर, z1, z2 हो गया, अब हमें क्या करना है, यह यहाँ पर formula बने जाएगे, modulus यहाँ भी होगा, modulus, यहाँ भी होगा, modulus, z1, z1, z2 है, यहाँ पर, z2, z1, z2, z1, z2, इससे cancel हो जाएगे, अब हमारे पास बचा क्या, हमारे पास बचा, minus का 2 इधर, minus का 2 इधर, तो क्या होगा, minus मैं हाटा दीजिए, पूरा हाटा ही दीजिए, कितना हो जाएगा भाई, यह, अब हमारे पास बन गया, इधर क्या बचा, कॉस थीटा 1, minus का, थीटा 2, is equal to 1, बचा, cancel हो जाएगा, पूरा 2 से 2 कर जाएगा, 1 इधर, कॉस थीटा 1, minus का थीटा 2, इधर, बचेगा, अच्छा, 1 देखो, किसकी value होती है, तो कॉस थीटा 1, minus थीटा 2, is equal to, कॉस 0, कितना होता है, कॉस 0, है न, यहाँ पर, z1, z2 होगा, तो यह क्या हो जाएगा, 2, z1, z2, कॉस थीटा 1, minus थीटा 2, यह फार्मूला है, इसका expansion होगा, तो यह ही होगा, ठीक है, अब देखिएगा, तो यह हो जाएगा, थीटा 1, minus का, थीटा 2, is equal to, 0, तो इसका मतलब क्या हुआ, यह है, आर्गूमेंट आफ, z1, minus, आर्गूमें z1 by z2, बराबर 0, है न, आर्गूमेंट z1 minus z2, कहम कह लिए सकते, आर्गूमेंट z1 by z2, यह 0 हो गया, और ऐसा कब होगा, भाई, z1 by z2 का argument 0 कब होगा, जब इसका imaginary part, क्या हो भाई, imaginary part क्या हो, z1 by z2 का imaginary part हो, वो क्या हो, 0 हो, है न, ऐसा कब होगा, चुकि यह कह सकते हैं, क argument of z0 होगा, कब, यह तब 0 होगा, जब z क्या हो, purely real हो, भाई, purely real होगी, तो क्या होगा, purely real होगी, तो जो इसका imaginary part होगा, z1 by z2 का, वो क्या होगा, 0 हो, z is purely real, मतलब कि, अगर यह purely क्या होगी, real होगी, तो imaginary part 0 होगा, और imaginary part 0 होगा, तो यही तो होता है, tan inverse y by x, भाई, imaginary part 0 हो तो यह कब होगा जब इसका argument Z a equal to 0 है मतलब Z क्या है प्रियो रियल है तो इसका j imaginary पार्ट होगा वो क्या होगा जीरो होगा तो कौनसा अपस्ण सही हो जाएगा यहां पर to 0 आ गया इसका मतलब क्य है है? इंडिकेट कर रहा है कि कि किसी भी अगर क्या कहते है? अगर का खाक कीते हैं? क्या कर अगर argument 0 भी यह मतलब क्या है? वह एक पे अनट है और एक पेट्ली है पेट्टी रिते है अप्यहल होने मतलब क्य हुआ? कि इमेजबी पार्ट इसका 0 हो जाएगा, पहरा option correct हो जाएगा, next देखेंगे, 66, 66 में हमसे कह रहा है कि तीन forces है, PQRS acting along the side, BC, CA and AB of a triangle, एक triangle है हमारे पास, ये triangle हो गया, अच्छा, इसकी side AB, BC और CA, ये हमारी AB हो गई, AB और ये C, अच्छा, इसमें लगे हुए हैं, और एक R लगा हुआ है, R के बाद P लगा हुआ है, P कहां लगा हुआ है, BC पे, अच्छा, क्यूं यहां लगा हुआ है, ठीक है, और यहां पर कह रहा है कि if then result end is passing through the incentive, X in transmitted, तो इन्ना ट्रैंगल बनाई यह, अन्तष वृत्त बनाई ये, बना दिया हमने, ये है इसका enters, इसका है incentive है ना अंतह के अंंद तो ये r distance ले लिजे, इसे भी r distance ले लिजे और इसे भी art distance अब आपको पता होना चाहिए कि किसी बिंदु ये मालीजे इंसेंटर है तो किसी बिंदु के परितह लगे बलों के बलाघुरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरूरू टॉप राबर क्या होता है F into perpendicular distance तो देखिएगा ये भी perpendicular distance होगी और ये भी perpendicular distance होगी ठीक है हमें क्या करना है भाई इनका योग क्या होना चाहिए सुनने होना चाहिए चलिएगा इस वाली side के लिए आओ R गुड़े perpendicular distance कितनी है R उसकी small R है प्लस BC side के लाँगा ये बल कितना है P और perpendicular distance कितनी है R और इसके AC side के लाँगा ये बल कितना है Q और perpendicular distance कितनी है ये भी R होगी ये भी R होगी सभी क्या है radius है तो ये क्या होगा इनका 20 गड़ती योग जो होगा वो क्या होता सून नहीं होता R common ले लिजिए तो देखो बचे का R P P P L S Q या इसा ही लिख दीजिए P P P L S Q P L S R E EX GOAL TO 0 इसमाल R को उठा के उढ़र 0 कर दीजिए तो यह आ जाएगा P P P L S Q P P L S R EX GOAL TO 0 बटार या कह सकते हैं P P P L S Q P L S R EX GOAL TO केतना हो गया 0 हो गया तो चाھंचट में कौनस से हो जाएगा 66 option से हो जाएगा पहला है ना लेक्ष देखा जाए है लेक्ष देखिए कोस्ट नमबर 67 अच्छा 67 के रहा है कि एक मोटर कार जिसका वजन 10 कुंतल है मोटर कार का वजन कितना है भाई 10 कुंतल है तो 10 कुंतल का सबसे पहले क्या करो कन्वर्ट कर लो इसको है ना मास को 10 कुंतल को कम करो 10 कुंतल में 100 से किलो गुड़ा करोगे तो कितने किलो बन जाएंगे small s कितनी है? 18 मीटर 18 मीटर और value कितना है? भाइ, इसका रोग दिया गया है तो अंतिम वेक तो हो जाएगा 0 और प्रारंभिक वेक जी हो जाएगा कितने में चल रही थी है? 12 मीटर पर सेकेंड से तो गती का यहां पे तीसरा rule लगाया जाए v square is equal to u square plus 2as अब बताओ, 2as है प्लस का, अब जो ब्रेक लगा तो मंदन की स्थिति उत्पन हुई, तो तो तोरण क्या हो गया? निगेटिव, तो फार्मूला क्या बन गया? v square is equal to u square minus 2as, भाइ, ब्रेक लगी तो क्या हुआ? तो तोरण घटा निगेटिव हो गया, मंदन हो गया है ना? मंदन, मंदन क्या होता? निगेटिव होता है, तो हमने क्या क्या a की जगा पर माइनस से रख दिया, तो फार्मूला कन्वर्ट हो क्या गया, v square is equal to u square minus 2as, है ना? v zero हो गया, v zero हो जब v zero हो गया, तो u square पराबर कितना हो गया? 2as, ये कितना हो गया? 144, ये हो गया 2a a हमें नहीं पता s कितना भाई? 18, 18, टे 144, a बराबर कितना आ जाएगा? calculate करेंगे, 4 आ जाएगा कितना आ जाएगा है, a बराबर 36, 4 आ जाएगा 4, a है meter per second square ये आ जाएगा, a जोल्ट कितना आ जाएगा, 4 meter per second square हमें निकालना प्रतिरोध बल प्रतिरोध बल, f बराबर कितना होगा भाई? m into a m कितना है, द्रव्यमान कितना दिया गया है? 1000 kg ये 1000 kg होगा, 100 kg नहीं 1000 kg, और ये कितना दिया गया है? ये दिया गया है, एक मिनट, ये दिया गया है, एक इतना आ गया भाई? चार, कितना बन जाएगा ये? 4000, अब कितना बन गया? 4000, ठीक है? 4000 kg, kg, meter per second square ये f आ गया, अब हमें निकालना है, वर्क डन, हैना? क्या निकालना है? किया गया, प्रति रोध बल भी, प्रति रोध बल पता होगा? पता कर लिए हमें प्रति रोध बल, f बराबर कितना लग रहा? 4000 kg, 4000, निूटन लग रहा है, हैना? अब उसके बाद हमें पता करना है, कि वर्क डन कितना होगा? किया गया, car कारे W बराबर होता है F into D, F कितना दिया गया भाई, 4000, और D कितना दिया गया है, distance, D, D मतलब S, यह की बात है, 18, कितना दिया गया, 18 चोक, 72, कितना आ गया भाई, यह हो गया, 72,000 kg, कितना हो गया, work done कितना हो गया, work done जो हो गया, 72 kg into M, ठीक है, meter, kg, meter, work done कितना हो गया, kg, meter, 72, कौण सा आप्सन से हो जाएगा, कुई option नहीं है, कौण सा आप्सन से हो गया, यहां पर D option से हो जाएगा, ना आप दिये बाब, इन में से कोई नहीं, next देखेंगे, देखेंगे प्रस्ट नंबर 68 इस प्रस्ट में हमसे कह रहा है कि the mean kinetic energy of a particle of mass m moving under a constant force in any interval of time when u1 and u2 are initial and final velocity is given by हमसे पूछ रहा है इसकी average kinetic energy है ना देखते हैं mean का मतलब क्या हुआ वही average की बात कर रहा है और सत्गति जूर्जा की वह बात कर रहा है तो हमें क्या करना है हमें पता है कि kinetic energy का formula क्या होता है kinetic energy का formula क्या होता है normally kinetic energy क्या हो जाएगी हमारी 1 बटे 2 mv square 1 बटे 2 mv square है ना तो हमें क्या करना है देखिए यहाँ परम्भिक वेग क्या है U1 फिर क्या था U2 पहले initial velocity उती है यू 1 थी और जो final velocity हो कितनी है U2 तो हम क्या करते है सबसे पहले average velocity निकाल लेते हैं तो अगर हम average velocity निकालेंगे तो क्या हो जाएगा भाई यह हो जाएगा U1 और यह कितना हो जाएगा U2 और डिवाइडर पर कितना आ जाएगा 2 यह हमारा क्या हो जाएगा यह हो जाएगा हमारा average velocity तो अब निकालते हैं हम यहाँ पर average kinetic energy है ना निकाल दिया जाए average average kinetic energy average kinetic energy है ना अब हमें निकालना है और शत गती जूर जाएगा फार्मूला क्या हो जाएगा एक बटे दो यह फार्मूला है M को चुपचा बाहर करेंगे और यह रखेंगे V वेग हमारा कितना दिया गया है U1 प्लस U2 बाई 2 का होल स्क्वेर देखिए होल स्क्वेर नीचे 4 आएगा तो यह एक बटे 8 हो जाएगा U1 प्लस U2 का होल स्क्वेर यानि कि U1 स्क्वेर प्लस U2 स्क्वेर प्लस 2 U1 U2 और ऐसा कोई भी आप्शन नहीं दिया गया था तो 68 में D वाला आप्शन क्या होगा correct हो जाएगा है ना हमें average यहां पर average kinetic energy निकाल ली थी तो हमने क्या किया सबसे पहले average velocity निकाली तो इसके बाद kinetic energy के फार्मूलें रख दिया तो average kinetic energy निकल जाएगी average velocity क्यों निकाली क्योंकि starting initial जो velocity थी वो u1 थी और इसकी last velocity यानि कि final velocity जो थी वो कहा थी u2 थी तो हमें क्या करना इस पूरे प्रक्रिया के दोराण हमें इसकी average velocity निकाल ली है कि इसकी आउसत चाल कितनी रही होगी वो निकाल लिया फिर उसके बाद रख दिया तो और सद्ग्योति जूर्जा निकल जाएगी 69 69 में हमें इन दोनों के दो vector दिये गए हैं और इन दोनों vector के 20 की हमें कोज्जा निकाल ली है तो कोज्जा निकालने के लिए simple सी बात है कि हमें क्या लगाना है dot product a dot b is equal to कितना हो जाएगा modulus a modulus b a b cos theta a b cos theta a b cos theta a और b क्या है vector a और vector b के modulus है निकाल देंगे मापांग है तो देखिए a dot b दोनों का dot product निकालो 6 दूनी 12 12 हो गया 2 3 6 minus का 6 हो गया फिर ये k वाला के से करो माइनस का 2 हो गया is equal to a का देखिए कितना आएगा भाई a का आजाएगा 2 का square 2 का square 4 4 4 8 9 9 है ना b का दी देखिए कितना हो जाएगा 36 plus 9 plus 4 ठीक है ये भी 9 है कितना हो जाएगा 8 ये 4 बचेगा 4 is equal to ये आगया 3 और ये cos theta है हमारे पास ये आगया 7 cos theta ठीक है 21 हो जाएगा तो cos theta बराबर कितना हो जाएगा 4 बचाएगा कौन सा अप्षन सही हो जाएगा भाई पहला option correct हो जाएगा 69 में कौन सा अप्षन सही हो जाएगा पहला option correct हो जाएगा चलेगा 70 70 में करा है कि एक कड़को निस्चित बल निस्चित बल दो बल दिएगा है लगाकर बिंदू फला से फला तक विस्थापित किया जाता है तो बलों दोरा किया गया कार्य बताईए तो देखें सबसे पहले हमें net बल निकालना है net forces कैसे निकलेंगे दोनों forces को जोड़ दिया जाएगा तो 4i और 3i कितने हो जाएगे 7i प्लस j और j मिला के कितने हो जाएगे भाई 2j माइनस का 3 के माइनस का 4 के माइनस का 4 के यह आ गया 4 अब निकालो हमें का निकालना है d d क्या भाई इस बिंदू से उठाकर यहां लाया गया तो कितना हो जाएगा इस वाले बिंदू में यह है हमारा a और यह है b a से b में लाया गया a b तो कितना हो जाएगा b माइनस a तो by b कितना है हमारा यह दिया गया 5i प्लस D निकालो, कितना आजाएगा भाई, यह 5I प्लस 4J जहां तक लाया गया, उस बिंदों में घटा आजाएगा पहले वाला बिंदों जिसको लाया गया है माइनस A प्लस 2J प्लस 3K, ठीक है भाई, calculate करो, calculate करेंगे तो I घटेगा, 4I आजाएगा अब 4I में 2J घटेंगे, तो प्लस के 2J आजाएगे, और K माइनस का 3 के, तो यह माइनस का 2K आजाएगा, ठीक है, अब हमें निकाल लो work done निकालना है, क्या निकालना है, किया गया कार W बराबर, F इंटू D वेक्टर F इंटू वेक्टर D वेक्टर F है, वेक्टर D अच्छा, दोनों का अडिंग है, सच्चो का 28 हो जाएगा 28, तो दूनी 4 प्लस का 4, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, कितना हो जाएगा, 8 है ना, 4 दूनी, 8 तो 32, चालिस 40 unit है भई, कितना ही काई हो जाएगा work done, 40 unit हो जाएगा 17, कौन साफ़न सही हो जाएगा, पहला option सही हो जाएगा next देखेंगे, कि रहाए लीडर के एच्छोरों को, कितने प्रकार से ब्यवस्थित किया जा सकता है, कितने अच्छा रहे हैं आपे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, छे फैक्टोरियल प्रकार से इसे रखा जा सकता है, इसके बाद कितनी बार repeat हुआ है, बाई, कौन कौन सा repeat हुआ है, इडिपीट हुआ है, दो बार, दो फैक्टोरियल से भाग दे दिजे, है ना, 6 फैक्टोरियल, बार, दो फैक्टोरियल, दो फैक्टोरियल दोनों कर जाएगे, 6, 35, 32, 36, 360, कितने प्रकार से रिंज किया जा सकता है, 360, तो एक अतर में कौन सा अप्शन सही हो जाएगा भाई, एक अतर में 71 में C अप्शन करेक्ट हो जाएगा, नेक्ट देखेंगे 72, क्वेस्टन नमर 72 देखेंगे, करा कि टू कार्ट्स आर ड्रान एट रेंडम, फ्राम अप्पै का 52 कार्ट्स, करा तास के बावन पत्तों में से दो पत्ते यद्रच्छा निकाले गए, उन में से एक, करा कि फर्स्ट कार्ड इज एस, एंड सेकेंड इज इस्पेड, करा पहला क्या हो एक का और दूसरा क्या हो हुकुम, इसकी प्रोबेलिटी निकालनी है, तो देखेगा, भई, हमारे पास क्या हो जाएगा, प्रोबेलिटी एक तो हो जाएगी, एनी, दूसरा क्या हो जाएगा, भई, किसी घटनाई की प्रोबेलिटी, है ना, प्रथम पत्ता, एकका और दूसरा क्या हो, हुकुम का पत्ता, एनी बटे, एनेस हो जाएगे, देख ऑच्छा देखेंगे यहां पर एक एक एका कित्ते होते हैं चार तो कितना हो जाएगा यह 40 हो जाएगा इंटू कि यह एस निकाला तो चार पत्ते होते हैं जो इका होते हैं तो चार सीवन हो गया चुकि हुकम के पास भी एक इका होता तब हुकम का एक एक जो निकल चुका पहले ही तब हुकम के पास बारा पत्ते बचे बारा में से एक निकालेंगे तो यह दोनों पत्ते हमारे सेलेक्ट ह हो गये यह हमारा अनुकूल प्रिडाम हो गया जिसमें एक पत्ता एक का है दूसरा क्या है हुकुम का है है ना तो कितना हो जाएगा यह जाएगा चार आ जाएगा और यह जाएगा 12 नीचे कितना जाएगा 52 दो बार बैक जाएंगे 52 गुड़े हो जाएगे 50 और नीचे स्वाइगा 3 चोंक 12 हो जाएगा और 11 जाएगा चार दुनी ऊपर अठ हो जाएगा नीचे कितना हो जाएगा सबसे Sindicれ और tra datी निकालना एक मनेंए साथ हो जाएगा कौन सा ओपन से हो जाएगा वह वाला ओप्तिन हो सब्सक्राइब करना है तीन चार हटा दीजिए एक से कितना बचेगा सिर्फ दो तो यहां पर हमसे आ सत्य पूंचा है यह तो सत्य है यह तो सही हो नहीं सकता है ठीक है इसके बाद वाई मैनस जेट निकालते हैं य माइनस का जेड़ वाई कितना दिया गया है तीन कॉमा च्रकॉमा कि क्षा इस जेड़ कितना है टो कॉमा फाइफ सब्टार्टे दिया है जाएगा फाई फाट जाएगा 3,4 यह भी डजनाट इकोल टू 0 है ना मतलब कि यह भी है सत्य नहीं है अच्छा इसी तरह से y-x भी क्या आएगा डजनाट इकोल टू 5 आएगा अब निकालिएगा अब हम बात के रहें इसकी चौथे वाले उप्सन की चौथा वाला उप्सन x-y देखो x-y कितना भाई यह x-y में क्या हटाना है क्या हटाना यहां से z अब देखे x-y कितना आया था दो आया है यहां पर दो आया है मैनिस z, z कितना दिया गया है 2,5 यह क्या है भाई कुछ नहीं बचेगा फाई बचेगा और लेकिन यह क्या कर रहा है तो कौन सा सत्य है चौथा वाला सत्य है बाकि सभी सत्य है ना पहरा भी सत्य है दूसरा भी सत्य तीसरा भी सत्य है तो हमसे पोच रहा कि कौन सा फाल्स है तो कौन सा फाल्स है चौथा व S and T R to R चलिएगा S and T दिया गया है तो हमें क्या करना है पहले हम S के लिए देखते हैं पहले T के लिए देख लो T T 4T 4T तो देखे T क्या कर रहा है फंसन दिया उसने कि ये क्या है T दिया गया है X, Y X, Y Such that X-Y is equal to N integers ये दिया इसने integers अच्छा, तो हम चेक करते हैं इसे पहले T के लिए चेक करते हैं Equivalence Relation चेक करना इसका तो कोई भी function Equivalence कब होगा, जो वो Reflexi हो Symmetric हो, और Transitive हो Reflexi मतलब स्वतुल्ले हो सम्मीत हो, सम्मीत हो Transitive मतलब संक्रामा हो अगर ये तीनों condition वो follow up करता है तो Equivalence होगा, तो लता संबंद होगा पना नहीं होगा, देखते हैं इसको try करते हैं तो स्वतुल्ले कब होगा जब X, X भी belong करे किसको भाई, I go I go वो भी X, X भी क्या हो, एक integer हो हमने माल लिया, यहाँ पर लेट कर लिया कि X, X क्या है, वो भी एक integer है तो क्या हो जाएगा भाई, आप देखिए दोनों integer हैं, तो यहाँ पर X-Y is equal to integer आना चाहिए X-X is equal to कितना आ गया, 0 0 क्या है, belongs I, एक integer है मतलब कि यह जो है, वो हमारा reflex you है, है ना तो Y, X Y, X भी क्या होना चाहिए, विलांग होना चाहिए आई, तो देखिए हाँ पर जब भी हम X-Y करेंगे, तो वो क्या आएगा, आई आएगा भाई, दो integer से अगर उनमें कहटाया जाएगा, तो X-Y is equal to I आ रहा है, तो Y-X is equal to करेंगा, वो भी आई गया, अगर यह satisfied हो रहा है, यह भी satisfied हो रहा है, इसका मतलब क्या है, symmetry अना, function कैसा है symmetric है, symmetric हो गया अब हमें transitive दिखाना है देखिएगा भाई, अगर यह X, Y belongs कर रहे हैं, किस पर I पर है, और दूसरा क्या हो जाए, Y, Z वो भी belong करें क्या, I X, Z, है ना, क्या X, Z भी belongs करना चाहिए किसको I को, अगर ऐसा होता है तो यह एक transitive relation भी होगा क्या होगा यह, एक transitive relation भी होगा, तो चलिएगा यह माल लेते हैं कि X-Y किया गया function हमारा X-Y दिया है, is equal to I1 आया, एक integer आया है उपर हम दिखा भी चुके हैं, अच्छा फिर क्या आया, Y-Z Y-Z किया गया वो भी एक integer आ गया I2 आ गया, हम क्या करेंगे अब दोनों को आप add कर दीजे, दोनों को add करेंगे, तो कितना आ जाएगा X, दोनों को क्या करिए, add कर दीजे दोनों को subtract करेंगे, दोनों घटा दीजे घटाएंगे तो X-Y minus का Y और plus का कितना हो जाएगा, Z is equal to वो भी कितना हो जाएगा, I2 अच्छा, सोरी, दोनों को add कर दीजे add करेंगे, दोनों को सिर्फ जोड दीजे कितना हो जाएगा, ये plus का Y minus का Z, add करने पर ही तो आएग X minus Z, ठीक है तो ये I1 और I2 भी add हो जाएगे ये हमारा I1 हो गया plus I2 हो गया, ये YY cut जाएगे, इधर क्या बचेगा X minus Z, देखो दोनों integers को जोडने पर भी एक integers ही आएगा एक integers भी आएगा यानि कि ये भी मामला क्या एक दम सब्ते हो रहा है, यानि कि X, Z भी belongs कर रहे है, I को इसका मतलब क्या हो गया, ये transitive हो गया देखो क्या हो गया, स्वतुल भी हो गया शम्मित भी हो गया और transitive हो गया, इसका मतलब क्या है जो T है, वो क्या है equivalence है t क्या है equivalence relation है अच्छा अगला वाला देखो इसी में और एक दिया गया है s के लिए भी पूचा है अब s का समझे s is equal to उसने दे रखा है s का दे रखा है क्या x, y कोछ इस प्रकार से है कि such that y is equal to x plus 1 y is equal to x plus 1 y is equal to x plus 1 अच्छा हमें क्या करना है reflexive के लिए क्या करना है x, x 20 में विलाउं करना चाहिए तो चलिए x बराबर x plus 1 और ऐसा हो नहीं सकता क्योंकि जो x की value दी गई है वो कहां तक दी गई है देखिए उपर 0 से 2 0 से बड़ी और 2 से छोटी x की value 0 तो नहीं हो सकती 0 तो नहीं हो सकती यनि की x, x से यहाँ पर satisfied नहीं कर रहा है यनि की ये reflexive relation ही नहीं है जब reflexive relation नहीं है तो equivalence relation होगा ही नहीं मतलब की t एक equivalence relation आया है जब की s equivalence relation नहीं है है ना? s क्या है? नहीं है s नहीं है, both नहीं neither s nor नहीं, s इस नहीं T is equivalence relation on R but S is not 74 में D वाला option correct हो जाएगा 74 में D की मतलब T जो है वो R पर एक तुलता संबन्द है लेकिन S नहीं है S नहीं है चलेगा, note करिएगा, उम्मेद करता हूँ समझ में आया होगा इसके बाद देखिएगा 75, question number 75 में F x और G x हमको दिये गए है और हमें निकालना है G of F X चलेगा, इसे हम क्या लिख सकते हैं इसे लिख सकते हैं G of F x अच्छा F x रख दीजिए भाई F x रख दीजिए, F x कितना दिया गया है 2 x plus 1 2 x plus 1 अब देखे, G x कितना है x की जगा पर हमें इसमें रख देना है 2 x plus 1 रखिए भाई जहां x से वहाँ पर रखना है 2 x plus 1 2 x plus 1 का whole square minus 2 कितना हो जाएगा ये ये हो जाएगा 4 x square plus 1 और plus का 4 x minus 2 कितना हो गया अब ये हो गया 4 x square plus का 4 x minus 1 तो कौन साफ़न सही हो जाएगा पहला option सही हो जाएगा 75 में कौन साफ़न सही हो जाएगा पहला 76 में दिया गया है कि d is equal to हैना हमें एक determinant दिया गया है एक determinant दिया है जो भी determinant दिया है पहले हमें उस determinant को ले लेना है देखे, d is equal to दिया गया है 1 1 1 और इसके बाद ये है 1 1 प्लस X और ये 1 दिया गया है ये भी 1 दिया गया है ये 1 है और ये 1 प्लस Y है एक काम करेंगे हम इसको इसमें घटा दीजे इसको इसमें घटा दीजे यानि कि C1 माइनस C2 करना है और C2 माइनस C3 करना है क्या करिए है यहाँ पर C2 minus C1 minus C2 कर दीजे C1 minus क्या करना है C2 और क्या करना है C2 minus C3 ठीक है घटाते हैं इनको यहाँ पर D is equal to कितना आ जाएगा इसको इसमें घटाएगे भाई यह 0 मिल जाएगा 1 minus जानी कि C1 में C2 1 minus 1 minus 1 minus X तो यह minus का X बचेगा और यहाँ कितना हो जाएगा यह 0 आ जाएगा ठीक है चलिएगा आपसन दूसरा सही होगा बिल्कुल सही जवाब आया यह 0 हो जाएगा यह X हो जाएगा यह minus का 1 हो जाएगा और यह 1 रहेगा यह 1 रहेगा ये 1 प्लस Y रहेगा ठीक है भाई, ये 1 प्लस Y हो गया कोई दिक्केत नहीं, अब देखें ये 0 है ये 0 है, सीधा क्या, इसको ले लिजे 1 इंटो, ये छूटेगा ये छूटेगा, X Y है न माइनस X, माइनस Y, मल्टिप्लाई होगा X Y होगा, माइनस 0, कितना आ जाएगा भीया, X Y, D is equal to कितना आ गया, X Y, D is equal to कितना आ गया, X Y, मतलब जो D है, उसमें X B है और Y में है और दोनों का, Divisible होगा, यानि X से भी कट जाएगा, और Y से भी कट जाएगा यानि कि Divisible by both X and Y, कौन सौप्षन सही हो जाएगा, 76 में ऑप्षन सही हो जाएगा, B 76 में कौन सौप्षन सही हो जाएगा, B Clear हो गया हो तो आगे बढ़ा जाए चलिएगा, Neural Sir बिल्कुल सही आपने एकदम क्लिक किया है B ऑप्षन क्या होगा, करेक्ट होगा देखते हैं याँ पर 77, जो 77 में होने कहा है कि A दिया गया है, A हमारे पास एक डेटर्मिनेंट है, इतर देखेगा, एक आभी हुए एक मैट्रिक्स है, जिसके सारे elements है, 3 x 3 का एक मैट्रिक्स है, और एक बात इसने और दी है, डेटर्मिनेंट A स्क्वेर दिया गया है, 25, तो लिखेगा यहां पर Determinant A2, A2 का हम सकते हैं, Determinant A को हम लिख सकते हैं, Determinant A का लिखा जाएक सकते हैं, Determinant A की घातें, तो यह होगया 25, दोनों तरफ वर्गमूल लेंगे, तो determinant A जो आ जाएगी वो कितना आ जाएगी 5 determinant A कितनी आ गई 5 very good evening अभय जी ठीक है determinant A कितनी आ गई 5 और अगर हम determinant A हां से निकालना चाहें तो देखो ये होता है plus का ये minus का होता है ये plus होता है ये minus होता है ये plus होता है तो यह 5 बाहर आ जाएगा, यह छूट जाएगा, और यह छूट जाएगा, यह छूट जाएगा, यह छूट जाएगी, R3 छूट जाएगी, और C3 छूट जाएगा, तो कितना बचे गए, 5 अलफा, 5 अलफा माइनस 0 हो जाएगा, 5 अलफा माइनस 0, एक इतना दिया गया है, 5, पाँच प्रदीप सर बिल्कुल सही हैना कौन साफ़न सही होगा तीसरा 77 में कौन साफ़न सही हो जाएगा थार्ट आप्सन सही होगा यहां पे जो हमारे पास मॉडुलस एक की वैलु होगी वो कितनी होगी एक बटा पांच होगी बहुत बड़ियां आगे बढ़ते हैं 78 क्वेस्टन नबर 78 कह रहा है कि अगर इसका कोई सोलूशन नहीं है तो कौन सा ऑप्सन सही होगा सारे विकल्प आपके सामने है ठीक है चलिएगा कि हैं एक एक मैट्रिक्स बनाते हैं हम लोग आपर मेट्रिक्स बनाते हैं इसका इस इसके coefficient से बनाओ, x, y, z के, matrix बनाएंगे, तो ये कितना हो जाएगा, minus का 2, ये 1 हो जाएगा, sorry, हम क्या पताएंगे, determinant बनाएंगे, ये 1 हो जाएगा, और ये कितना हो जाएगा, ये 1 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 हो जाएगा, ये सारडिक यानि कि जो इसके कोफिसियंट से बनी सारडिक थी उसका मान क्या आ गया जीरो इसका मान जीरो आ गया इसलिए इसकी जो रैंक होगी इसकी वो तीन नहीं हो सकती उसकी रैंक क्या होगी इसकी रैंक कितनी होगी रैंक आफ एक कितनी होगी वो दो हो जाएगी इसकी र हमारा वन ही रहेगा यह रहेगा और यहां पर कितना जाएगा यह ओ गारेंगागा इद्टर कितना हो जाएगा वही एमारा रिखना पहले यह जीरो बनाने का प्रयास करना है नीचे साइट, देखते हैं यहां पर, अगर हम एक काम कर लें, R3 में क्या करें, R1, R2, R3 सभी को जोड दें, कि इसमें, भाई, R3 tends 2, R1 plus R2 plus R3, तो जोडिए यहां पर, C is gold 2 कि इतना हो जाएगा, भाई, सभी को एक जगा जोडेंगे, तो 1, 12 हो जाएगा माइनस 2 यह तो वही रहेगा माइनस 2 यह 1 रहेगा और यहां पर हमारे पास जो c आ गया वो कितना आ गया भाई यह आ गया जीरो अब देखिए रैंक जो c है यानि कि इसकी जो रैंक है रैंक इसकी कितनी है c वो क्या होनी चाहिए थी जो इसकी रैंक होनी चाहिए थी वो क्या होनी चाहिए थी तीन होनी चाहिए थी रैंक क्या होनी चाहिए थी इसकी त लेकिन no solution होगा no solution होगा यानि कि इसका कोई भी हल नहीं होगा no solution होगा यदि क्या हो यदि हो no solution होगा यदि क्या हो a plus b plus c does not equal to 0 यानि कि यह कह सकते हैं कि यहां पर हमेशा क्या होगी जो rank of a होए rank of a है जो क्या होगी less than होगी rank of c rank of c तो rank of c क्या है less than होगी और इसके लिए क्या होगा यहां पर हमारे पास होना चाहिए क्या a plus b plus c does not equal to 0 अगर a plus b plus c is equal to 0 होगा तो infinitely many solution होगे और अगर a plus b plus c not is equal to 0 होगा तो दो equations दिये गए हैं वो क्या होगे हमारे पास no solution उसके कोई help नहीं होगे यानि कौन सा option सही होगा यहाँ पर d option correct होगा 78 में कौन सा option सही होगा d 79 देखे 79 में हमसे कहा रहा है if हाँ clear वो रहा है यह करा if a square minus a plus i is equal to 0 then inverse of matrix a यह दिया गया है में inverse निकालना है आसान question आया था पर पर ही आसान था यह a square minus a plus i is equal to 0 a inverse निकालने के लिए हम क्या करते एक बार सभी को जोड लिजे a inverse निकालने के लिए क्या करेंगे a inverse से multiply कर दिजे both side और a square को आप लिख लिजे पहले a into a minus इसे a रहने दिजे plus का i रहने दिजे is equal to 0 both side a inverse से multiply करिए तो यह a inverse a हो जाएगा a inverse a minus a inverse a यह हो जाएगा और यह plus a inverse i is equal to a inverse multiplied by 0 अब देखिए इन दोनों के एक साथ लिजे a inverse a यह किसके बराबर होगा i a inverse a किसके बराबर होगा i के बराबर हो जाएगा i प्रदीफसर ने निकाल लिया है प्रदीफसर कह रहें कि a सही है way to success कह रहें ए सही ठीक है i हो गया यह minus ia हो गया i हो गया यह PLUS a inverse और i multiply करेंगे तो a inverse ही रहेगा a inverse is equal to कि इतना हो जाएगा भाई 0 I और A का multiply करेंगे A ही रहेगा minus का I plus A inverse is equal to 0 और A inverse is equal to निकालना है तो कितना आ जाएगा I minus A तो कौन सा अप्शन सही हो रहा है 79 में पहला अप्शन सही होगा बिल्कुल नूरुल सल, प्रदीफ सर बहुत ही बड़ी है सांदार है ना एक बार सभी को जोड़ी है group में एक बार message डाल दीजे सारे जोड़ी जाए मज़ा आ जाए चलिए आगे बढ़ते है next question देखा जाए 78 हो गया 79 हो गया 80 देखिए प्रस्ट नंबर 80 प्रस्ट नंबर 80 कह रहा था कि शम आप दा N नंबर 8 M टम साफ 3 arithmetic progression तीन arithmetic progression है एक है हमारे पास S1 और 1 है S2 और 1 है S3 जिनके जो फर्स्ट टम है प्रथम टम जो है सभी के वो कितने भी आप प्रथम टम्स क्या है 1 है इसका भी प्रथम टम 1 है S3 का भी प्रथम टम क्या है 1 है फिर उसने कहा है कि इनका difference जो है पहले वाली का जो common difference है वो 1 है दूसरे वाली का जो common difference है वो 2 है तीसरे वाली का जो common difference है वो कितना है 3 है मतलब कि अगर हम इसमें एक जोड दें तो अगला पता आ जाएगा और अगर इसमें 2 जोड दें तो अगला पद आ जाएगा और इसमें अगर तीन जोड़ दें common difference है तो अगर इसमें हम तीन जोड़ दें तो अगला पद आ जाएगा कितना चार ठीक है clear हो रहा है ना भाई प्रतम पद सबके first time first time first time first time उसने क्या दे दिया one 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 फिर उसके बाद कहा रहा है कि अंतर जो है एक common difference है एक इसमें प्लस किया तो अगला पद दो मिलेगा इसमें एक प्लस किया तो अगला पद तीन मिलेगा इनको जोड़ लीजे, ये 3 हो जाएंगे, ये 4 हो जाएंगे ये 5 हो जाएंगे हमने सिर्फ कहा लिए है, 2-2 पद ले ली हैं सभी के जोड़के देख लीजे S1 plus S3 कह रहा है S1 plus S3 कितना आ जाएगा 4-3 S1 plus S3 कितना आ जाएगा 3 plus 5-8 आट रहा जाएगा और यहां पर अगला वाला पार्ट देखिए क्या करा है टू एस्टू टू एस्टू इस्टू इस्टू कितना दिया गया है विनैसर कहां है चार आठ बराबर आठ लहेस और रहेसर दोनों बराबर आ रहे हैं एस्टू साइट कर रहा है पहले को कौन सा ओप्सं जहीछ होगा ऐस्टू क्लियर चलिएगा आगे बढ़ा जाये यहां तक क्लियर है ठीक है आगे जलते हैं question number 81 81 कहरा है कि x किसी काम को 40 दिन में कर सकता है वह 8 दिन काम करता है फिर y उसी काम को 16 दिन में पूरा कर देता है x किसी काम को सभी लोग गए कहा hello क्या problem हा रहे प्रदीप सर ठीक है मुझे लग रहा कोई अच्छुक नहीं है फिलहाल class को यही रोकते है है हलो हाली सोरे ठीक है सर यहीं खतम करते हैं मुझे लग रहा है कोई चुक नहीं है दो चाल लोग जूड़े हैं मुझे लगा था कि ज्यादा लोग जूड़ेंगे काफे दिन बाद एनर्जी को कट्र किया था आमने भी क्या ज्यादा लेट हो गया क्या अधिने सर करें कंटेनू रखिए वे टू सक्सेसर वे टू सक्सेसर प्लीज अपना नाम बताए एक बार प्रदीप सर क्या कहते हैं कंटेनू रखा जाए या यह यह रोख पिया जाए अधिने सेंगाद था तू सके जाए हो गया जाए पिया क्यां धू कितक प्लीज एलसाइए लादार करें करें प्लीज रखिए यह यह य Plusतशन प्लीज़ जा टू... कहतIELस जा रखिए लूत्व यहita व्लीज़ ओिएиход ठीक सर चलते हैं अब इने सर चलते हैं ना हो साथ कोई अकेले वरो तो शफलता तुम्हारे कदम जूम लेगी चलते हैं फुर्वात करते हैं शीव चंद जी गाजीपूर से जोड़े हुए हमारे साथ चलेगा इस क्वेस्टन को करते हैं तेखिए एक मिस्टर एक्स हैं यह किसी काम को 40 दिन में कर सकते हैं मतलब कि इनका जो 40 दिन का काम होगा एक्स का जो 40 दिन का काम होगा वो कितना होगा भया 40 दिन में वो एक बटा 40 भाग कर लेंगे उन्होंने काम कितने दिन किया 8 दिनों तक किया 8 दिनों तक 8 एक नम आठ आठ पंचे 40 मतलब कि काम का उन्होंने एक बटा 5 भाग क्या कर दि अच्छा एक बाट एक बटा पांच भाग इन्होंने कर दिया अब जो सेस काम है उसे वाई 16 दिन में कर रहा है तो हमारे पास अब सेस काम बचा कितना वन माइनस एक बटे पांच यानि कि सेस काम कितना बचा चार बटे पांच और यह जो आचल लग रहरी वेरी गोडिनिंग बेटो चलेगा अब देखें कैस के बाद तो चार बटे पांच को जो मिश्टर वाई है चार बटे पांच कारे को वाई जो कौन है वाई वाई कितने दिन में कर रहे हैं 16 दिन में तो एक काम को वाई करने में कितना दिन लगाएंगे यह आएगा 16 बटे में जाएगा कितना 4 बटे 5 तो ये बन जाएगा 5 बटे 4 16 के बटे में जाएगा ओगा 4 काम को 16 दिनों में कर रहे है ए impression तो जो हुमारा एक काम होगा उसको कितने दिन में करेंगा 16 बटे 4 बटे 5 यानि कि 16 पलट गया जाएगा विन पलट जाएगी 4,sack4 चार 5 यानि कि कितने दिन लग रहे हैं भाई एक काम को करने में 40 दिन हमें क्या कह रहा है हमसे क्या कह रहा है कि दोनों अगर एक साथ काम करें तो कितना दिन लगेगा दोनों एक साथ मतलब कि X भी काम करें और Y भी काम करें तो देखो मतलब 3 बटे 40 भाग काम करेंगे दिनों की संख्या निकाल ली है तो ऊपर एक बनाना है उपर एक बनाना है तो मतलब क्या है 43 को नीचे लाना है तो 40 बटे 3 तो कितना हो जाएगा 13 सही 1 बटे 3 दिन 13 सही 1 बटे 3 दिन विने गुपता बहुत अच्छी लाइन आपने लिखी है सक्सेस की सबसे खास बात ये है कि वो मेहनत करने वालों पर फिदा हो जाती है फिदा नहीं सर जाल उटा जाती है है ना चलेगा 81 में कौन सा आप्षन सही होगा ए कुछ नहीं करना था पहले x का काम निकाल दिया हमने फिर जो काम बचा था उसको उसमें y काम करता है तो 4 बटे 5 काम को y नहीं किया तो पता चला कि 1 काम करने में उससे 20 दिन लग रहे है यानि x को 40 दिन लग रहे है y को 20 दिन लग रहे है क देखिए 82 में कह रहा है कि एक चक्कर प्रति घंटे की दर से एक वित्ताकार मैदान में चलता है एक हमारे पास सरकुलर फिल्ड है एक वित्ताकार मैदान है इस मैदान में जो एक ही चाल है वो कितनी है भाई एक ही चाल है एक चक्कर प्रति घंटे है ना एक चक्कर प्रति घ अच्छा जो Mr. B है ठीक है Mr. B जो है उनकी कितनी है भाई वो है 6 चक्कर 6 राउंड प्रति घंटे छलते हैं किदर से दोडता है दोनों सुबा साथ साथ बजी है ना साथ साथ बजे एक साथ एक ही बिंदू से एक ही दिसा में चलना प्रारणभ करते हैं माली जे इधर Mr. A चले तो इधर भी एक ही साथ दोनों ने चलना सुरू किया एक साथ ही दोनों ने चलना सुरू किया हमें निकालना क्या है सबसे पहले हम निकालेंगे तेखिए इनकी क्या है एक घंटे एक राउंड प्रति घंटे और इनका कितना है छे राउंड प्रति घंटे तो हमें निकालना पहले इनकी relative speed, दोनों की निकालनी हमें relative speed, दोनों की हम निकालेंगे relative speed, तो कितना हो जाएगी, दोनों में अंतर कितना आएगा, 6-1, यानि कि कितना हो जाएगा, 5 round प्रती घंटा, relative speed कितनी हो जाएगी इनकी, 5 round प्रती घंटा, तो ये हमारे पास इनकी relative speed आप एक, रॉण्ड में कितना मुफ करेंगे। ना, एक रॉण्ड में कितना मुफ करेंगे। MH5 कि भाई, एक घंटे में कितना itchy 5 के अंतर है। यो साथ बटे 5 यानिक एक राउंड में जब इनकी जब भी मुलाकात होगी एक राउंड जब इनका मूप्स होगा वो कितना होगा 12 मिनट का टाइम होगा है ना कितना होगा भाई अब दोनों के रिलेटव स्पीड नहीं का लहें स साथ बटे 5 मतलब कि 1 घंटा था गंटे को मिनट मथला साथ बड़े 5 यानिक एक गंटे में पांच मिनट पांट प्ल लग किव कपक्लीट हो जाएक उनके मिनट बाद 12 मिनट बाद तो चले कब थे वो चले थे साथ बज़ के 30 मिनट पे इसमें 12 मिनट और अडिकेर दिये जाएं तो अगली बार जब बंदों के मुलाकात होगी तो साथ बज़ के 42 मिनट पे सुबा सुबा होगी है ना तो कौन सा अप्षन सही हो जाएगा 82 में एव अप्षन करेक्ट हो जाएगा 83 में वो कह रहा है कि असम आप मनी इज बारोड एंड पेड बैक इन्टू एन्वल इंस्टॉल्मेंट हमें दो इंस्टॉल्मेंट में उसे देना है 882 रेट हमारे इंट्रेस्ट रेट आफ इंट्रेस्ट जो है ब्याज दर जो है वो है 5% की दो इस्टॉल्मेंट में देना है दोनो इस्टॉल्मेंट जो है 382 और 882 की हैं तो देखिए अब यहां पे हमें मान लेदा है पहले installment कितने की गयी होगी 882. installment का मतलब क्या होता है इसमें मूलधन भी है और इसमें ब्याज भी है. मूलधन और ब्याज दोनों मिलाके जा रहा है. तो हम इस दोरान मान लेंगे कि मूलधन कितना रहा होगा? P1, ये हम निकालने हैं पहले साल का, हैना, first year का. रहें देखी 10 कितना है डो एटम इंस्ट्वालमेंट 2 साल जा रही हैक दो एक पहले साल चली एक अगले साल से दो पहले साल वाली भी 823 दो यह कितनी है फैस चाल का समयं कितना इक साल का टाइम कितना एक साल का आठ सो बैयासी पांच एकन नम पांच पांदोनी दस है ना ये हो गया P1 इंटू ये कितना हो जाएगा भाई 21 बटा बीस 21 बटा बीस तो कार दीजे 21 एकन नम एकाईस 21.84 एकाईस दोनी 42 ठीक है कितना हो जाएगा भाई multiply करोगे तो P1 पहला एमाउंट कितना पता चल गया कि 842 जीरो और 840 रुपिया ये पहला एमाउंट पता चला और दूसरे साल का भी मामला निकालते हैं इसी तरह अब निकालिए आप second year का जो second year में भी जब दूसरे साल की installment जाएगी installment उतने की जा रही है 882 की धन थोड़ा सा अलग रहा होगा क्योंकि ऐसा तो हो नहीं सकता कि धन भी वही रहा हो और installment दब भी बराबर चली जाए यानि कि इसका धन कम रहा होगा इन्टेस राइड होने के बाद 882 बन गया होगा ये मिस्र धन है मिस्र धन है जो इंस्ट्रॉल्मेंट जा रही हूँ मिस्र धन है हो कैसा है मिस्र धन इमाउंट है इन्टू वन प्लस आर आर कितनी ही पांच बट्टा सौ अच्छा समय कितना लग गया इस installment को जाने में दो साल का समय कितना लग गया भाई यह हो गई आठ सो बैासी इस उक्वाल टू प्रदीप सर इससे अटेम्ट करें इस क्वेस्चन को अच्छा क्वेस्चन है यह चलेगा तो पीटू कितना हो जाएगा भाई अब इसे काटेंगे पांच एक इन्नम पांच यह हो जाएगा बीस तो P2 इन्टू कितना हो जाएगा 21 गुड़े 21 बटे 20 गुड़े 20 है ना 20 गुड़े 20 चले आगे कार दीजे 21 एकन्नाम 21 और यह हो जाएगा 42 अभी काटा है थोड़ी दिर पहले 21 एकन्नाम 21 21 दुनी 42 तो P2 पराबर कितना हो जाएगा 800 रुपाय पीटू कितना हो जाएगा 800 रुपाय तो यही दोनों मूल धन थे P1 और P2 मिला कि हमें मूल धन मिल जाएगा कि कितनी मनी कर्ज ली गई थी है ना तो बॉरोड मनी जो होगी हमारे पास उधार लिया गया जो धन होगा यानि कि जो होगी बॉरोड मनी वो कितनी होगी भाई एक तो P1 होगा रिस्पल एमाउंट 1 रिस्पल एमाउंट 2 दोनों को क्या करेंगे जोड देंगे तो भाई P1 कितना है हमारे पास 840 प्लस 800 दोनों एड़ करेंगे 1640 रुपाए है ना 1640 रुपाए है कौन सो अप्षन सही हो जाएगा 83 में B वाला अप्षन करेक्ट हो जाएगा 83 में B अप्षन क्या होगा करेक्ट होगा नेक्ट देखेंगे क्वेस्टन नमबर 84 80 कि ना सो विद्यार्थिوں के एक कच्छा में 70 लड़ीकियों की औसा तंक दिए गये हैं तो एक बात तो आपको बता दें जब भी औसत की बाहर का ती है तो ऑसत बराबर क्या होता है औसत बराबर उता है पदों का योग बटे पदों की शंख्या है अगर गुला और पलब का उस्त और है तो उन पदों का योग निकल जाएगा और earn शोना सो चालिज आजना झानगर का सई झान बघार चलिगा इक हमें निकाला ही ए तो 100 विद्यार्थी हैं हमारे पास, एक कच्छा में 70 लड़कों के औसा तंक दिये गए हैं, ठीक, 75 आ गए, 1 विशय में 75 है, यदि पूरी कच्छा के विद्यार्थीों के औसा तंक कितने दिये गए हैं, भाई? पूरी कच्छा के औसात अंक कितने देगे हैं 72 तो पूरी कच्छा के कुल अंक निकाले जाएंगे 72 गुड़े 100 पूरी कच्छा के अगर कुल अंक निकालने मैंने क्या बता है औसात के साथ गुड़ा कर दो पूरी संख्या से सबस् Eddy औहुसत के साथ संख्या से गुड़ा कर दो अईस्त कितनाा देगा 72 संख्या संख्या समने गुड़ा किया एक देखो पदों का योग बराबर कैसे निकलेगा और सत गुड़े पदों की संख्या कर दिया भाई तो यह कोल योग निकल गया इसमें गटा दो लड़कों वाला तो लड़कों का कितना है 70 लड़के हैं और उसक कितना दिया गया 75 यह हो जाएगा 70 गुडे, 75 70 गुडे, 75 तो यह पता चल जाएगा अब सिर्फ लड़कीों का योग बचा अरे यह कितना है ये क्या है टोटल उस विद्याले के बच्चे जितने विद्यार थी है उनका योग उसमें लड़कों के अंक, टोटल अंकों का योग भटा दिया गया, तो अब सिर्फ लड़कियों के अंकों का योग हमारे पास बच्चा है तो कितना हो जाएगा भाई, ये हो जाएगा 72 माइनस, इन दोनों का क्या करेंगा 70 गुड़े 75, तो ये हो जाएगा 0, 7, 35 की पाँच आये 3, 6, 7, 49 49 और 3 हो जाएगे 52, है ना, ये कितना हो जाएगा भाई, ये हो जाएगा 52 49 49 7, 7, 35 तीन आया ना, 49 और 3 कितने हो जाएगे 52, ठीक है, घटा लीजिए इन दोनों को घटा आएगे तो कितना आएगा 1950 ये जो लड़कियां है, उनके अंकों का योग आया है हमें क्या निकालना है, लड़कियों के आउसत अंक है ना, ये लड़कियों के जितने भी लड़कियां है 30 लड़कियां बची, 70 लड़के निकल गए तो कितने आया भी है, ये 1950 आया है 32, है ना, पदों का योग कितना आया 1950, पदों की संख्या से हमने दे दिया भाग पदों की संख्या से भाग दे दिया तो काट दीजिए तीस से तीस कर जाएगा यह तीस छंग 18 हो जाएगा तीन पच्छे 15 हो जाएगा ओसत कितना आया लड़कियों का 65 आया कितना आया भई 65 कौन सा अफ़न सही हो जाएगा एट्टे फोर में बी वाला अप्शन करेक्ट हो जाएगा रिंकू कुसवाह जी हाँ हाँ बिलकुल मैंठ्रिक जी स्वरी प्रदीप सर जी रिंकू कुसवाह जी 65 सही होगा बिलकूल करेक्ट एंसर था कॉस्चन अमरे पचासी देखा जाए अब देखिए कि रहा है दा मीडियन आप अ सेट आफ नाइन डिस्टिंट अब्जर्वेशन इज करा है कि इनका जो मीडियन था वो बीज दिसमलों पांच था हमारे पास हम माल लेते हैं कि आरो ही करम के हम लोग कितने नौ है ना यह नौ एक्स वन ले लिया एक्स टू ले हमारे पास आरो ही करम में कίतने 9 एलीमेंट हैं कि जिनका जो मीडियन दिए अगया पहले है ना मीडियन का कौन सा होगा भाई एक तो यह हो गया इधर से चार इधर सी चुड़ गया जो बीच वाला होगा यहीं मीडियन हो मेडियन है यह इससम इसकि माधिका है ठीक है भा लोट Each आप दा for largest observation हमने मान लिए कि सबसे लॉस्ट व bisc P 2 अ iOS ऐसे जोड़ दिया जोड़का जोड़ में दो इसमें जोड दिया धो इसमें जोड क्या होगा जोड़ दो बहुत पर्क नहीं पड़ता जुड़का इसकी भी प्रदीप सर बिलकुल सही है यानि कि माधिका में कोई परिवर्तन नहीं होगा अगर लास्ट के चार पतों में उधर चाहे पढ़ाया जाए यानि कि वो क्या रहेगी जो माधिका है यानि कि जो मीडियन है वही रहेगी remains the same as that of the original चैसे पहले थी वो वैसे ही रहेगी बिल्कुल बदलाओ नहीं होगा next देखेंगे question number 86 चलिए 86 ते टू को स्वाहाज ये बिल्कुल सही जवाब है ना D सही होगा आगे बढ़ा जाए देखे उसने क्या कहा है कि हमारे पास एक कोनिक की question दे रखी है उसने है ना एक कोनिक दे रखा ax square plus 2hxy plus by square plus 2gx plus 2fy plus c is equal to 0 करा ये एक परवले चित्रित करेगा अब देखें यहाँ पे हमें ये बताने की ज़रूरत नहीं कि सर डेल्टा नाट is equal to 0 भी होना चाहिए नहीं उसने कह दिया है कि ये परवले चित्रित करेगा करेगा मतलब कि डेल्टा नाट is equal to 0 है दूसरी क्या condition होती है भी है h square बराबर क्या होना चाहिए a b h square बराबर क्या होना चाहिए a b है ना तो कौन सा अप्पन सही हो जाएगा y is equal to दिया गया है sin p theta और इधर दिया गया है cos q theta हमें y का महत्तम मान निकालना है तो हम simple सी एक काम करेंगे हम यहाँ पर y2 निकालने के लिए इंतजार नहीं करेंगे क्योंकि y2 निकालना मतलब बड़ा बेकराल बना लेना इस प्रश्ण को तो हम क्या करेंगे सिर्फ y1 निकालके उसको 0 बनाके वही निकाल देंगे मान जो निकल जाएगा theta का risk लेंगे इस प्रश्ण में तो y1 is equal to कितना हो गया यह फर्स्ट को लेंगे तो हमने इसको चुपचाप ले लिया sin p theta और इसका करेंगे differentiation इसको differentiate करेंगे तो एक तो माइनस दे देगा यह दे दिया q कितना हो जाएगा cos तो q तो बाहर आ जाएगा cos में कितना हो जाएगा q की power 1 theta और cos theta का फिर से क्या हो जाएगा भाई sin theta वही माइनस हमने बाहर निकाल दिया है sin theta प्लस आगे वाले क्या करना हमें cos q theta को चुप-चाप रख लेना है रख लिया उसके बाद sin का करना है तो पी आ जाएगा पी इंटू sin p-1 theta और sin का फिर से हो जाएगा यह हो जाएगा cos theta हमें क्या करना है अब y1 को क्या करना है 0 कर लेना मिनिमा और मैजिमा के लिए क्लिए लेकिन बड़ा लोग मायूस करते है ना साढ़े नौ से साढ़े दस का प्लान है कि यह इस टाइम पर में खाली रहूंगा इस टाइम पर क्लास हो सकती है लेकिन अगर सभी लोग जुडेंगे तब ही होगी ना वरना फिर तो निरस्ता आती है गलास में है ना देखेगा भाई हम चाहरे है इसके माइनस है आगे इस वाले टम को उठा के दर रख लो हिमान्तु जी कैसे हैं अब देखेगा भाई यह कॉस क्यू थूटा है कॉस क्यू थीटा को चुपचाप रखो देखो यहां पर एक साइन है पी की साइन P-1 है तो जो माइनस वाली पावर है उसे नीचे लेआओ यह इन्टू में तो एक हमारे पास कॉस थीटा उसे रखा रहने दो इसी के साथ में पी है इधर वाला टम पहले हम लिक रहे हैं पीछे वाला ठीक है और उसके बाद साइन भी है हमारे पास तो साइन को को सामी माइनंस है माइनस लगशुherए उयुवाले को रखिये और यह को जाएगा साइन टीटा और एम इसके साथ में है भािब भाई कियो आप नीचे भाई यहां सर तो सभी प्यूआ क्यूं के साथ दो मॉट टेस्ट भी कराईएगा बिल्कुल करवाएंगे सर्फ 10 बजे से रखो अच्छा देखेंगे टाइमिंग का थोड़ा सा मुझे लग रहा है कि या टाइमिंग ज्यादा हो गए इसलिए लोग जुड नहीं पा रहे है तो वा से मल्टिप्लाई हो जाएगा पहले तो हमारे पास देखिए कॉस्ट क्यू ठीटा और साइन फी थीटा दोनों में इसमें भी और उसमें भी है तो हम कॉंप ले रहें पूरे से शाइन की पावर Vी ठीटा कॉमन लिया इंटू को स्थीटा यह हमने कॉमन ले लिया कास की पा माइक जिमा और मिनिमा के लिए क्या करेंगे y1 को लेंगे 0 ले लिए हमने इसको 0 जब भी आप 0 लोगे तो कितना हो जाएगा भाई देखो यह साइन थीटा इसके बराबाद 0 हम चला जाएगा मल्टिप्लाई होगा डारेट 0 हो जाएगा और यह वाला भी 0 हो जाएगा तो हमारे पास कितना बचेगा पी वास स्कूर थीटा माइनस क्यू साइन स्कूर थीटा है ना देखें इस प्रश्ण में करेंगे तो वैसे बहुत डिटेल हो जाएगे लिए कि हमें एंसर मेंच करा क आगे बढ़ जाना है अच्छा देखेगा अब यहां पर हमें निकालना है टैन स्कूर थीटा क्या निकालना है टैन स्कूर थीटा निकालोगे तो हमें क्या करना होगा भाई यह आ जाएगा पी बटा क्यू पी बटा क्यू कास इधर जाएगा क्यू इधर आएगा वर्गम टैन इंवर्स रूट P जबाई क्यों थीकटना हो जाएगा। तेलिग्राम वग्यरा पे, 87, 87 में कौन से आप्षन सही हो जाएगा, 87 में आप्षन कौन सही हो जाएगा, वाला आप्षन, गरेक्ट आ रहा है, यहां से देखेंगे, वहां पे क्यों निकाल लें, वो ना होगी, यह बाइया वगला वाय टू भी निकाले तो पहला option यहांपे correct हो जाएगा, next देखेंगे, देखेंगे यहांपे वक्रों, यह दो वक्र दिये गये हैं, कहला इनका cut-an code, अब हमें निकालना है इनका cut-an code, तो पहले इनका cut-an window निकाली है, दोनों का कटान बिंदो निकाल लिए पहला क्या दिया गया है y is equal to equation दी गई है y is equal to 4 minus x square और दूसरी equation क्या दी गई है y is equal to x square यहाँ दोनों equations को आप जोड़ दीजिए तो 2y बराबर आएगा 4 जोड़ जाएगा y बराबर कितने आजाएगा 2 चलिए y आगया 2 y का यह मान उठा के कहीं भी रख दीजिए किसी भी equation में तो आप y का मान में लोगे दूसरी बरी रखना चाहते हैं तो y is equal to कितना आजाएगा दूसरी बराबर कितना आजाएगा 2 और x बराबर कितना आजाएगा under root 2 है ना अब point हमारे पास इनके intersection point जहांपे यह दोनों एक उसरे को काटेंगे है ना वो point of intersection कितना बन गया x, y होता है तो यह root 2, 2 है ना root 2, 2 root 2, 2 हो गया अच्छा आप समझेए इसको differentiate कर दीजे m1 निकालिए इसको differentiate करेंगे y बनाएगा यानि कि dy dx तो हमने इसको पहली परवड़ता माली तो कितना आ जाएगा भया इसका तो 0 हो जाएगा और इसका minus का 2x हो जाएगा और f1 निकाल लो इस point पे तो कितना आ जाएगा minus का 2 under root 2 और ऐसे ही दूसरे वाले को differentiate करो m2 m2 कितना आ जाएगा 2x 2x कहाँ निकालना है इस point पे तो x जब अंडर रूट 2 रख देंगे तो 2 under root 2 हो गया अब हमें निकालना क्या है इन दोनों का कटान कोड तो कटान कोड बराबर क्या पढ़ा था हमने 10th हीटा is equal to क्या पढ़ा था m1 minus m2 divided by 1 plus m1 m2 पढ़ा था चलिए हैना यहां modulus होता है modulus लगा लिजिए कोई दिक्कत नहीं 10th हीटा m1 की value कितनी दी गई भाई m1 की value दी गई minus का 2 under root 2 m2 का value कितना हो गया वो भी दी गई है 2 under root 2 divided by 1 देखे दोनों का multiply करेंगे 2 under root 2 multiply minus के 2 under root 2 कितने आ जाएंगे minus के 8 आ जाएंगे minus के 8 आ जाएंगे लगा हुए modulus कोई दिक्कत नहीं add करिए दोनों को minus के आ गए 4 under root 2 बटे 1 महीने आ जाएंगे minus के 7 बचेंगे हैना दोनों minus 8 आ दीजिए तो यह कितना आ जाएगा यह आ जाएगा 4 under root 2 बटे 7 हैना थीटा बराबर कितना आ जाएगा tan inverse 4 under root 2 बटा 7 थीटा बराबर कितना हो जाएगा tan inverse बिल्कुल सही है पहला option यहाँ पे ठीक है चार under root 2 ठीक है बिल्कुल सही था 88 में कौन सही होगा जब भी answer लिखा करिए तो इस प्रकार से लिखा करिए sir 88 में यह सही है ना यह लिखा करिए तो इसमें थोड़ा से केलिए रदा कि आपकी इस question का जवाब दे रहे हो चलेगा आगे बढ़ने की कोशिस की जाए बुद्रासर very good evening गुद्रासर कैसे है आगे चलेगा 89 अब देखिए 89 एक सांदार question है बस आपको थोड़ा सा काम करना है देखो यह sin x दिया गया है और इसका differentiation उपर दिया गया है cos x dx तो ऐसी situation में जब हम लोग inter में थे तब भी यही करते थे जिसका differentiation दिया जाता था उस पद को हम t माल लेते थे differentiate करेंगे यह कितना हो जाएगा cos x dx is equal to कितना हो जाएगा dt convert कर लीजिए इस integration को जहाँ पर cos x dx है उसकी जगप हम क्या रखेंगे dt रखेंगे और यह क्या है जहाँ sin x से वहाँ पर t रखेंगे तो 1 plus t हो जाएगा दूसरे bracket में हो जाएगा 2 plus t 1 plus t और 2 plus t फिर क्या करते थे हम देखिए अब इसे हमें क्या करना है partial fraction से तोड़ देना है partial fraction से क्या करना भीया इसे तोड़ना है ये है 1 plus t और ये क्या है और ये 2 plus t को तूद शॉकोई 2 कितना हो जाएगा ऐ बटे 1 plus t लिख दिया जाता है प्लस बटे 2 plus t अब हमें निकालना है A कामान हमें क्या निकालना है A कामान तो A के गुड़ांग को छोड Two इसका इने लिखिए मैं उसे चोड़के इसे पूरेम रख दीजे उठा के इसे चोड़ दीजे थोड़ी दिर के लिए इसमें रख दीजे तो एक बटे कितना आजाएगा? T की जगह पर माइनस बन रखना है 2 माइनस 1 तो कितना आ जाएगा 1 इक भटे 1 कि यहां कि चो जाएगा कितना इस यह कितना बटे में मान इस्को छोड़ देना इसमें रखने के ब्राबर माइनूस दो 1 मायन में दो है एक बटे माइनस एक यह कि मान मान कितना behöma में इस यह इत्याक ज़रा एक तरो कि फ्रेक्शन पर होिए कि द आलए बहु क्या प्लस T, ठीक है, फिर क्या है, माइनस है, B की जगप कितना रखना है, माइनस का 1, 1 बटे 2 प्लस T, लगा दो DT, है ना, लगा दो DT, ये कितना हो जाएगा, बुद्रा सर ने कहा, नमासिय में A साही है, बिल्कुल तेकते हैं सर, ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा, लॉग 1 प्लस T, 1 प्लस T, T की जगप हम डारेक्ट मान भी रख रहे हैं, ठीक है, ये कितना हो जाएगा, लॉग 1 प्लस T, 1 प्लस T की जगप हम क्या रख सकते हैं, साइन एक्स, माइनस, ये कितना हो जाएगा, लॉग 2 प्लस T, तो 2 साइन एक्स हो जाएगा, ये 2 प्लस प्लस C, ऐसा कुछ दिख रहा है क्या, यह जादू दिख रहा है, कहां पे, पहला, 89 में कौन सा सही होगा, ए सही होगा, बिल्कुल सही जवाब, आगे बढ़ते हैं, ठीक है, आगे बढ़ा जाए, 90, 90 तो एकदम इसे कहते हैं, रस्मलाई प्रस्ण, है न, कैसा है, रस्मलाई प्रस्ण है, यह एकदम बस धुमा धुमा करने वाला प्रस्ण, बहुत ही आसान, है न, एकदम हल्वा प्रस्ण, देखेगा, यह उसने दे रखा है, I is equal to, मुझे लग रहा है, इसका एंसर सभी बताने की जरूरत नहीं है, अगर बताने की जरूरत ना हो, तो आगे बढ़ा जाए, यह I is equal to, दिया गया है, कितना, 0 से, पाई बाई 2, और कितना दिया है, यह root का, sin x, divided by, यहां कितना दिया गया है, root sin x, plus, root cos x, और यह हो गया, dx, यह है मारी question पहली, अब हम क्या करेंगे भी आप प्रगून अप्लाई करेंगे, प्रगून क्या अप्लाई करेंगे, भाई, pi by 2 minus x रखेंगे, यहां पे x है, वहां पे क्या रखेंगे, pi by 2 minus x, आरे, प्रदीफ सर खेल गए, is equal to, कितना हो जाएगा, 0 बटे pi by 2, देखो यहां पे रखेंगे, जब हम sin की जाएगा, आप रखेंगे, sin 90 minus theta, तो यह cos theta के बराबर हो जाएगा, यह हो जाएगा, यह हो जाएगा, यह हो जाएगा, dx, यह हो जाएगी, equation 2, और equation 1 और equation 2, दोनों को हमें क्या करना, add कर देना है, तो i और i कितना हो जाएगा, 2i, और यह हमारा वही रहेगा, 0 by 2, अगर आप LCM लेंगे, तो देखें, दोनों का LCM सेम है हमारा, root sin x plus root cos x, अंस से अंस जुड़ेगा, हर से, अंस यह वाला अंस में कितना है भाई, यह हो जाएगा, sin x plus, और यहाँ पे कितना है, cos x है, और बीच में कौन है, dx, बीच में कौन है, dx, दोनों कट जाएगे, 2i बराबर 1 आएगा, 1 का integration कितना होगा भी, यह x, और यह लग देंगे limit 0 से, 5 by 2, तो 2i बराबर कितना हो जाएगा, 5 by 2 minus 0, 2i बराबर हो गया, 5 by 2, i बराबर हो गया, 5 by 4, 5 by 4, बिल्कुल सही जवाब, जिनको कुछ वहाजी, आचा लग रहरी, बुद्ध राज जी, बिल्कुल सही था सर, हमारे प्रदीप सर, बिल्कुल सही था सर, आगे बढ़ा जाए, कौन सा अप्षन सही हो जाएगा, 90 में, एव आप्षन करेक्ट हो जाएगा, 91, प्रदीप सर, 91 में क्या ट्रिक लगाएंगे, बताईए, क्या किया जाए, क्या पूट किया जाए, कि एकदम धुआ धुआ हो जाए, जल्दी से ये प्रश्ण, बताया जाए, हलो, हाँ, बताये कि कैसे जैसे और आसान बनाया जा सकता है, एकदम आसान हो जाए, जिससे की ये प्रश्ण, चले, अब दिखिए, मेरे दिमाख में एक आइडिया आया, कि हम अगर यहाँ पे, एकस इस उकल टू, कितना पुट कर दें, 60, और वाई इस उकल टू कितना पुट कर दें, 30, है ना, भाई देखते हैं, क्या निकल के आता है मामला, है ना, क्या निकल के आएगा, हम एकस इस उकल टू 60 रख रहे हैं, वाई उकल टू 30 रख रहे हैं, अपने से रख रहे हैं, लग दिया हमने तो कितना हो जाएगा साइन 60 प्लस 30 साइन 90 इधर हो गया 1 साइन 90 कमान 1 और यहाँ पर कितना हो जाएगा साइन 60 माइनस 30 यानि कि साइन 30 बचेगा साइन 30 कमान 1 बटा 2 is equal to कितना हो जाएगा a प्लस b बटे a माइनस b तो यह उपर अगर हम इसे दिलेंगे तो 2 पहुंच जाएगा उपर 2 हो जाएगा एक बटे 2 उपर 2 उपर पहुंच जाएगा तो 2 बटे 1 बराबर हो गया कितना A plus B बटे A minus B अगर componento diendo लगा दे इसमें componento diendo योगांतरा अनुपात लगा दें योगांत्रा अनुपात लगा दें बिल्कुल तो उपर कितना हो जाएगा 2 प्लस 1 नीचे कितना हो जाएगा 2 माइनस 1 is equal to उपर यह जुड़ेगा तो 2A हो जाएगा और A प्लस B में A माइनस B जब हम घटाएंगे तो यह 2B हो जाएगा तो से टो कार दीजिए यह 3 आ गया मतलब कि अगर A बटे B बराबर कितना आजाए तीन ए बटे B बराबर कितना आएगा तीन ओप्सन उठाओ इधर क्या कह रहा है हमें मान किसका निकालना 10X बटे 10Y 10X यानिके 1060 X की जगब कितना रखना है 60 और Y की जगब कितना रखना है भाई 1030 60 कमान कितना होता अंडरूर 3 भागे कितना है एक बटे अंडरूर 3 तीन उपर पहुँच जाएगा अंडरूर 3 तीन आ जाएगा तो 3 किसके बराबर है एबटे बी यहां देखो 3 किसके बराबर है एबटे बी कौन साफ़न से हो जाएगा बी वाला ऑप्सन करेक्ट हो जाएगा सर यूजिंग सी एंडी हाँ बिल्कुल सर यूज कर दिया कंपोनेंडो एंडिवेंडो ठीक है क्लियर हुआ यह चलिए तो यानि कि हमारे पास कौन साफ़न से ही आ गया बी है ना आगे बढ़ते है 92 मतलब की यह कह सकते हो कि यह रस्मलाई है एक दम आसान सा सवाल एक्स दिया गया है एक बात आपको पता होगी अगर कभी भी लिखा हो लॉग ए बेस बी तो इसे लिख सकते हैं लॉग ए बटे लॉग बी ठीक है प्रश्ण में हमसे पूछा एक्स गुडे वाई गुडे एक्स गुडे वाई गुडे जेड बिल्कुल आचा लग रहरी बिल्कुल सही किया है आपने इस प्रश्णों को ठीक है एकदम करेक्ट था वो कौनसा बी वाल ओप्शन ठीक है 92 में वन बिल्कुल सही था 92 में एंजली तिवारी मेडम जी मेडम जी स्वागा थे बड़ा ल लॉग B गुडे में Y है Y कितना होगा भाई ये हो जाएगा लॉग B बटा कितना लॉग C गुडे ये कितना हो जाएगा ये हो जाएगा लॉग C बटा लॉग A काट कीट दीजिए जो कट रहा है उसे काट दीजिए लॉग A से लॉग A कट जाएगा C से C कट जाएगा B से B क आचे लग रहा ही बिल्कुल बेटा बहुत बड़ी है अब विजे संकर सर बिल्कुल सही था 92 प्रदीप सर बिल्कुल सही है आगे बढ़ते हैं question 93 93 92 में कह रहा है कि एक समारे पास equation है the number of the roots of the quadratic equation देखते हैं कितनी आती है समझते हैं 8 sec square theta minus 6 sec theta plus 1 is equal to हो गया 0 तो यहां गुड़ा करने पर कितना आना चाहिए 8 तो 4 दुनी 8 आठ आ जाएगा जोडने या घटाने पर कितना आना चाहिए 6 है ना तो देखते हैं यह हो जाएगा 8 sec square theta minus 4 sec theta minus 2 sec theta plus 1 is equal to 0 तो पेर बना लिजे यह और यह पेर बना लिए हमने है ना देखते हैं यहां पर common ले लेंगे 4 sec theta 4 sec theta common लेंगे तो 2 sec theta minus 1 यह बचेगा माइनस का 1 यहां पर common लेंगे तो 2 sec theta minus 1 यह बचेगा 2 sec theta minus 1 इसमें भी है इसमें भी है दोनों से common निकाल लिजे 2 sec theta minus 1 एक bracket में आ जाएगा दूसरे bracket में आ जाएगा 4 sec theta minus 1 is equal to 0 यानि कि sec की 2 value आ गई एक तो आ जाएगा sec theta बराबर कितना एक बटे 2 और एक आ जाएगा एक बटे 2 और एक बटे 2 और आ जाएगा एक बटे 4 अगर हम इसमें cos theta बदलना चाहें तो भी है बलट जाएगा ये 2 हो जाएगा ये 4 और जो cos का मान होता है आपको पता है वो क्या होता भी है minus 1 से plus 1 के बीच में होता है minus 1 से plus 1 तक, और ये तो minus 1 और plus 1 के interval में आएगी नहीं ना तो 2 आएगा ना तो 4 आएगा मतलब कि cos theta के लिए ये impossible है ये क्या भिया असंभव है ये क्या होगा impossible है असंभव है यानि कि कोई भी मान नहीं होगा मूलों की जो संख्या होगी कोई भी मूल नहीं होगे कौन साफ़ण से हो जाएगा 0 मूल होगे यानि कि D option यहाँ पर correct हो जाएगा बिल्कुल सही था 93 में किया है D अंजुली मेडम ने और विजय संकर सर नहीं किया 93 में D कलपना मेडम ने किया 93 में D रिंकु कुसवाहा जी ने किया है 0 मूल यानि कि D आचल अंग रहरी बिल्कुल सही था बिटा सभी में क्या होगा आचल D होगा इसमें ना कोई भी मूल सैट there are seven downtrends and प्रदीप जी बहुत बहुत धन्यवाद सर मोटिवेशन करने के लिए हैं आप सब जो मोटिवेशन देते हैं यह इस नीरस सब्सक्राइब जबकि उसे उस र्याली सिनहों नहीं लौटना जिस से गया है तो जाते समय उसके पास होगी लेकि लोटते समय हुसके पास क्या होंगे 6 रास्ते होंगे इना कितने होंगे बे होंगे कितने रास्ते होंगे 42 बिल्कुल सही जवाब था 94 में B आप्शन सही होगा हमारे पास कितने जवाब होंगे 42 में B सही होगा 94 बिल्कुल सही था अंजली मडम जी ने जवाब दिया सबसे पहले रिंकु सर ने दिया सारे स्टार लोग है प्रदीप सर अंजली मडम two options हाई होगा 95 95 में कह रहा है कि परवले दिया गया हमें y square is equal to 2x और कोटी दी गई है हमें ये और ये द्वारा घीरा छेत्रफल निकालना है तो पहले हम थोड़ा सा फिगर का सहारा लेते हैं ये हो गया हमारा quadrant ये हो गया हमारा quadrant ठीक है और इसके बाद ये हो जाएगा हमारा ग्राफ हो जाएगा ग्राफ अच्छा यहां पर माल लेते हैं x is equal to 1 होगा यह x is equal to 1 और x is equal to यहां पर होगा 4 मिला लिया जाए इनको इस बोल टो 1 और 4 पर जो एरिया है वो हमें निकालना है यहाँ पर यह एरिया हमें निकालना है ठीक है यह एरिया हमें निकालना है कौन सा यह वाला जो आपके सामने पीला-पीला सा दिख रहा है यह एरिया हमें निकालना है तो देखिए इसकी टू सिमेट्रिक पार्ट में डिवाइड है एक उपर साइड भी एक नीच आप भी आटेम्ट करते रहें आंसर बताएं मुझे मेरे साथ ही है ना यह हो जाए कि यह अंडरूटट टू और अंडरूट एक्स अंडरूट टू और लिमित है वन और यह फोर अप्लाई कर दीजिएगा यह कितना जाएगा अन्डरूट दो ठीक है, इसको बाहर निकालना चाहें, बाहर निकाल लिजिएगा, तो कितना हो जाएगा यह, दो बट्टे तीन हो जाएगा, और इसके बाद अपलाई करेंगे, देखें यहां पर, चार की पावर में कितना भाहिया, तीन बट्टे दो, इसे लिखें दो की पावर दो, दो से अधाइस अथाइस अंडरूट 2 वते तीन या वर्ग इक आई टीक है मेरी कमजोरी सरुख एक पहले से उत्तर देते हैं भीड़ी यादो हाँ उत्तर तो मां लीजा देना ही रहेगा सब को देना ही है भगवान दिन सर पहले से उत्तर दे देते हैं मैं समझा नहीं तो देखेंगा 95 में कौन सा option सही हो जाएगा भाई यहां पर option सही हो जाएगा B 95 में कौन सा पंचान वेका option कौन सा सही होगा कितना आगे बढ़ा जाएगा प्रदीप सर और इंगे बढ़ते हैं 96 हम Ge ho हमारे पास हम इसमें अगर लिमिट अप्लाई कर दें कितना बन रहा भिया लिमिट x tends to infinite infinite 1 plus 3 by x की पावर x अगर हम इसमें नॉर्मली लिमिट अप्लाई कर दें तो यह कितने हो जाएगे 3 बटे 0, 3 बटे infinite यानिकी 0, 1 की पावर infinite अंडिफाइंड फार्म बन रहा है तो हमें क्या करना होता है situation में जब भी ऐसा बनता है तो हमें क्या करना पूरे को e की पावर में लिखना है लिख लिए हमने e की पावर limit x tends to 0 और यहां पे घटा देना होता है तो एक घटाएंगे तो कितना जाएगा भिया यह हो जाएगा 1 प्लस 3 बटे x माइनस 1 और जो पावर होती उसको भी नीचे ले आते हैं लिख दिया हमने 1 से 1 घटाया अब कितना बचा एक से एक से कर जाएगा कितना बचा भी है limit apply करेंगे वहां 3 बस बचा है e की पावर 3 कितना जाएगा e की पावर 3 कौन सा आपफ़न सही हो जाएगा 96 म हाँ बिलकुल सही था रे प्रदीप सर वाह गजव मतलब की जंग में इस बार जाबाद जीतेंगे सारे ही पिनए सर बिलकुल सहीॉपसन साही होगा कलपना मैडम बिलकुल सही है रिंको सर बिलकुल सही है और बच्टर ऑगे बढ़नी की इजाज़त दी जायrh 97 नायक्टीवन मतलब पहली किया है ये पता नहीं तो डो कंडिशन होंगी जो हमारी पहली बाल है वो हो सकता है कि black हो तो पहली बाल black चुना जाना और और दूसरी बाल क्या है white चुनी जानी है या या मतलब plus या मतलब plus पहली बाल क्या हो जाए पहली भी white हो जाए हमने क्या कि आप पहली conditionally पहली black निकाली दूसरी white उसने must कर दी है कि दूसरी आपको सफेध ही निकालनी white ही निकालनी है तो हमने first ball ली क्या black और दूसरी white plus first ball को हम इस बार white ले रहे हैं और दूसरी ball तो white लेना ही लेना है ठीक है? या करके दोनों condition जोड़ जाएंगी तो देखिए पहली ball जब हम क्या चुनेंगे भीया तीन black ball में से तीन black चुनना है total कितनी है 7 अब जो चुनी गए है वो बाहर है गेन तो अब white हमारे पास कितनी है? 4 white चुने जाने की probability ये कितना हो जाएगा? 6 है क्योंकि एक कम हो गई तो टोटल में से एक कम हो गई लेकिन चार white वाली पूरी है तो प्लस इसके बाद white चुनना है तो ये चार बटे 7 हो जाएगा गुड़े अब फिर से white चुनना है तो एक कम हो जाएगी तो ये तीन बटे 6 हो जाएगा कैलकुलेट करेंगे इसे कैलकुलेट करने के बाद देखे कितना आ जाएगा ये 42 हो जाएगा चॉवीस बटा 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 बेया लिश तो कितना हो जाएगा बारा बटे 21 है न कौन सा उप्शन सही हो रहा है चार बटे साथ आएगा 12 बटे वैलिस कटेगा ना यह सारे 6 से कर जाएगा 624 चोबिस चैसे बही तो मैं सोच रहा हूं आपसन कहा जा रहा है चार बटे साथ है ना तो कौन सा ओप्षन सही हो जागा भीया सी ओप्षन करेक्ट हो जाएगा क्लास कैसी रही है इसका फीडबैक मुझे लास्ट में जरूर दीजिएगा ठीक है चलेगा आगे चलते हैं देखेंगे क्वेस्चन नमबर 98 में कह रहा है कि 11 की पावर एन प्लस टू प्लस 12 की पावर 2 एन प्लस 1 किस से भी भाज्य होगा किस से डिविजबल होगा तो देखें कि हम सबसे पहले क्या करेंगे यहां पे एन इसकॉल टू रखके देख लेंगे भाई एन क्या है नेच्छल नमबर तो एन इसकॉल टू रखके देखा जाए देखते हैं यहां पर एन इसकोल टू रखके पावर 3 हो जाएगा प्लस हो जाएगा यह 12 की पावर 3 और यह कितना हो यह जाएगा ت mutually 218 Cameron का क्यूब हो जाएगा हम क्या करेंगे इन दोनों को एड-कर लेंगे इन दोनों को add करने पर आएगा कितना 3069 के factor कर लेंगे तो इसका factor आएगा कितना 233 गुड़े 133 मतलब प्रथम द्रश्टिया देखने पर ये लग रहा है कि ये 23 से भी divisible है और 133 से भी divisible है लेकिन ऐसा नहीं होगा क्योंकि दोनों एक साथ option नहीं दिये हैं तो हम किया करेंगे यहां पर य्न बराबर दो रख्के भी चेकर लेजिए भाई अभी वह 233 से भी हो सकता है यह दोनों से कटेगी या सिर्फ 233 से कटेगी चलिएगा यं बराबर दो रखेंगे ये बराबर दो रखेंगे तो कितना हो जाएगा भाई ये हो जाएगा हमारा 11 की घाट 4 हो जाएगा प्लस हो जाएगा 12 की घाट 2 दूनी 4 एक 5 है न चलिए 11 की घाट 4 का जो मान होता है वो होता है 14621 मल्टिपलाई कर लिजिएगा प्लस और यहां पे है 12 और 12 की घाट में कितना है पांच यह आता है दो चार आठ आठ तीन दो दोनों को एड करेंगे एड करने पे आएगा ये दो छे तीन चार साथ तीन दो सो तेर साट और 473 इसके मल्टिपलाई क्या कहते हैं अगर आप इसमें भाग देंगे एक बड़ तेस से देख लेना तो यह आ जाएगा 133 गुड़े आता है 181 अब देखिए इन बराबर 1 पे 133 से कट रहा है इन बराबर 1 पे यह बहां बहाबर के तो हम क्या करेंगे सी वाले option को करेक्ट कर देंगे 23 प्रथम द्रिष्ट्या जो में लग रहा था वो गलत है ना चुक्कि दो option आ गया थी इसलिए हमें दोनों को देखना जरूरी था तो 98 का सी वाला option क्या हो जाएगा आगे बढ़ेंगे नेक्स कोशल आगे 99 में हमारे पास एक एक ऐसा ट्रैंगल है एक समदिभाहू भी है यानि कि आई-सो आई-सो और आइट अंगल दोनों कॉंबिनेशन एक साथ है घजब का मजाक है देखिएगा समझिएगा यह दिया गया है भाई आई-सो जैल्स भी है वो और राइट अंगल भी है और नब्यंस का कोड भी बन रहा है और दो भुजाएं बराबर है तो कभी करणदों बराब यहां पर याद रखेंगे कि जो पी आर है हं पी आर बराबर है कूर के लगा दीजिए पाइथा गर रस की तेड़ाम करन का वरग बराबर हाइपोटेनास का वर्ग होगा इसकोल 2 किसके होगा भीया PR square plus QR तो हमें एक बात दी गई हैं QR की जगह पे हम देखो इसे 2 की या 2 मतलब कि जहां PR वहां QR भी रख सकते हैं जहां QR वहां PR भी रख सकते हैं तो दोनों रख के देखा जाए जो option match के रहेगा उसे रख लिए जाए आफ और पी या रख रहे हैं PR square तो कितना हो जाएगा 2 PR square है ना भईया 2 PR square और यही option match हो रहा है पी की इसकोल 2 हो जाएगा 2 PR square है ना और यही बराबर इसके भी हो सकता है किसके 2 QR square के है जहां PR है वहां भी QR रख दीजिए तो इसके बराबर अचे में के रहा है कि एबीसींटि एक संट हुझ है एक हैंसे सागान बना लेते हैं यह हो गया यह हूं गया यह हो गया यह हो गया है यह हो गया टीक है ठीक है यहकर रोड हुे एक रेस्टरगान कैसा होता है कि सभी बुजाएं बराबर होती है A, B, C, D, E, F A से B, A भी दिया गया है A से C दिया गया है इसे यहां से मिला लिया जाए A से C हो गया, ठीक है A से D दिया गया है, A से D कर लिया जाए और A से E दिया गया है, A से E कर लिया जाए कोई दिक्कत नहीं, A से F हो जाएगा A F, direction क्या होगी A से F होगी ठीक है भाई, कोई दिक्कत नहीं जो direction AB की होगी, वही सामने वाली की होगी, ED की, जो direction AF की होगी, वही CD की होगी कोई बात नहीं, हमें किसकी value निकालनी है, एक बात और याद रखना कि जो आमने सामने की भुजाएं हैं वो क्या होती है, parallel है और वो क्या होती है, equal भी होती है ठीक है, तो देखिए यहाँ पे जो AB जितनी होगी, उतनी होगी ED, है ना, AB और ED direction में भी सेम होगी और लंबाई में भी सेम होगी, यह regular है, इसलिए ऐसा हो रहा है इसके बाद, AB बराबर क्या हो जाएगा ED हो जाएगा, दूसरा, एक point और याद रखेंगे जो AF है, AF है, देखो AF किसके सामने है, CD तो CD के बराबर होगी AF जो होगी CD के बराबर होगी, अब आजाओ हमें निकालना है, AB हमें निकालना है, AB प्लस AC प्लस AD, है न, वेक्टर लगा हुआ, सबके उपर वेक्टर में लगा रहा हूँ, बोल नहीं पार, बोल नहीं रहा हूँ AE प्लस AF, इसकोल टूँ उसने कह रहा है, कह रहा है, Lambda AD, मतलब कि पूरे को Convert करना है AD में, तो AD को चुपचाप रखिए AB, देखो AD को रखने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, AD को रखने के लिए AB को हटाया जाए AB, AB किसके बराबर है ED, तो जहाँ AB है, वहाँ पर ED रख दीजी पहले उठा के, है न, जहाँ पर AB है, AB क्या रख सकते हैं ED, तो यहाँ देखो आओ, यह है ED ED के साथ क्या चाहिए, AE AE और ED जो है AD के बराबर हो जाएंगी AE और ED किसके बराबर हो जाएंगी AD, तो ED तो हमने रख लिया, AE यह है, इसको इसको इसके आगे उठा के रख दो AE प्लस ED मतलब कि इसका काम हो गया, इसका काम हो गया हमारे पास एक AD है, अभी उसके राष्ट मे ले जाएंगे AC AC के साथ CD चाहिए तो भीया पहले तो AC को आप रख लीजिए AC को रख लिया, और देखो जो AF है, यह AF आप देख रहे हो AF CD के बराबर है तो हम इस CD को, AF को उठाक यहां रखते इससे अच्छा, AF हम CD रख रहे हैं रख दिया हमने, यह भी मैनेज हो गया बचा क्या है यहां पे सिर्फ AD यहां बचा भीया, AD इस उकॉल टू यह है हमारे पास लेमडा AD, ठीक है अब देखो, AE प्लस ED AE प्लस ED AE प्लस ED किसके बराबर होगा AD की बराबर होगा तो यह हो जाया AD, PLUS AC प्लस CD किसके बराबर होगा वह भी AD के बराबर होगा वेक्टर AD के बराबर होगा PLUS AD, इस उकॉल टू कितना हो जागा Lambda AD, ठीक है AD और AD जोड देँगे, तो कितना आजाएगा बरापर कितना अगया थी तो लेंडा कमान केतना होगा है ना हमें क्या किकलना है लेंडा कमान क्या होगा भी या थी होगा और क्लास इसी तरह से कमप्लीट हुई यानिक यहां पर B इतना 6-7-8-10 लोग जो भी है वो लगातार जुड़े रहे हुसलाप जाही होती रहती है तोड़ा सा और फिर नीरस लगने लगता है ना इसा लगता है कि क्यों रात में हम जग रहे हैं है ना चलेगा है क्लेर हुआ यह अगे बढ़ा जाए सर अब आशके बाद हम लोग करें का चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा और लोगों के साथ सेर जरूर करिएगा एक बार आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद विजय संकर जी नमस्कार प्रणाम सर और इंकू सर प्रणाम और कलपना मड़म नमस्कार मड़म जी अंजली मड़म नमस्कार थें गुड नाइट थेंक यू जैहिंद वन्दे मात्रम बुद्धरासर नमस्कार दोस्तों मैं मैं यूटूब चैनल पर आप सभी का हर्दिक स्वावब करता हूँ और आज हम लोग डिसकस करने जा रहे हैं UPTGT 2009 का पेपर जिसमें वन से लेके 100 तक के कोस्चन को हम लोगों ने पहले डिसकस कर लिया है अब हमें डिसकसन करना है इसके आगे continue लगातार दमदार तरीके से चलिएगा सभी जुड़ते जाएए इससे पहले एक छोटी सी अगर अभी तक आपने हमारा टेलीग्रम चैनल जोइन नहीं किया है डिसक्रिप्शन में लिंक है टेलीग्रम चैनल और वाट्सप ग्रूप दोनों आप जोइन जा लिए देखेगा इससे पहले हमने यूपी टीजिटी यूपी टीजिटी का 2021 का पेपर हल करवा दिया है अ हजार क्यार का पूरा पेपर कंप्रीट है 2010 और आज से कंप्रीट हो जाएगा 2009 तो यह टीजिटी हमने करवा दिया है किसी भी परिक्षा को क्रॉस करने के लिए उसके प्रिवेस ये के क्वेस्टन को टच करना बहुत जरूरी है जहां से हमें एक एडिया लगता है कि क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है कहां से प्रस्ण पूचे जाते हैं कहां से प्रस्ण नहीं पूचे जाते हैं चलिएगा देखते हैं समझते हैं पहला पॉस्टन देखिएगा 101 प्रस्ण नंबर 101 कि रहा कि दा वैलू आफ लिमिट थीटा टेंस टू है ना चलिएगा आपने पढ़ा हुआ है कि limit आपने पढ़ा है limit ना limit ओस थीटा टेंस टूटी जीरो साइन थीटा बटा थीटा इस गोड़ टूबन होता है यानि कि अगर यहां पर जितना थीटा हो यहां पर भी होना चाहिए तो यह कैसे होगा एक बार आप फाइब का करो 5 का डिवाइड करो जो आपने डिवाइड किया है उसको साथ में लिखो और जो बाहर मुल्टिप्लाई किया उस 5 को बाहर निकाल सकते हो कोई दिक्कत नहीं वो फ्री है लिमिट कितना हो गया यह थीटा टेंस टू जीरो और यह कितना है अप में से उसे इसे बैब कितना हो जएगा पात के साथ इसे गुड़ा करके रख दिजी थीटा है न सबीको गुड इवनिंग है न चलिएगा शुरुमात करिये आज वो जुड जुड जाओ पैन कोपी उठा लिजे अस्त्र आप के साथ होने चाहिए तब ही मजह आएग दे 101 का C option correct होगा आगे चले परस्ष संख्या 102 देखेगा 102 102 में क्या कह रहा है भाई F दिया गया है R दिया गया है है ना तो आपको क्या करना है force दिया गया है फोर्स निकाल दीजे force F बराबर कितना हो जाएगा force force दिया गया हमारे पास कितना भीशा 2i प्लस तूजे माइनस फोर के यह फोर्स हो गया विनाय गुपता जी वेरी गुड इवनिंग मोगेश सर वेरी गुड इवनिग चलेगा शुरुवात करते हैं बिल्कुल सही था विनाय सर हमें निकालना होता है आर तो हमसे कह क्या रहा था कि एक बल एफ बिंदू इस पर कारे क्या होगा तो हमें निकालता होता है आर तो हम निकालते कैसे हैं आर कैसे निकालेंगे आर निकालेंगे हम जिसके परिताह निकालना होता है उसमें उसे घटाया जाता है तो कितना हो जाएगा भाई यह हो जाएगा वन माइनस टू इंटू आई प्लस फिर कितना हो गया यह 2-3, 2-3, चलेगा, calculate करेंगे इसको, ब्या, कितना आ जाएगा ये, माइनस का I, अब 1, 1, 0 हो जाएगे, प्लस का कितना हो जाएगा, 0J, और ये कितना हो जाएगा, प्लस का K, ने, ने, घटाएगे तो माइनस का K हो जाएगा, माइनस का K, K, हमें निकालना क्या है, अघूर निकालना है, टाउ, टाउ is equal to क्या होता है, और क्रोस F, है ना, आर क्रोस F, और क्रोस F, ठीक है, चलिए, आर रख लिजे, पहले तो यहाँ क्या रखते हैं, आई, जे, के, आई, जे, के, घटा लिए हमने, है ना, 1-2 हो गया, माइनस 1 वो प्लस 1 हो जाएगा, फिर 2-3 हो जाएगा, ठीक है, तो घटा लिए तो यह आगया है, माइनस का I, तो रखिए यह आपने, आर पहले रख लीजिए, आर के एलिमेंट, माइनस का 1 है, यह 0 है, यह माइनस 1 है, F के पास चलेंगे, F का 3 है, यह 2 है, और माइनस का क्या है, 4, है ना, निकाला जाए, एक बार जो भी गुर्पे मैसे डाल दीजेगा, विने सर, है ना, सारे लोग जूड जाएगा, तो बड़ा अच्छा रहेगा, देखेगा, यह कितना हो जाएगा, I into, यह छूटेगा, यह छूटेगा, इसका multiply होगा, माइनस का 2, यह नहीं कि यह प्लस का 2 बन जाएगा, ठीक अभी या, माइनस का J, इन्टू, यह छूटेगा, यह छूटेगा, तो 4, प्लस कितना हो जाएगा, 3 है ना फिर plus का k into ये चुटेगा ये चुटेगा तो कितना हो जाएगा माइनस का 2 माइनस का 2 calculate करेंगे कितना आ जाएगा 2i minus 7j minus 2k है ना 2i minus 7j plus 2k नमस्ते concept को ची वित कमलेश सर नमस्कार प्रदीप सर आ चुके हैं प्रदीप सर स्वागत है आपका इस session में कौन सा ओपफन से हो जाएगा तो ये क्या है 437 minus का और ये क्या है minus का 2j कौन सा ओफन से हो जाएगा भी ये तीसरा वाला option correct हो जाएगा c option क्या होगा 102 में correct हो जाएगा 3rd option बिलकुल 103 प्रदीफ सर एक सांधार question आया हुआ था यह कह रहा कि यह थी त्रभुच के सीर्स इतने इतने और इतने तो त्रभुच का अच्छे त्रफल क्या होगा है 3D का question है देखेगा triangle बना लिजिए है ना triangle बना लो यह है हमारा A और यह है B और यह है C A के coordinate हमें दिये गए हैं कितने दिये गए हैं 1,1,2 अच्छा B के coordinate देख लिजिए 2,3,5 C के coordinate दिये गए हैं C के निर्देशांक दिये गए हैं 1,5,5 ठीक है यह सभी दिये गए हैं चलिएगा अब समझ यह कहानी को हमें निकालना क्या है इस त्रिभूज का छेत्रफल त्रिभूज का छेत्रफल निकालने के लिए simple सी बात है हमें क्या निकालना त्रिभूज ABC का छेत्रफल ठीक है अब देखो तरबूज ABC का छेत्रफल निकालना है सीधा एक बटे दो मॉडूलस लीजिए कोई भी दो सनलगन भुजाए ले लीजिए AB क्रॉस BC स्वरी AB क्रॉस AC सनलगन जुड़ी हुई सनलगन मतलब एडसें साइट क्यानी कि दोनों जुड़ी हुई उनी चाहिए देखो ये AB और AC दोनों जुड़ी हुई है कोई भी दो जुड़ी हुई भुजाए ले लीजिए और उनका क्रॉस निकाल दीजिए तो AB निकालना है पहले हमें है ना भाई हमें पहले निकालना AB तो A, B यहाँ पर निकाल लीजिए A, B, Vector A, B क्या होगा, B का स्थिस सर्दिस position vector आफ B, minus position vector आफ A, तो B का स्थिस सर्दिस मतलब कि 2-1, 2 में 1 गए तो सिर्फ I हो जाएगा, हम direct इसको vector में भी convert कर रहे हैं, ठीक है, फिर 3-1, यह 2J हो जाएगा 2J plus 5-2, कितना हो जाएगा 3K, यह A, B आगई हमें A, C भी निकालना है A, C, तो कितना हो जाएगा C, minus A, है ना, C, minus A तो C में यह खटा दो भई, यह तो 0 हो जाएगा तो 0 आई कर लो, फिर 5-1, प्लस का हो जाएगा 4J, प्लस 5-2 हो जाएगा C, minus A, तो 5-2 यह निकी 3K, हमें AB भी मिल गई AC भी मिल गई, अब हमें निकालना है AB AC, क्या निकालना है AB, cross AC निकाल लिया जाए भई AB, cross AC, है ना, आप निकालियेगा, यह हो जाएगा I, यह हो जाएगा J, यह हो जाएगा K, I, J, K और यह कितना हो जाएगा 1, यह हो जाएगा 2, यह हो जाएगा 3, और यह हो जाएगा 0, यह हो जाएगा 4, और यह हो जाएगा कितना 3 है ना, इसे calculate करेंगे इसे आप हल करेंगे, हल करने पे इसकी जो value आएगी, वह हम निकाल लेते हैं सीधे लिखे दे रहे है, माइनस 6I, माइनस 3J, प्लस का 4K, ठीक है, हल करेंगे फिर इसका modulus निकाल दीजिए इसका modulus निकाल दीजिए, एक बटे दो modulus है, तो under root, है ना root हो जाएगा भाई, 6 का square 36 होगा, 3 का square 9 होगा, प्लस 4 का square, 16 होगा शब को add करेंगे, एक बटे दो यह आजाएगा, है ना, 45 और 61, एक बटे दो root 16, हाँ, गोल्डी मेडम very good evening, चलिए अब समझ यह से, देखो कितना आगया यह हमारा आगया, AB क्रॉस AC तो कितना आगया, एक बटे दो root 61, है ना, unit square unit square एक बटे दो, root 61 कौन सौ अप्शन सही हो गया यहाँ पे, option correct हो गया हमारा पहला, है ना, 1 0, 3 का कौन सौ अप्शन सही हो जाएगा पहला option correct हो गा, ठीक है, आगे बड़ा जाए, next question देखा जाए 104 104 में कह रहा है कि एक गाड़ी, station A से, एक समान F1 से कुछ दूरी तक जाती है है ना, एक गाड़ी है ठीक है कहां तक, एक गाड़ी, station A से, एक समान F1 तोरण से जाती है, मालो यहाँ तक गई, उसके बाद करा, कुछ दूर जाती है, फिर एक समान तोरण F2, इसकी मंदन हो जाता है, यहाँ पर, F2 हो जाता है और दूर station B पर रूख जाती है यहाँ पर आके है, रूख जाती है A और B station के बीच की दूरी, जो है A और B के बीच की, वो दूरी कितनी है distance जो है हमारी, वो क्या है 4 km, distance कितनी है 4 km, और उसके बाद, इस स्यात्रा का क्या होगी वर अपान एक टू हीमांसु सिंग वेरी गुड इवनिंग बुद्धरास सर वेरी गुड इवनिंग चलिएगा करते हैं धमाका है ना कुछ बड़ा होने वाला है मुझे लग रहा है जल्दी एक अच्छी न्यूज आने वाली हो सकता है कि हमारा जो रूट टी इज़ उकॉल टू रूट टू डी इंटू यह आ जाएगा एफवन प्लस एफटू है एफवन प्लस एफटू बटे एफवन एफटू ठीक है बही चलेगा टाइम कितना दिया गया है चार वर्ग मूल है दोनों तरफ वर्ग कर देंगे चार चो कितना हो यह दो है रहने दिया जाए डिस्टेंस कितना है दो कि 4 किलो मिटर तो 4 रख दीजिये फवन प्लस एफटू को चुप चाप ऐसे ही रहने दीजिगे फवन प्लस एफटू बटे एफवन एफटू फटू तो देखो 4 दू नहीं आठ कितना हो जाएगा 16 तो दो बराबर जाएगा कितना अब अलग अलग बटे कर दीजिए भाई F1 के बटे कितना जाएगा F1 F2 प्लस F2 के बटे कितना जाएगा F1 F2 ठीक है F1 से F1 काट देंगे F2 से F2 काट देंगे यह कितना जाएगा 2 is equal to 1 by F1 plus 1 by F2 2 is equal to कितना हो जाएगा आज मेरी पहली क्लास है चलिएगा अमित मैडम अमित त्यागी सलोनी त्यागी मैडम नमस्कार चलिएगा शुरुवात करते हैं आगे आजाओ सभी लोग pen copy आपके हाथ में जरूर होना चाहिए कुछ अगर करना है मेरे साथ आप यह नहीं कर आप पढ़ नहीं रहे हो आप question attempt कर रहे हो मेरे साथ है ना तो one by one by f1 plus one by f2 पढ़ना तो आपको आता है कोई दिक्कत नहीं आपने पढ़ रखा सारे concept सबको पता है आप सिर्व मेरे साथ question की practice कर रहे हैं है ना चलेगा संजीव जी गोडिवनिंग चलेगा आगे जलते हैं question number 105 कि देखेगा कि एक गोला किसी के बराबर है दोनों का जो वजन है वो क्या है मास जो है दोनों का सेम है अगर मैं बात करूं इस गोले का जो मास है एम है और इस गोले का मास भी कितना है एम है यह टकराते हैं ठीक है टकराते हम माल लेते हैं कि इसका जो प्रारंभीग वेग रहा होगा वो यू रहा होगा और इसका जो प्रारंभिक वेग रहा होगा वो कितना हो जाएगा U2 हो रहा होगा अच्छा ये गोला इससे टकराता है जो टकराएगा तो ये बताओ इसका जो वेग होगा क्या हो जाएगा 0 हो जाएगा इसका वेग क्या होगा इस समय 0 हो जाएगा और ये तो हमारा U रहेगा, चलो इसको माल लेते हैं, U1 जो है, वो U हो गया, U1 क्या है, U हो गया, ठीक है, अच्छा, टकराने के बाद हम माल लेते हैं, कि जो इसका वेग रहा होगा, जब टकरा गया होगा, जब भी पिंडे से टकराया होगा, तो इसका V2 हो गया होगा, और तो हमने पढ़ा है laugh conservation है ना सम्वेक संरक्षण का नियम तो सम्वेक संरक्षण का नियम क्या कहता है सम्वेक बराबर होगा दोनों condition में मु1 व्लस मुटू मुटू तो होता क्या है कि अब जब आम कॉमन है तो अम्हें रहे दोनों का समान मास रहें अब करें कभी इसिंटर्वी इसमें नहीं भी नहीं है इसमें आप पढ़ाई करते हैं फिर बात करेंगे कभी किसी बीच में बैट के ठीक है तो यह कितना हो जाएगा भाई यह टक्राने के पहले का है समवेग और यह टक्राने के बाद का है M1 V1 प्लस M2 है ना इस मालम है इस मालम है दोनों का M1 है वो M V2 ठीक है दोनों तरफ से M common लेके काट देंगे देखिए इधर U2 का मान कितना हो जाएगे टक्राने के बाद वेग कितना हो जाएगा उसका जीरो हो जाएगा M1 वो निस्चल है क्या हैी दिस्चल है मतलब कि छुपचाप रखा है तो उसका वेक क्या है प्रारंबिक वेक उसका जीरो है आख गहादा और उंकि प्रारंभीघ हमने करेंगे एक नियम और है Newton का प्रयोगात्मक नियम आपने पढ़ा है तो Newton का प्रयोगात्मक नियम से नियोटन के प्रयोग अत्मक नियम से तो Newton का हमारे पास प्रत्यास्था गुडांग है ना E इंटू ये होता है U1-U2 है ना देखे टक्राने के बाद बेगों का अंतर और उससे पहले बेगों का अंतर जो होता है वही क्या होता है हमारा E होता है इसको इन दोनों का अनुपात तो यह हो गया हमारा योगात्मक नियम ठीक है तो यह हो गया भाई एक तो गया V2 माइनस V1 is equal to E अब बताओ U2 तो 0 है और U1 की जगह अब क्या है U तो कितना आ गया EU है ना अब U की जगह पे समी करण 1 से आप क्या रख सकते V1 plus V2 है ना रख सकते हैं रखें भाई समी करण 1 से U is equal to रख दीजिए V1 plus V2 रख दीजिए V2 minus V1 is equal to E into कितना भया यह V1 plus V2 V1 plus V2 अब क्या करो V2 V2 यह तरफ ले आओ तो यह V2 हो जाएगा minus E V2 is equal to यहाँ पे E V1 है और plus का V1 हो जाएगा V2 ले लो common तो 1 minus E बचेगा और इधर V1 common ले ले लेंगे तो E plus 1 बचेगा हमें क्या निकालना है V1 ratio V2 तो हमें क्या करें V2 को इधर ले आओ इसको इधर ले आओ तो यह कितना हो जाएगा भी यह हो जाएगा 1 minus E और E plus 1 को भी 1 plus E रख दीजिए ज्यादा अच्छा लगेगा हैं दोनों भाई-भाई से लगेंगे V1 बचे V2 तो यह जो अनुपात होगा है ना V1 संगट के बाद जो अनुपात होगा वेगों का वो कितना हो जाएगा 1 minus E अनुपाते 1 plus E 1 minus E अनुपाते 1 plus E तो कौन स आप्षन सही होगा भी यहा C वाला उप्षन करेक्ट हो जाएगा बिल्कुल सही हिमानसु सिंग सर P.G.T का भी प्रिवेस येर करा दीजिए सभी पेपर ठीक है इसके बाद P.G.T पे ही लगेंगे 2009 में आ चुके हैं 2009 के बाद अपना 2004 वाला है 2002 है बस 1999 मैं कोशिच करूंगा जल्दी से जल्दी निफ्टाने की है मैं आपके साथ लगा तार लगा रहूँ मैं कोशिच करूंगा पूरी तरह से चलिएगा नेक्स देखिएगा Q2106 तो देखिएगा 106 में तो यार एड़ जॉइंट ए निकालना है देखिए क्या बात है यहां पे दिया गया है A एक element आपके सामने है कितने भी है 2 है 5 है 1 है 6 है चलिएगा comment section में comment करके बताइए इसका adjoint क्या होगा है ना इसका adjoint निकालना है क्या होगा adjoint निकालने के लिए इसका जब भी हमें 2 क्रास 2 का तो कोई tension ही नहीं है adjoint A जब भी निकालना है हमें क्या करना है इन दोनों को interchange कर देना अपसमें बदल दो बदल दो भी है इन दोनों को बदल दीजिए जहां पे 2 है वहां पे 6 को रख दीजिए जहां पे 6 है वहां पे 2 को रख दीजिए इंटर्चेंज कर दिए और इनके चिन बदल दीजिए यह प्लस का पांच है तो माइनस का पांच कर दीजिए प्लस का एक है माइनस का एक बस क्रतम टाटा है ना कितना आ गया यह हो गया इंटर्चेंज किया हमने है ना डाइगनल वाल एलेमेंट इंटर्चेंज कर दिए प्रोस्य नमर 107 ठीक है प्रदीप सर बढ़िया है चलेगा 10 धिटा विनैज शर कहां गये 10 धिटा प्लस 10 टू थीटा प्लस में दिया गया है कितना टैन थिटा टैन टू थीटा इस इकोईल टू वन ठीक है भीर और उसमें क्या सही था बीथा बिल्कुल सही था अब इसमें इसे try करो 107 यह हो जाएगा इसे हम लिख सकते हैं कितना 10 theta plus 10 2 theta is equal to 10 theta 10 2 theta को उधर भेज दीजिए तो कितना बन जाएगा 1 minus 10 theta 10 2 theta हो जाएगा एक काम करिए इसको divide में ले आएं भाई कितना हो जाएगा 10 theta plus 10 2 theta divided by 1 minus 10 theta और यह कितना हो जाएगा 10 2 theta is equal to 1 बचेगा यह divide में आया तो यह 1 बचेगा जीरो नहीं होगा कभी गलती नहीं करेंगे ठीक है यह हो जाएगा एक बार सभी को जोड दीजिए एक बार दुआदार तरीके से सभी दोस्तों को जोड लीजिए देखिए अब यहाँ पे यह 10 a plus 10 b divided by 1 minus 10 a 10 b 10 a plus b बन गया यानि कि 10 a की जगह पे कितना है थीटा और इसकी जगह पे कितना है 2 theta is equal to कितना हो जाएगा 1 तो कितना बन गया यह 10 3 theta is equal to 10 pi by 4 तो 3 theta is equal to कितना हो जाएगा n pi plus alpha होता है alpha की जगह पे कितना pi by 4 जब भी हमारे पास 10 थीटा इच्कोल elfा होता तो इन पाई प्लस अल्फा थीटा इच्टा निकाल लिजै भिया पाई लेवां पाई ले लो कॉमन थ Whenever ले लिए पाई कॉमन और तीन भी कॉमन लेवर थीजिए प्लस एक बट्टा चार चलिएगा देखते हैं किसका किसका एंसर आज चुकबा इन्होंने कहा सर ने कहा कि डी सही होगा सरी option महिस्त हो रहा है प्रदीप सर 17 में c option महिस्त हो रहा है देखें प्लस ब्रस एक ब्रस बट्टे सार वही तो लिखा हुआ है यह 3 इधर आ डिवाइड में पाई भाई थ्री हो जाएगा है तो एंड प्लस वन बाई फॉर ठीक है चलते हैं क्वेस्टन नंबर एक सो आठ प्रश अबीट कमाल की मवज़ए कि अब्रावर कितना है तो हम से कह रहा प्यमन कानि प्रवपा लुवर गाफए क्रें भाव हाई इस हँए आजा ठीक है है code A है ना angle A उच्छा है अब देखिए दोनों side दी गई है दोनों angle दीए गई है तो हम यहाँ पर sign rule लगा सकते हैं आराम से और sign rule हमने पढ़ा है A is equal to sign A is equal to B बटे sign B यह sign rule है सारी value रख दिये जाए सारी value रख दी जाए हाँ तो A की value कितनी भी आ 14 बटे sign A अब देखो sign A A कमान नहीं पता में है A कमान तो ही निकालना है sign A हो गया is equal to B का value दिया है उसने कितना 22 sign B कमान कितना है 30 sign 30 sign 30 कमान कितना हो जाएगा 1 बटे 2 और यह 2 चला जाएगा उपर तो कितना हो जाएगा भाई यह 2 उपर जाएगा 44 हो जाएगा यह हम कह सकते हैं कितना हो जाएगा अभी ज्यादा ज्यादा डेटेल में ना करें यह sign A हो गया और कितना हो गया 22 दुनी 44 कार दो इसे यह 7 हो जाएगा और यह कितना हो जाएगा कौन सा और साथ बत्टा फटा क्या Size 7 बत्ति ह要गा सभी लोग कमेंड करें जो भी आपने लिकाला pen copy हाथ में रखिया आप पढ़ नहीं रहे हैं एकदम पढ़ नहीं रहे हैं आप मेरे साथ question प्रैक्टिस कर रहे हैं सिर्फ आप question प्रैक्टिस कर रहे हैं आपने सब पढ़ रखा है महाराथ हासिल है बस सफलता से कुछ कदम दूर है question number 109 देखा जाए है ना देखेगा यहां पर भी है दिया गया है 10 pi by 2 देखो इधर 10 है इधर cot है हम चाहरे है कि cot को भी 10 में change कर लिया जाए है simple सी बात है तो यह कितना हो गया भी यह 10 देख कितना हो गया pi by 2 sin theta is equal to हम इस को 10 cot को 10 में change कर रहे है तो 10 यह कितना हो जाएगा pi by 2 90 minus theta theta की जगा पर कितना है pi by 2 plus theta है ना तो यह change हो गया अब 10 से 10 हटा देते हैं ऐसा माना जाता है कितना हो जाएगा भी यह pi by 2 sin theta is equal to angle दोनों तरफ सेम हो जाएगे देखो 10 इदर भी है 10 इदर भी है तो दोनों angle compare कर लिजे कितना जाएगा भी आएगा pi by 2 minus pi by 2 cos theta अच्छा angle भी तो आएगा भाई n pi है ना n pi plus alpha होता है ना जब भी angle अटाएगे तो क्या होगा व्यापक मान लेंगे कितना जाएगा n pi plus alpha alpha की जगा पे कितना है pi by 2 minus pi by 2 cos theta एक काम करें अगर पूरे से हम pi निकाल के बाहर ठेक दें तो कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए या 2 pi 1 by 2 pi by 2 निकालो इससे भी common तो देखो कितना हो जाएगा pi by 2 common निकाल के दोनों तरफ से हम काट रहे हैं तो इधर क्या बचेगा sin theta और इधर क्या बचेगा 2 से multiply हो जाएगा तो 2 yen बचेगा pi by 2 pi पूरे से निकल गया यहाँ पे कितना बचा प्लस का 1 बचा और यहाँ पे कितना बचा माइनस का cos theta हम से पूछा है कि sin theta plus cos theta की value क्या होगी हाँ चलिए ठीक है आगई वापस आगे दरसल वो गलती से mobile का network से connect था उन्होंने data बुरा दिया खतम कर अगे आवाज आ रहे हैं ठीक है 110 का देखा जाए एक बाच चेक करो ठीक है की अब इससे समझजए कि 15 मीटर उचे माखान के आधार से 15 की दूरी पे माकान के सीर्स का उन्हें कोड क्या होगा मागान कितना है 15 मीटर ऊचा ए है माकान और यहां से 15 मीटर की दूरी पर है ना यह भी 15 मीटर है और यह भी 15 मीटर है तो कह रहा है यहां से जो उन्ने अन्कोड होगा है ना उन्ने अन्कोड होगा वो कितने डिगरी का होगा हमसे पूछ रहा है अब दोनों बराबर है तो सीधा से बाते 45 डिगरी ही होगा है ना तो फार अल्फा ब्राबर कितना हो जाएगा 45 संस अब सही चल रहा है ठीक है सुरुभी मैडम नमस्कार कैसे हैं पहला अप्शन सही हो जाएगा 110 में कौन सही हो जाएगा पहला नेक्स क्वेश्चन देखेंगे हलका सा क्वेश्चन था एक क्वेश्चन मतलब कि 2009 का यह पेपर जो था मुझे लग रहा हलवा सा पेपर आया था हमसे पूछा है कि इसमें एक्स का मान क्या होगा है ना देखे दिया इसने अब आपको पता है कि सिंपली भाया लॉग ए बेस बी जो होता है उसे हम लिख सकते हैं क्या लॉग ए बटे लॉग बी तो इसे कंवर्ड करिये इसे लिख कर दो यह लिखा हुआ है लाग एकस बटे लॉग ट्री गुड़ा लगा दीजिए और यह हो जाएगा लॉग फ्री बटे में कितना आ जाएगा आगे वाला लॉग वाई फिर लिखा हुआ है लॉग वाई बेस टू इसे क्या है 5 जो कट रहा उसे काट दीजे जो बचा रहा उसे घर ले जाएंगे log 3 को log 3 से काट दीजे log y को log y से काट दीजे ये कितना लिख गया log x बटे में कितना log 2 is equal to 5 इसको फिर से पुरानी form में लिख दीजे log a बटे log b को लिख सकते हैं log a base b यानि कि हम लिख सकते हैं इसको log x base कितना 2 is equal to 5 और ये है logarithm form और logarithm form आपको पता होगी कि log b base a बराबर अगर m लिखा हो तो इसका जो exponential form होता है a की power m बराबर b होता है क्या होता है a की power m बराबर b तो compare करो भी आ एक ही power m एक ही जगब कितना 2 m की जगब कितना 5 2 की power 5 बराबर x 2 की power 5 कमान होता 32 तो x कमान कितना हो जाएगा 32 बिल्कुल सही प्रदीप सर कौन साफ़न सही होगा इसमें B option सही हो जाएगा है ना इन्हों बी सही है बीडी यादो भगवान दीन सर चित्रकूट से हैं इन्होंने बताया कि बी ऑप्षन सही होगा बिलकुल करेक्ट ऑप्षन है ना कौन सही होगा बी देखे क्वेस्चन बहुत आसान है बस यह करने की स्पीड आपके इतना टाइम मैनेज कर पा रहे हो यही पानी लेक्षा है लॉग टू बेश टू जब भी हम इसका डेश्मल एक्सप्रेंशन करेंगे ना जब भी इसका हम दस्वलो प्रसार करेंगे लॉग टू लॉक सेवन बेश्टू तो एक हमें संख्या ऐसी मिलेगी जिसे क्या कहते हैं नॉन टर्मिनेटिंग नॉन कैसी संख्या होगी यह अपरिमे संख्या होगी जो कि जो इसका विस्तार होगा वो क्या होगा नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिपीटिंग होगा यानि कि असांत अनावर्ती दसमलोग प्रसार होगा इसलिए क्या होगी अपरिमे संख्या होगी ठीक है तो कौन साफ़कन सही हो है कि एक समीकरन दिया गया एक equation दी गई है और कह रहा है इसका जो one root है दूसरे का square A x square plus B x plus C is equal to zero का एक मूल दूसरे का वर्ग है जो इसका एक root है दूसरे का क्या है square है चलिएगा हम इसके दोनों root ले रहे हैं एक root alpha ले रहे हैं one और दूसरा इसका वर्ग ले रहे हैं वो भी one ठीक है अब देखो एक दम धुवाधार एक रूट जो है दूसरे root का square है कि नहीं जो हमने ले लिया ठीक है चलिएगा हमने दोनों root के लिए एक root जो है एक root कितना भी या x-1 दूसरा root कितना x-1 इन दोनों का करो multiply x-1 का whole square हो जाएगा x square minus का 2x plus 1 कितना आ गया ax square plus bx plus c हमने मान लिया कि ax square plus bx plus c is equal to 0 जो हमारा समी करण है इसका जो एक root है दूसरे का वर्ग है हमने एक one लिया दूसरे को one का square यानि वो भी one हो गया दोनों तरफ compare कर लिजिए a is equal to कितना आ गया 1 b is equal to कितना आ गया minus का 2 c is equal to कितना आ गया भी या 1 a b c तीनों की value मिल चुकी है उठा के satisfied करवा दीजिए option में रख दीजिए जो option satisfied कर जाएगा वो ही correct होगा चलेगा हम पहले वाले option को try कर रहे है option a विकल्प a उठाइए a cube तो एक हो जाएगा plus b into c b c कमान कितना आ जाएगा minus का 2 आ जाएगा तो minus का 2 हो जाएगा into b plus c तो b plus c कितना हो जाएगा minus 2 plus 1 अंदर आ जाएगा minus का 1 ठीक है यानि की और बराबर में कितना है 3 a b c 3 a का value कितना है minus का 2 है ना 3 a b c तो minus का 2 और c c का value कितना है एक है ना c का value कितना बया 1 चलेगा करेंगे करेंगे इसे अज़ने कोई बात में 1 प्लस 2 यानि कि ये 3 आ जाएगा और इधर कितना आ जाएगा 3 दूनी 6 माइनस का 6 दोनों बराबर नहीं है मतलब पहला option नहीं होगा पहला option नहीं होगा दूसरा option ट्रायर के लिए B cube दूसरे option को उठाइए B cube तो B का value कितना भी आ 8 माइनस का 8 हो जाएगा है ना option B उठाइए माइनस का 8 हो जाएगा ठीक है प्लस A into C A कह रहेगा A plus C एक इनको एक 2 हो जाएगे बराबर में कितना 3 A B C 3 A B C की value उपर निकाल चुके हैं बार बार नहीं निकालेंगे माइनस 6 आई है B option करेक्ट हो जाएगा 113 का कौन सा अफ़न से होगा भी या B वाला option करेक्ट होगा clear हुआ परदेप सर thank you अच्छा में थट है ये है ना हमें ऐसे ही तो follow करना है क्योंकि exam को तोड़ना है exam की कमर हमें तोड़ना है हमें हमारी कमर एक्जाम ना तोड़े हमें exam की कमर तोड़ना है और वो जब हम उससे ज़्यादा मजबूत होके जाएंगे तभी अपनी कमर बच्चा पाएंगे चलेगा आगे है ना ठीक है दूसरा वाला सही हो गया बिल्कुल सही था हाँ बिल्कुल सही था दूसरा सही होगे नेक्स चलते है 114 देखिए कि question नमर 114 में कह रहा है कि 1 प्लस i 1 प्लस i कि देखो whole power 3n है एक काम करते है दोनों की power 3n है तो इसे हम ये भी तो लिख सकते हैं 1 प्लस i की power में कितना 3n is equal to 1 प्लस i 1-i है इदर 1-i और इसकी भी power में कितना है 3n दोनों की power सेम है तो इसे हम ये भी तो लिख सकते हैं 1 प्लस i बटे कितना 1-i इसे बटे में लियाओ नीचे लियाओ 1-i अब देखो दोनों की power 3n 3n दोनों की whole power में आप लिख दीजे कि power में 3n is equal to यहाँ पर कितना बच्चा 1 यहाँ पर कितना बच्चा 1 वीड़ी यादो बिल्कुल सर आपने correct नमा रहा है देखेगा 1-i और 1-i जो होता ये i के बराबर होता है याद रहना चाहिए आपको वैसे multiply करोगे तब भी आजाएगा conjugate का गुड़ा करके करोगे तो i आजाएगा यानि कि यहाँ पर आ चुका है i और i की power में कितना है 3n is equal to कितना भी या 1 अब वो कह रहा है कि n का क्या मान रखे है कि सबसे चोटी smallest positive integer क्या रखी जाए जिससे कि यह 1 मिल जाए और हमें पता है कि i square बराबर minus 1 होता i की power 4 बराबर क्या होता है 1 तो भाईया 3 से तो कोई मतलब ही नहीं है क्योंकि उसका कोई combination ही नहीं आई के साथ n का मान क्या होना चाहिए छोटास छोटा मान क्या होना चाहिए वो 4 होना चाहिए जिसके लिए क्या होगा भाई अगर n is equal to 4 होगा तो i की power 4 की value 1 हो जाएगी और 1 की power 3 यानि की बना जाएगा यानि कि वो छोटास छोटा मान कौन सा होना चाहिए b वाला option सही होगा यानि की 4 होना चाहिए बिल्कुल सही था प्रदीप सर 114 का option सही होगा b है ना बिल्कुल सही था प्रदीप कुमार और प्रदीप गुपता सर दोनों इलग अलग हैं कि आप मैठ्स ट्रिक चलिए बो द्राश सर बिल्कुल सही 114 का b सही होगा मित्यागी मेडम सालोनी मेडम option B सही होगा, बिल्कुल सही है मंगलूम सर, बिल्कुल B सही होगा हिरेंदर सर, बिल्कुल B option correct होगा, चलिएगा question number 115 की तरह बढ़ते हैं, आगे यह question number 115 क्या बात है, मतलब मजा कर रहा है, 11th वाला question उठा के रख दिया, देखिएगा क्या रखा भीया, यहाँ पे इसने रख दिया, 3 plus यह power 4 है यहाँ पे, 3 plus omega plus 3 omega square, पहले इसी को हल कर लीजिए 3 वाले को साथ में रख लीजिए 3 वाले में common लोगे, तो कितना जाएगा 1 plus omega square, plus का omega 1 plus omega square आपको पता है कि 1 plus omega plus omega square is equal to 0 1 plus omega square is equal to कितना होता, minus का omega तो उठा के पतक दीजिए यहाँ पे, कितना आ जाएगा यह, minus का omega 1 plus omega की जगह पे कितना हो गया minus का omega प्लस omega, आप answer हो गया हो तो आप comment करें minus का 3 omega plus का omega, कितना आ गया, minus का 2 omega, है न अब यहा minus का 2 omega, अब इसकी पावर में कितना है, पावर में 4 है, है न, यहाँ पे दिया गया 3 plus omega plus 3 omega square की पावर में कितना 4 इधर भी 4 चला दीजिए, minus 2 omega की पावर 4, तो कितना हो जाएगा 2 की पावर 4, पावर में समसंख्या तो minus का तरोल खतम हो गया, 2 की पावर 4, कितना हो जाएगा 2 की पावर 4, तो यहाँ 16 हो गया omega की घाथ 4 को आप लिख दीजिए, omega cube into omega, तो कितना हो जाएगा omega cube की value 1, यह हो गया omega, कितना आगया, 16 omega है न, कौन साफ़कन सही हो जाएगा 115 में, A बिल्कुल सही, question number सही लिखे है न, डॉक्टर अनुजराय, सर बिल्कुल A सही होगा, अमित रासालोनी मेडम बिल्कुल सही, प्रदीप सर बिल्कुल सही, बुद्राश सर बिल्कुल सही है, मोकेश सर बिल्कुल सही है, option A correct होगा, है न, बुद्राश सर बी क्यों correct होगा, दूसरा क्यों correct होगा, है न, A सही होगा, इसमें, ठीक है, हिरेंदर सर, A सही होगा, बिल्कुल, जिन्होंने A कहा एकदम correct हैं, वो आगे बढ़ा जाए, question number 116 की तरफ आगे बढ़ा जाए, question number 116, अब हम आपको simple बता देते हैं, देखो, इस प्रश्ण में क C किसमे होंगे, गुरोतर सेड़ी में, हरत्मक्स रेड़ी में, AP यानि किसमे होंगे, ये बताना है, तो एक बात समझ लीजिए, जब यहाँ पर alpha का कोई role नहीं है, तो आप यहाँ पर तुरंत रख दीजिए, alpha बराबर 0, खतम करो इसका role, alpha बराबर 0 हमने रख दिया, अब alpha 0 हो गया, तो यहाँ कितना बच्चा, B क्योंकि answer में ABC के साथ कोई role नहीं है, उसे हटा दीजिए, तो C और यह कितना हो गया, भी अपनी जगा पर है, इसको इसमें घटा दो, इसको इसमें घटा दीजिए, तो कितना हो जाएगा, यह हो जाएगा, एसको इसमें घटा पर गवे, तो भी 0 आ जाएगा, और यहाँ पर अपनी जगा पर भी रहेगा, यह B अपनी जगा पर है, इसको इसमें घटा ओगे, तो वह C ही रहेगा, C अपनी जगा पर है, 0 अपनी जगा पर है, कोई बात नहीं अब इनका expand कर दीजिए, equal to 0 है, expand करोंगे, A into यह यह, 0 minus 0, 0 square स्कूर यह स्कूर ठीक है जों गया आगे वाला माइनस जिरो हो गया ठीक है उसे हटा दीजिए बीट में आगे प्लस करिए बी इंटू है यह यह थो जाएगा बीसी कितना हो जाएगा यह बीसी B, C, B, C, है न, B into हो गया, कितना भई, B, C, अच्छा, ठीक है, calculation तो सही किया है, यह A है, यह B है, यह B है, यह C है, यह C है, ठीक है, यह B, यह C है, और यह 0, फिर हमने क्या-क्या घटा दिया, इसको इसमें, C-C तो 0 हो गया, अच्छा, B-B भी 0 हो गया, ठीक है, यह हो जाए, A x 0, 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 0 x 0, A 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 x 0 पॉल टू जीरो ठीक है एक काम करेंगे यहां पर हम लेंगे कॉमन सी सी लेंगे कॉमन तो कितना आ जाएगा एक तो यह सी हो जाएगा और यह कितना हो जाएगा प्लस बी क्या गरबढ़ हो गया सब्सक्राइब करेंगे लेकिन मामला कहां से घरबढ़ हो गया हमने ओपन करने कोई घल्ती कर दी क्या है डेटर्मिन न दिया गया था हमें साडिक दी गई है तो संब्सक्राइब 116 ठीक है अना गुलोतर शेडी में आएगा कोई दिक्कत नहीं और यह हमने जीरो किया ऐसे ओपन करता हूं ठीक है यह हो गया हमने रख लिया है सारे मान रख लिजे यह हो जाएगा ए इंटू कितना हो गया भी यह जीरो माइनस सी स्क्वेर ठीक है जी दो माइनस सी स्क्वेर तो माइनस का हो जाएगा सी स्क्वेर माइनस बी इंटू यह चूटेगा यह चूटेगा जीरो माइनस बी सी जीरो माइनस बी सी ठीक है प्लस बी इंटू यह कितना हो जाएगा यह कितना हो जाएगा यह माइनस का एसी स्क्वेर और माइनस माइनस प ले लो common तो कितना आ जाएगा बी स्क्वार यह बचेगा माइनस का AC आ जाएगा इसकोल टू जिरो एक तो बार-बार होती है थीक है तो कितना आ गया बी स्कुर आ बराबर AC तो बी स्कुर एसी अगर हमारे पास ABC किसमे हो जीपी में हो ठीक है ठीक है रोके सभी अब आपको बता दें कि जब भी हमसे पूछा है कि विस्तार में एक्स से सोतंत्र पद मतलब कि हमें बताना है अब आपको बता दें कि कि जब भी हमसे पूछा जाए इसके विस्तार में है ना किसके विस्तार में जो भी है यँरे पास a into x कई पावर αल्फा प्लस वन बाई है ना जो भी है हमारे पास bios भी इंटु एक्स की पावर बीटा की पावर न है है ना मालओ इसके प्रसार में X की पावर M का अगर आपको गुडांक पूछा जाए है, है ना, X की पावर M, X, भई, यहां पर X से सोतंत रहे, तो X की M कमान कितना हो जाएगा, 0, तो हमें तुरंत R बराबर निकालना होता है, R बराबर, है न, R वापाद, जो भी है, R, R बराबर, R प्लस वन वाँ, वो हो हो जाएगा हमारे पास, N अल्फा माइनस बीटा, N माइनस अल्फा, N अल्फा माइनस M बटे, अल्फा प्लस बीटा, ठीक है, N का वैलू देखो, यहां पर कितना है, N का वैलू है, 9, 9, गुडे, अल्फा, देखो, X की पावर अल्फा है, यानिकि 2, M की वैलू कितनी हो जा जाएगा बटे अलफा प्लस बीटा यानी कि दो प्लस एक नौदूनी अठारा बटे तीन आर कमान आ एक शो सत्रा में वाप बाई साब क्या बात है सुनेल सर ने तो अदव किसे कैं बोलते हैं कहरड़ा रख'ा है कितना हो जाएगा एन सी आर इन कमान कितना है 9, C, R, R कमान कितना आ गया, 6 और कितना है भिया, X को तो छोड़ देना X का कोई टेंसन नहीं है, वह तो अच्छोतंत्र हो गया पहले ही, 3 बटे 2 की पावर N minus R, 9 minus 6 कितना हो जाएगा, 3, into minus 1 बटे 3 की पावर R यानिकी 6, ठीक है भिया 9, C, 6 को हम लिख सकते हैं 9 में 6 घटा दीजिए, कितना जाएगा 9, C, 3 भी लिख सकते हैं देखो 3 की पावर 3 है, अधर 3 की पावर 6 है इसे बटे में ले आओ 1, बटे 2 की पावर 3 हो गया into, है ना, देखो पावर में 6 समसंख्या है, है ना तो ये 3 की पावर 3 बचेंगे कितना बचेगा, 3 की पावर 3 अगर थोड़ा सा और सहेज के लिखना साहते हैं तो 9, C, 3 लिख सकते हैं 6 की पावर 3, 9, C, 3 into 1 by 6 की पावर 3, है ना 6 की पावर 3, कौन सा अपफन सही हो गया भी या, 117 में A सही हो गया, है ना 117 में कौन सही हो गया, A बिल्कुल सही था सर जीवन सर, बिल्कुल सही था सुनिल सर, बिल्कुल सही था अंजुली मेडम बिल्कुल सही था स्वागय थे अंजुली मेडम आपका विडी यादो, बिल्कुल सही था भीया बगवान दीन सेर सलोनी मेडम बिल्कुल सही था ए ओप्षन करेक्ट होगा ठीक है आगे बढ़ते हैं 118 की तरफ चलते है सुरुफी मेडम बिल्कुल सही है ओफ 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 क्या बात है question कितना गजब है x square minus px plus q is equal to 0 के मूल 10 alpha 10 beta प्रदीव सर बताईए इस प्रशन को कितना छोटा किया जाए 118 है ना अब देखिए अब देखिए जादू देखिए हमें इसके दो मूल पता है करा एक 10 alpha है दूसरा 10 beta है हम इस equation को उठा के चल रहे है इसके हम दो मूल मान रहे हैं अपने से मान रहे हैं हम दो मूल ठीक है एक alpha इसका मान लिजे एक मूल हमने मान लिजा हमें कुछ ऐसा करो कि p और q की value आए है ना पी और q की value हमताब कैसा भी करके करिए इसके दोनों मूल आए 11 आए और 11 कब आएंगे अगर हम 11 कब आएंगे जब इसे हम बना दें क्या x-1 का whole square तभी तो दोनों आएंगे यानि कि p की जगप हमें क्या रखना होगा 2 q की जगप क्या रखना होगा 1 है ना भाई चलिएगा हाँ हाँ समझे इसे बहुत अच्छा question है हम क्या करेंगे भीया यहाँ पे let करेंगे मान लेंगे मान लेंगे p is equal to कितना 2 q is equal to कितना 1 p is equal to 2 मान लिया q is equal to 1 मान लिया आप देखिए equation क्या convert होके आ रही है x square minus 2p है ना p की जगप कितना माना p का मान हमने 2 माना है ना 2x प्लस का 1 is equal to 0 तो यह क्या बन जाएगा भीया x minus 1 का whole square यानि कि x के 2 मान मिलेंगे alpha वराबर भी 1 मिलेगा है ना जो हमारा पहला root होगा पहला root क्या दिया उसने tan alpha तो tan alpha पहला root भी 1 होगा alpha वराबर कितना आ गया 45 degree दूसरा root जो दिया गया है tan beta वो भी 1 हो गया तो beta वराबर कितना हो जाएगा 45 degree मतलब कि alpha और beta दोनों आ गए 45-45 degree और हमें value क्या निकालनी है हमें value निकालनी है sin square किसकी भीया sin square alpha प्लस beta तो sin square alpha प्लस beta 45-45 90 है ना sin square 90 और 90 की value होती 1 मतलब की जहां पे p बराबर कितना 2 और q बराबर 1 रखने पे 1 आ जाएगा वही option नमारा correct होगा चलेगा हम पहला option try करने जा रहे है है ना भगवान का नाम लेके ठीक है बही दूसरा तो ओई नहीं सकता p का मान रखना है 2 दो दूनी कितना हो जाएगा दो का वर्ग कितना हो जाएगा 4 बटे ये कितना हो जाएगा 4 प्लस q-45 ये तो 0 हो जाएगा है ना भईया कितना आ गया 4 बटे 4 काट दीजिए 1 आ गया पहले option satisfied कर गया पहले option ही संतुष्ट कर गया तो 118 में कौनसा option सही होजाएगा A है ना बिल्कुल सही प्रदीप सर थेंक यू है ना question number 118 में option सही होगा A ठीक है बिल्कुल सही जवाब question number 118 का A सालोनी मैडम ने कहा बेडेडी यादो सर ने कहा सुर्भी मैडम बिल्कुल सही सब्सक्राइब और हिरेंदर सर बिल्कुल सही है मैथ्स ट्रीक सर बिल्कुल सही है चलिएगा बढ़ते हैं आगे इस काफिले को लेके है ना चलिएगा 119 तेखिए 119 में कह रहा है कि if an infinite series दी गई हमें sigma un of the positive terms is convergent from and after some then it is divergent तो आपने पढ़ा होगा एक test पढ़ा होगा d alumber test तेस्ट रेशियो टेस्ट है ना डे alumber ratio टेस्ट रेशियो टेस्ट इसमें क्या होता है अगर हमारे पास limit n tends to infinite un बटे un plus 1 अगर इसकी value greater than 1 होती है तो हम क्या बोलते हैं कि ये convergent है और अगर less than 1 होती है तो बोलते हैं divergent है और अगर क्या होती है equal to 1 आता है तो ये टेस्ट वहाँ पे fail हो जाता है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा कौन साफ़न सही हो जाएगा भाई क्या होना चाहिए क्या कह रहा है वो divergent होगी कब होगी या अगर un plus 1 बटे कितना un की value क्या हो जाए less than 1 है ना तो कौन साफ़न सही हो जाएगा इसमें b वाला 119 में कौन साफ़न सही हो जाएगा b ठीक है clear हुआ यह कौन साफ़न सही होगा 119 में b option करेक्ट हो जाएगा next आगे बढ़ते हैं देखेंगे question number 119 करा यदि धनात्मक पदों की एक अनंत स्रेड़ी sigma un कुछ पदों से और कुछ पदों के बाद अभिशारी होती है तो यह अपसारी होती है यह दिकेना अपसारी होने की condition क्या होगी तो हमको पदा है कि अगर माल लीजिए कि हमारे पास sigma un एक positive terms की series है जहां पे सुरुआत हो रही n बराबर 1 से लेके कहां था कि infinite terms की positive terms है सारे तो यहां पे हम लोगों ने पढ़ा क्या है limit n tends to infinite un plus 1 divided by un को माल ले अगर हम l अगर इस l की value जो है अगर इस l की value यानि की un plus 1 बटा un में अगर l की value आती वो क्या है अगर greater than 1 होती है तो इस दोरान क्या होता है कन वर्जेंट इस दोरान क्या होगा कन वर्जेंट और अगर क्या हो l less than 1 हो तो divergent होता है क्या होगा divergent होता है और अगर यह l का मान 1 आ जाए यानि की limit n tends to infinite un un plus 1 बटा un की value अगर 1 आ जाए तो यह test क्या हो जाता है fail हो जाता है इस दोरान test fail हो जाता है तो divergent कब होगी जब क्या हो l less than 1 हो जाए यानि की 110 में कौन साप्पन से हो जाएगा बी वाला option correct हो जाएगा अब देखिए question number 120 correct 10 inverse x है ना बहुत ही सांदार 10 inverse x plus देखिए सभी लोग साथ बने रहेंगे तब ही मजाएगा अब आप class छोड़के बीच में निकल जाओगे तो फिर यह होगा दोखा और दोखा बरदास्त नहीं किया जाएगा अब समझिए 10 inverse x plus 10 inverse y plus 10 inverse z is equal to कितना है पाई है ना मतलब क्या है कि अगर 60 60 60 अब 10 inverse x की value 60 कब आएगी जब हम x की जगह पे कितना रख दें 60 under root 3 x बराबर कितना रख दें भीया यहाँ पे आप सब जगह उठा के रख दीजे x बराबर y बराबर z बराबर कितना रख दीजे अंडर root 3 देखो satisfied करेगा 10 inverse under root 3 तो यहां से 60 बन जाएगा यहां से 60 बन जाएगा यहां से 60 बन जाएगा 60 60 60 60 180 मतलब की x बराबर और y बरा x y z तीनों की value जो है अंडर root 3 यहां पे satisfied कर रहे हैं संतुष्ट कर रही है तो हमें value किसकी चाहिए अब बन जाएगा नहीं अगर x की जगह पर हम अंडर root 3 रख दें यहां भी अंडर root 3 रख दें तो 10 inverse अंडर root 3 का मतलब 10 60 inverse 10 inverse और 10 खतम तो 60 आगया यहां भी 60 आगया यहां भी 60 आगया अब पाई का मतलब 180 तो 62 नी बारा चत्री कठा रहा 180 बराबर 180 यानि की जगह पर हम अंडर root 3 रख सकते हैं तो हमें value किसकी निकाल ली है यहा एक्स प्लस Y प्लस Z तो X की value भी कितनी रखन अंडर root 3 तो कितना जाएगा तीन अंडर root 3 अब देख लीजे कौन से option में तीन अंडर root 3 आएगा हवा में दिख रहा है पहला option है ना X into Y into Z वैसे question आपको याद होना चाहिए नहीं याद है तो ये भी आसान सा तरीका है अंडर root 3 गुड़े अंडर root 3 गुड़े अंडर root 3 है भाई तो क्या हुआ जिनके जोड़ा बनते हैं उनकी साधी करवा देते हैं जब साधी करवाते हैं तो कि अंडर root 3 साधी तो आदमी आजाद हो जाएगा अंडर root के अंदर दोन बन गए तो कितना आगे अब यह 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 तीन अंडर root 3 तीन अंडर root 3 तो कौन यह यहां से भी आ गया तीन अंडर root 3 और option A भी दे रहा तीन अंडर root 3 तो यहां आख मोंद के मारों के option A is correct और अप्षन होगा बिल्कु सही जवाब BD यादो सर सालोनी मडम बिल्कुल सही है अंजुली तवारी मडम बिल्कुल सही है सरजीवन सर बिल्कुल सही है कमलेंडर सर बिल्कुल सही है बगवांदीन सर बिल्कुल सही चलेगा आगे बढ़ा जाए है ना पहला option इसमें correct हो जाएगा 120 में आगे बढ़ते है पहले हम दिस्टेंस निका लेंगे बागी बाद में देखा जाएगा तो देखे हमारे पांस-total leggings कितनी हो जाएगी यह वही टोटल कितनी हो जाएगी चाल गुड़े समे समय चाल कितनी है तरसठ तो टोटल कितनी हो जाएगी 63े मच्ट्र यह हो गई is equal to फिर क्या कह रहा है वो by how much should its speed be increased so that it makes it may take only seven hours to finish the same journey अब उसे 7 घंटे लग रहे हैं और वो कह रहा चाल कितनी बढ़ा दी जाए तो हम कहरें भीया ले चाल तू बढ़ा दे x km प्रतिया बढ़ा दिया distance अभी भी है distance भी है तो उसी distance के बराबर होगा कोई दिक्कत नहीं होगी यह क्या है time और यह क्या है speed 63 पहले थी प्लस x हमने और add कर दिया तो कितनी हो गई भाई अब आ गई इस साथ से काड़ दो इसे 7 नईया 63 9 नईया 81 is equal to कितना 63 63 प्लस x 63 प्लस x इधर आगे 63 घटा दीजिए इधर घटाएंगे 63 तो कितना आ जाएगा भी यह 81 माइनस का 63 is equal to x तो कितना जाएगा यह 81 नहीं हां साथ से काटा साथ नहीं हां 63 नौ नहीं हां 81 81 में 63 घटाना है 11 में 3 घटाएंगे तो कितना आएगा भी यह 8 आ जाएगा और इससाथ एक 8 बचेगा एक्स आ जाएगा यानि कि एक समारा यानि कि जो हमने माना है कितनी बढ़ाई गई है वो 18 किलो मीटर प्रती घंटे 18 किलो मीटर प्रती घंटे अशुरुभी माडम इसकी पीडियाफ आपको टेलिग्राम पर मिल जाएगी और आपके वाटसब ग्रूप पर भी मिल जाएगी चले गा अंजुली माडम हुँ चार गेंद बाज है था तो हमें 11 खिलाड़ियों की टीम सेलेक्ट करनी है तो कहरा है कम से कम कितने गेंद बाज होनी चाहिए कितने भी यह 13 सतस हैं हमारे पास 13 में से खाइलेक्राम करें कितना है total 11 खिल्ड़्यों का सेलेक्रिक्ष्ण करना थै जिसमें चार गेंदबाई कमपलसरी हैं तो चार गेंदबाई यह ले लिए चार बॉलर है ना चार बॉलर चार गेंदबाई होगे भिया और उसके बाद Nौ बैट्समंई नर्ड सुमाइड इस बह बह धरे एक तरीके। चलेगा। सभी लोग करिएगा इसे अब देखिएगा। कुल करिएक कम एक डाकां की कमसे कम दो गेन बाज है और चाहिए है। तो देखिएगा ठोगा है चाहर में इहां ऩगार रहें दो घेन बाज ले लिए ना ले उन को कालाकूलेत करेंगा इसकी वैलू छे आइगी इसकी वैलू छतीस आएगी इसको कल्कूलेट परेंगे इसकी बालू जायू और देखें कि प्रश्ट नंबर 123 किरा यदि किसी भी समानतर चतुर्भुज होगा वर्ग होगा या इन में से कोई नहीं होगा देखते हैं हमने मान लिया कि हमारे पास एक ABCD चतुर्भुज है एक पैरलोग्राम है कैसा है पैरलोग्राम यहीं कि समानतर चतुर्भुज है और उसके अंदर जो व्रित है वो P Q RS पे इंसाइट को इसपर्स कर रहा है तो आपको पता है कि अगर किसी बृत में बाह विंदू से जो इसपर्स रहा हैं खिची जाती है दोनों बराबर होती है यह वाली रहा और यह वाली रहा दोनों क्या होंगी बराबर होंगी तो कहने का मतलब यह है यहां पे हो जाएगा A P बराबर कितना हो जाएगा A S के है ना पहली बात तो यहां क्या हो हो जाएगा BP बराबर कितना BQ उसके बाद next क्या हो जाएगा QC बराबर RC है na QC बराबर RC हो जाएगा और उसके बाद RD बराबर DS हो जाएगा इसी तरह से इसी तरह से क्या हो जाएगा DR बराबर हो जाएगा DS अब देखिएगा हमें करना क्या है हमें ये प्रूब करना है कि इस समांतर चतुर भुज में को हम सम्चतुर भुज बना दें रॉंबस बना देंगे अगर क्या हो सम्चतुर भुज की हमने समने की भुजाएं बराबर होत हैं अगर ये दोनों भी आपस में बराबर हो जाता सब बराबर होगी क्यों क्यों क्योंकि ये दोनों बराबर होगी तो ये दोनों पहले से बराबर हैं और ये इसके C और D R AP और BP को मिला के क्या बन जाएगा ये बन जाएगा अच्छा और उसके बाद यहाँ पे QC को हम अगर RC ले ले इधर पलट ले पलट लो RC बराबर QC है न इधर लिख लीजे इसको RC बराबर QC RC बराबर कितना QC कोई बात नहीं अब देखें यहाँ पे RC और DR ये RC और DR मिला के कितना हो जाएगा ये दोनों अगर हम जोड़ दें तो क्या बन जाएगा ये बन जाएगा CD इक्वाल टू इधर देखो AS और DS AS और DS ये दोनों अगर मिलेंगी तो क्या बन जाएगा AD बन जाएगा प्लस BQ QC BQ QC में लेंगी तो BC बन जाएगा अब आपको देखी रहे हैं कि BC किसके बराबर AD क्योंकि समांतर चत्र भुज की सम्मुख भुजाएं बराबर होती है परलोगराम की जो अपोजिक साइट्स होती है वो क्यों क्यों होती है यानि कि BC की जगाप भी AD रख सकते है अच्छा ये हो गया हमारा AB प्लस CD तो AB की जगाप आप रख दीजिए CD की जगाप रख दीजिए AB AB और CD दोनों बराबर है आप रख देगे बराबर BC की जगाप अगर AD रख देगे तो कितना आजाएगा 2AD आजाएगा काट दीजिए AB बराबर कितना आगया AD और किसी समानतर चतुरभुज में अगर दो उसकी Edson Sight यानि कि आसन भुजाएं अगर बराबर आजाएं तो वो एक सम चतुर भूज हो गया मतलब कि जो इसके अंदर सरकल बना हुआ है वो क्या है जो हमारा चतुर भूज है जो पैलोग्राम है वो क्या है एक सम चतुर भूज होगा अब कुछ लोग कहेंगे वर्ग के अंदर भी बन जाएगा है ना कई दिन से बैहत भी चली इस प होता है लेकिन अगर इस given condition को हम प्रूव ये करने कि इसके दोनों diagonal equal हैं और ये एंगल जो है interior angle प्रतेक interior angle 90 degree है तो हम कहेंगे ये वर्ग होगा है ना तब हम उसमें टकराएंगे लेकिन हमको चुकी पता है समचतरभूज बूँज हो चुका है और already जो square होता है वर्ग जो होता है वो येक समचतरभूज ही होता है तो क्या हो जाएगा वर्ग हम SPECIAL नहीं कहें पाएंगे इसको क्या कहेंगे हम हर condition पे समचतर बूज होगा है ना तो कौन सो अफ़न सही हो जाएगा रॉंबस में पहला option इसमें रॉंबस करेक्ट हो जाएगा है ना question number 124 question number 124 में हमसे क्या कह रहा है भाई क्या एक कड़को उपर की ओर उर्द्वाधर फेका जाता है चलो फेक दीजिए ना भाई यह question आया था 2018 में भी है ना हम सुरी 2021 में भी तो माल लेते हैं कि इसकी height अपनी h रही होगी अच्छा इसे जो फेका गया होगा तो माल लेते हैं इसको t time लगा है उसने दिया भी है कि t time लगा है अच्छा जब यह वापस आया होगा है ना यह पिंड जब उपर गया होगा है एच हाइट तक तो टी टाइम लगा होगा और जब यह वापस नीचे आ गया होगा है उपर से तो कितना लगा होगा इसे माल लेते हैं टी डैस टाइम लगा होगा है ना भाई तो H is equal to अपने ये यह कितना हो जाएगा, यह जाएगा, 2 h is equal to, 2 ut, और माईनस का कितना भिया? ग टी स्क्वेर, इदर उठा लिजे, सबको इदर ही उठा लिजे, यह इकितना हो जाएगा, gt square, 2 ut, minus का, हाँ, उधर लेके गए है, plus में गया, ति भिया यह minus में आएगा, इधर माइनस में हैगा ना माइनस का टू एच और यह अपना प्लस का टू एच वहीं पर बैठा कोई दिक्त नहीं अब बताईए यह टू टी में है एक क्वाड़ाटिक एक्वेस्टन बन गई एक दूइगात शमी करण बन गया ठीक है चलेगा हां क्या हो गया सर क्या डिलीट मार दिया चलेगा असुनिल प्रजापती सर क्या डिलीट मार दिया चलेगा अब देख हुए हमें क्या करना भाई तो भाई मूलों का योग टीवन टीटू है तो टीवन टीटू है तो टीवन टीटू है तो दोनों का सम माइनस भी बाई ए तो 2U upon G हो गया, दूसरा क्या होता है, दोनों का product T, T dash is equal to, मूलों का गुडन फग product of fruits, C by A C कितना है, 2H A कितना है, G ठीक है, यहां से H का value निकाल लेजे यहां से H का value निकालेंगे तो कितना जाएगा, 1 बटे 2 G into T, T dash है न, तो कौन से हो जाएगा, 124 में बटे 2 G into T, T dash है न, हाइट कितनी हो जाएगी पहला option हो जाएगा, 124 का A option correct होगा, बिल्कुल सही है, सुरुफी में अंजुलितिवारी में, असुनीर प्रजापति प्रजापति सरी क्या कहने, लिखना, क्या लिख रहे हैं त्हिक है अच्छा, इवलिशे, इवलिशे, क्लेंस इट स्क्राफ होगा, सब ग्रूप होगा हो जाएगा हो एगा, अगे बढ़ेंगे, बडा जैरे के साथ आपने पढ़ह और यह अपनी एक भेमस सी लाइन, पुरानी शफर में धूपतो होगी, जो चल सको तो चलो कि शब्फर में धूप तो होगी चल सको तो चलो कि शफर में धूप तो होगी जो चल सको तो चलो सभीन होगी तुम भी निकल सको तो चलय हैं कि से मैंसेश कर सकते हैं हमेंध unos कर सकते हैं इस नंबर पर कोई दिक्कर नहीं अगर बागी तो डिस्क्रिप्टर में लिंक